पिछली सीजन में आपने देखा कि नीलम के अंदर नाग देव श्राप मुक्त मनेका की आत्मा डाल देते हैं और मनेका की खोज में कनिश्क नीलम से मिलता है और दोनों की कॉलेज में एक लफ स्टोरी शुरू होती है और कनिश्क नीलम को बता देता है कि नीलम एक नागिन है वही नीलम के परिवार का कुल गुरू भूरा तरह तरह की चाल से दोनों को अलग करना चाहता है मगर असफल हो जाता है और अपने गुरू किल्विक्ष के पास जाता है किलविक्ष वही तांत्रिक था जिसने मनिका और कनिश्क को श्राब दिया था फिर नीलम के माबाप कनिश्क और नीलम को अपना लेते हैं और तभी कनिश्क की जिंदगी में मनिका वापिस आ जाती है वही भूरा का एक शिश्य उसे छोड़ कर नीलम और कनिश्क के साथ रहने आ जाता है और कनिश्क की बहन कनिश्का और नंदू में प्यार हो जाता है आगे की कहानी में पता चलता है कि कनिश्क की जिन्दगी में जो मनिका लोट कर आई वो कोई और नहीं बलकि नीलम की ही खास दोस्त कुसुम थी जो कनिश्क को पसंद करती थी और नीलम से जलने लगी थी वो किल्विक्ष के साथ मिल गई थी और नीलम से लड़ते हुए कुसुम खाई से गिर जाती है और नीलम किल्विक्ष को भी मार देती है इस पूरे सफर के दोरान उन्हें काल चक्र का राज पता चलता है जिसमें नंदु जो असल में करण है पिछले जन्द में विनीत था और कनिश्का कोमल थी और नीलम और कनिश्क और कोई नहीं बलकि नरगेस और नागेश ही थे और फिर सबकी शादी हो जाती है कहनी के अंत में कनिश्का और करण के दो बच्चे होते हैं मगर कोई उनकी बेटी उठा ले जाता है और दोनों को मार डालता है कनिशका और करण मरने से पहले अपना बेटा कनिशक और नीलम को सौफ देते हैं और दोनों मिलकर उसे पालते हैं आखिर काल चक्र की इस कहानी का राज क्या है जानने के लिए लगातार जुड़े रहिए हमारी नागिन की कहानियों से आगे ऐसे और भी दिल्चस्प चैप्टर्स लगातार आने वाले हैं नाग लोक में एक नाग परिवार रहता था परिवार छोटा ही था एक नाग नागिन का जोड़ा और उनकी मेधावी बेटी नागिन कनिका कनिका बहुत ही कुशल और मेधावी थी इसलिए दूर दूर से नाग उससे विवाह करने का प्रस्ताव लेकर आते थे मा, मैं शादी बया की इन बातों से तंग आ चुकी हूँ, क्या मैं कुछ तेर के लिए फृत्वी लोग चली जाओं? मगर बेटा, वहां अकेले कैसे? अकेले नहीं मा, मेरी बेजूरिया है ना मेरे साथ? और अपने कंधे पर बैठी गिलहरी को हाथ पर रख लेती है करने लगती है, कनेका की हसी से पूरा जंगल गूँज रहा था उसी वक्त वहां से कोई लड़का गुजर रहा था उसने नदी के पास बैठी कनेका को देखा और कुछ देर खड़ा होकर बस देखता ही रहा तभी बिजूरिया उस लड़के को देख लेती है और कनेका के कान में कुछ कहती है वो लड़का जैसे ही कनेका से बात करने वाला था कनेका तुरंथ गायब भूकर वापिस नाग लोक लोट आती है और वो सुन्दरी कहां गई? कहां चली गई होगी वो? क्या वो कोई जादुगर नी थी? या मैंने जो अभी देखा उसा मेरे मन का वहम था और वहां से चला जाता है मगर उस लड़के को कुछ दिनों तक बिलकुल नीद नहीं आई और वो बस उसी जंगल वाली लड़की के बारे में सोचता रहा और फिर वो अपने पिता के पास गया पिता जी मुझे आपको कुछ बताना है बोलो बेटा तुम इतने परिशान क्यों लग रहे हो पिता जी शायद मुझे एक लड़की से प्रेम हो गया है पर मुझे नहीं पता वो कौन है और कहां रहती है और वो अपने पिता को सारी बात बताता है अच्छा तो तुम जरू कनिका की बात कर रहे होगे कनिका? कौन कनिका पिता जी? कनिका नाग लोग की सबसे सुन्दर और मिधावी नागिन है जिसके रूप का संपुर्ण नाग लोग दिवाना है और उसे विभा करने के लिए दूर दूर से नाग आते हैं मैंने भी सुना है कि वो अकसर नाग लोग से भाग कर यहां जंगल में समय बिताने आती है पिता जी मैं उससे विभा करना चाहता हूं पर बेटा वो नाग लोग की नागिन है और तुम पृत्वी लोग के मैं ये सब कुछ भी नहीं जानता मैं बस कुछ भी करके उसे अपना बनाना चाहता हूं उसे हांसिल करना चाहता हूं आप मुझे नाग लोग भेज दीजे उस लड़के के पिता नाग देव की बहुत अधिक पूजा किया करते थे और शिव भक्त भी थे इसलिए वो उसे अपनी पूजा वाले कमरे में ले जाते हैं जहां नागों की बड़ी-बड़ी मूर्तियां रखी हुई थी और चारों और दीवार पर मशाले टगी हुई थी बेटा इस गहरे में आग बंद करके बैट जाओ और तब तक आग मत खोलना जब तक तुम्हारा काम न हो जाए यदि तुमने बीच में ही आग खोल दी तो तुम्हें नाग लोग से बापस प्रत्वी पर आना होगा और वो लड़का ठीक वैसा ही करता है उस दिन भी हमेशा की तरह ही नाग नागेन और कनेका अपने घर में थे कि तभी एक हट्टा कट्टा नौजवान लड़का कनेका के माबाप के पास आया मेरा नाम भुजंग है मैं आपकी बेटी की सुन्दरता देखकर मोहित हो गया हूँ और इससे विवा करने के इच्छा रखता हूँ हाँ ठीक है मगर अपने बारे में तो बता तुम कौन से परिवार से हो तुम मेरा परिवार तो प्रत्वी लोग का सबसे शक्तिचाली परिवार है बड़े-बड़े लोग भी हमारे हाँ नौकरों की तरह काम करते है आपकी बेटी राज करेगी हमारे हाँ प्रत्वी लोग मतलब तुम नाग लोग में नहीं रहते हो भुजंग कनेका की ओर देखकर तुरंत जूट बोल देता है नहीं मेरा मतलब है प्रत्वी लोग से लेकर नाग लोग तक हमारे खांदान से बड़ा कोई नहीं है आप बस अपनी बेटी की शादी मुझस से करा दीजिए नाग नाग न दोनों को ही भुजंग पसंद आ जाता है मगर कनेका को भुजंग केवल अकडू और घमंडी लड़का लगा था इसलिए वो इस रिष्टे से खुश नहीं थी मगर नाग नाग इनको देखकर कुछ नहीं बोली बच्चों तुम दोनों बाहर जाकर एक दूसरे के साथ घूमाओ और तुम्हारी बाते भी हो जाएंगी कनिका और भुजंग दोनों घूमने जाते है और तुम्हें क्या पसंद है मेरे अलावा अच्चा कनिका मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हें पहली निज़र में ही पसंद आ गया था मगर अब तुम पूरी उम्र केवल मुझसे प्रेम करके तो नहीं निका सकती ना तो बताओ इसके लावा तुम्हें क्या पसंद है भुजंग बिना रुके बस बोलता जा रहा था और अपनी तारीफ किये जा रहा था कितना पकाओ है ये माबाबा ने मुझे कहां फसा दिया तभी भुजंग चलते हुए कनिका का हाथ पकरनी की कोशिश करता है और प्रित्वी लोग पर बैठे भुजंग की अचानक आँख खुल जाती है आँख खुलते ही वो कनिका के सामने से गायब हो जाता है हाँ? कहा गया वो? अच्छा हुआ चला गया मैं माबाबस से इस रिष्टे के बारे में बात करती हूँ कनिका घर जाकर देखती है कि उसके माबाप कनिका के ब्याह तै होने का जश्न मना रहे थे और अपने दोस्तों को भी बुला लिया था ये देख कनिका चुप रही और भुजंग से ही शादी करने का फैसला कर लिया उधर भुजंग प्रत्वी लोग पर आकर अपने पिता को सारी बात बताता है और शादी की तिथी निश्चित हो जाती है बेटा मगर मैं नाग लोग नहीं जा सकता हूँ तुम कनिका को विभा करके प्रत्वी लोग ही ले आना पर पिता जी बिना माबाप के पुलो विभा के लिए नहीं मानेंगे ये सुनकर भुजंग के पिता उसके नकली माबाप बना देते हैं और उसे उनके साथ नाग लोग में शादी का दिन तै करने भेज देते हैं और कनेका और भुजंग की शादी किती थी, पांच दिन बाद निकलती है। कनेका मन ही मन इस शादी से बिलकुल खुश नहीं थी। और वहीं दूसरी ओर भुजंग के मन में शादी के नाम के लड़ू फूट रहे थे। बस पांच दिन बाद मैं यहां से चली जाऊंगी, कहां किस के पास ये भी नहीं जानती हूँ। और उदास होती हुई घर से बाहर निकल कर पहाडी की ओर चलने लगती है। कि तभी उसे रंग बिरंगी तितलियों का एक जुंड दिखाई देता है। और वो तितलियों का पीछा करती है। तितलिया एक जाड़ी के उस पार चली जाती है। अरे ये तितलिया इतनी दूर के जा रही है। और कनिका भी दोडते हुए तितलियों का पीछा करती है। और देखती है कि सेकड़ और रंग बिरंगी तितलिया एक जुंड बना कर नाच रही है। उन्हें देखकर कनिका भी हस्ते हुए नाचने लगती है। पर आखिर ये निर्तिकर क्यों रही है। और कनिका थोड़ा आगे देखती है तो पहाडी पर एक लड़का पीठ करके बैठा हुआ था और बासुरी बजा रहा था। जिसकी बासुरी की धुन इतनी मधुर थी कि तितलिया भी नाचने लगी थी। कनिका उस लड़के को आवाज लगाती है। सुनिए आप बहुत अच्छी बासुरी बजाते हैं। जी शुक्रिया। मैं तो रोज ही आता हूँ यहाँ। अगर आपको अच्छा लगा तो आप रोज बासुरी सुनने आ सकती है। मैं तो अकेला ही बैठा रहता हूँ। आपका नाम? कनिका और तुम्हारा? मेरा नाम तक्षक है, मैं यही पास में अपने माँ बाबा के साथ रहता हूँ। अच्छा तक्षक अब मैं काला आती हूँ। दोनों एक दूसरे की आखों में देखते हैं और कनिका चली जाती है। कनिका उस रात सो नहीं सकी थी। कनि तभी उसे लगता है कि उसके कमरे में कोई है। कनिका देखती है तो सामने भुजंग खड़ा होता है। भुजंग तुम? यहां? इतनी रात को तुम यहां क्यों आए? कनिका मुझसे तुम्हारे बिना नहीं रहा जा रहा था। और देखो यहां तुम भी सिर्फ मेरे बारे में सोच कर बेचैन हो रही हो। नहीं नहीं मैं तुम्हारे बारे में नहीं सोच रही थी। मैं तो उसके… उसके? कौन? चुपकियों हो गई? किसके बारे में सोच रही थी तुम? कनिका कुछ नहीं बोलती, तभी उसे लगता है उसके पाउं पर कुछ है और वो हिल रहा है. जैसे ही वो चीज बार-बार हिलती है, कनिका जोर से चिलाती है. कनिका की चीख सुनते ही, भूजंग वहां से गायब हो जाता है, और उसके मा बाबा वहां आकर उसे देखते हैं. क्या हुआ बेटा? कुछ नहीं मा, बस एक बुरा सपना देखा था. कनिका नाग-नागिन के जाने के बाद अपनी चादर हटाती है, और देखती है, चादर के नीचे एक बहुत बड़ा काला नाग होता है, और कनिका उसे देखकर डर जाती है. कौन हा तुम? और यहां मेरे कमरे में क्यों आए हो? तभी वो काला नाग तक्षक में बदल जाता है. तक्षक तुम, इतनी रात को मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? मुझे माफ करना कनिका, शायद मुझे यहां ऐसे नहीं आना चाहिए था, मगर बात ही कुछ ऐसी थी, कि मैं सुबह होने का इंतिजार नहीं कर पाया, और तुम्हारे पास आ गया. मैं इतनी दिनों से धुन बना रहा था, वो पूरी हो गई है. सच में, तुम मेरे लिए बहुत खास हो. मैं सबसे पहले तुम्हे ही धुन सुनाना चाहता हूँ. नहीं, यहां नहीं, मा बाबा सो रहे हैं, बाहर चलते हैं. और कनेका और तक्षक साप रोप में आकर, खिड़की से बाहर निकल कर, पहाड की ओर चले जाते हैं. तक्षक, आज से पहले मैं कभी इतनी रात को घर से बाहर किसी नाग के साथ नहीं आई थी. कनिका का हाथ पकड़कर उसकी आखों में देखता है और कनिका शर्मा जाती है कने का पहाड के कोने में बैठ कर तक्षक की बांसुरी की मीठी धुन सुनते हुए आस्मान की ओर देखती है और वहां लाखो तारे टिम्टिमा रहे थे कने का तक्षक की बांसुरी की धुन में इतना खो गई थी कि उसे तारे भी निर्थ करते हुए नजरा रहे थे और फिर वो भी नित्य करने लगी और यूही देखते देखते सुभा हो गई अब मुझे वापिस जाना होगा तक्षक अगर मा उट गई तो आफत हो जाएगी चलो अब मैं तुमसे शाम को मिलती हूँ और तक्षक जाती हुई कनेका का हाथ पकड़ कर बिना बोले ही उसे गल नहीं लगाया था ये उसके लिए बहुत अलग एहसास था और वो खुश होकर अपने कमरे में चली जाती है और वो पूरे दिन बस तक्षक के उस इसपर्ष को महसूस करके शर्माती रही और शाम को कनेका की मा उसे बाहर बोलाती है कनेका बेटा बाहर आओ देखो तुमसे मिलने कौन आया है जरूर तक्षक होगा वो मुझे लेने घर तक आ गया होगा कनेका देखती है कि सामने भुजंग खड़ा है कनेका की मा भुजंग और कनेका को बाहर घूमने भेज देती है और वहां तक्षक कनेका का रात तक इंतजार करता है और उदास हो जाता है कनेका मैं चाहता हूँ कि मेरी जो पत्नी हो वो बहुत ही सरल, सीधी और घरे लूँ हो और मेरे पिताजी के साथ बस पूजा पार्ट में ही लगी रहे तो तुम्हें शादी के बाद ये लड़कों जैसा जीवन छोड़ना होगा मगर तीर चलाना, तलवार चलाना ये तो मेरी खूबी है, इन्हें कैसे छोड़ दूँ मगर भुजंग उसकी एक नहीं सुनता और वो घर आकर अपनी मा को सारी बात बताती है हाँ तो बेटा भुजंग सही कह रहा है, शादी के बाद लड़कियों की जिंदगी वैसे भी पूरी तरह बदल जाती है तुम्हें ये चीज समझनी होगी, और कने का बहुत उदास हो जाती है, और अगले दिन भी वो तकशक से मिलने नहीं जाती है मगर उस रात तकशक उसके कमरे में आ जाता है, और उस दिन की तरह ही दोनों रात में पहाड़ी पर बैठते हैं तुम उससे क्यों नहीं मिलने आ रही थी? वो तकशक परसो मेरी शादी है, तु बस ये सुनकर कनिका को बहुत बुरा लगता है, और वो मायूस होकर घर लोट जाती है और फिर शादी का दिन आ जाता है, मगर वो भुजंग की बजाए सिर्फ तकशक की बाते ही सोच रही थी बार बार उसके कानों में तकशक की बांसुरी बज रही थी और कनिका समझ जाती है कि उसे तकशक से प्रेम हो गया है मगर आज तो तकशक की भी शादी है, अब समय हाथ से निकल चुका है मैं तो ये भी नहीं जानती कि वो मुझसे प्यार करता भी है या नहीं तभी उसका आंसु बिजुरिया की उपर जाकर गिरता है और बिजुरिया अपनी शक्ती से उसका आंसु एक मोती में बदल देती है और वो मोती लेकर कहीं चली जाती है भुजंग अपने नकली माबाबा के साथ शादी के लिए आ जाता है और कनिका भी दुखी मन से दुलहन बन कर मंडप में आ जाती है उधर तक्षक भी शादी से कुछ खास खुश नहीं था आखिर मुझे हुआ क्या है ना ही मैं अपनी बांसुरी से कोई नई दुन बना पा रहा हूँ और ना ही मैं अपनी शादी से खुश हो कहीं मेरा दिल कुछ और तो नहीं चाहता तभी बिजुरिया तक्षक की खिड़की पर जाकर उसे कनिका के आंसु वाला मोती देता है और तक्षक उसे अपनी जुबान पर रख लेता है और कनिका की सारी बातें जान लेता है मुझे अब समझाया मैं शादी से क्यों खुश नहीं हूँ मुझे कनिका से बहुत प्यार है और मैं उसी से शादी करूँगा उधर कनिका और भुजं के फेरे हुने लगते हैं तभी एक आवाज आती है रुख जाओ कनिका तुम ये शादी नहीं कर सकती हो कनिका पलट कर देखती है तो सामने तक्षक खड़ा था और बिजूरिया उसके कंधे पर बैठी थी कनिका मैं सब जान गया हूँ बिजूरिया ने मुझे सब बता दिया है मैं भी तुमसे बहुत प्रेम करती हूँ तक्षक और इस भुजंग से शादी नहीं करना चाहती हूँ भुजंग ये सब देखकर बहुत प्रोधित हो जाता है और कनिका को उठा लेता है ये शादी तो हो करी रहेगी मैंने कनिका को हासिल करने के लिए इतना सब किया यहां तक की नकली माबाप तब उठा लाया हूँ और तू मुझे छोड़के इस तुछ नाक से शादी करना चाहती है क्या? ये तुम्हारे नकली माबाप है? हम कितना बड़ा अनर्थ कर रहे थे इस कप्टी लड़के से हमारी बेटी की शादी करा कर पर मैं शादी तो कनिका से करके ही रहूँगा और उसे उठा कर प्रित्वी लोग पर ले आता है और कैद कर लेता है कनिका की आवाज सुनकर तक्षक को होश आता है और वो धेर सारी शक्ती भुजंग पर फेकता है और भुजंग दूर जाकर गिरता है गायल भुजंग की जान बचाने के लिए उसकी पिताजी उसे वहाँ से हटाते हैं दुष्ट कप्टी भुजंग, तुने मेरे माबाबा से छूट कहा कि तु नाग लोग का शक्तिशाली नाग है जबकि तु तो प्रित्वी लोग का एक मामुली इंसान है मूर्ख नागिन, इस प्रित्वी लोग की बाद से चड़कर तु मुझे ठुकरा रही है ना देखना, एक दिन तेरी सबसे कीमती चीज़ प्रत्वी लोग पर ही चली जाएगी और तु उसे कभी प्राप्त नहीं कर सकेगी और कनिका कुछ बोलती कि उससे पहले ही भुजंग वहां से चला जाता है और तक्षक कनिका को गोद में उठा कर नाग लोग वापिस ले आता है तक्षक घुटनों पर बैठ कर कनिका को अपनी बांसुरी देता है कनिका क्या तुम पूरी जिंदगी मेरी इस बांसुरी की धुन बनना चाहोगी हाँ तक्षक मैं पूरी उम्र तुम्हारी बनकर रहना चाहती हूँ नाग नागिन ये देख बहुत खुश होते हैं और कनिका और तक्षक की उसी मंडप में शादी करवा देते हैं कनिका और तक्षक एक दूसरे के गले लगते हैं और खुशी-खुशी अपनी जिंदगी जीने लगते हैं मगर जैसे-जैसे समय बीतता गया कनिका बहुत अधिक परेशान रहने लगी थी तक्षक भी कनिका को परेशान देख बहुत परेशान होता और देखते ही देखते उनके हस्ते खेलते परिवार को किसी की नजर सी लग गई थी बहुत सी कोशिशों के बाद भी कनिका और तक्षक के बच्चा नहीं हो पा रहा था और यही गम कनिका को अंदर से खा रहा था कनिका के मा बाबा ने भी बहुत हकीमों से इलाज कराने की कोशिश की मगर कनिका हर बार निराश हो जाती और ठक हार कर कनिका और तक्षक दोनों ही नाग देव की कड़ी पूजा करने लगे, जिससे प्रसन होकर नाग देव प्रकट हो जाते हैं, हे नाग देव मेरी इस सूनी कोख में संतान दे दीजिये न, नाग देव कनिका और तक्षक की तपस्या से प्रसन थे, इसलिए वो मना नहीं कर सके। बेटी तुम मा नहीं बन सकती हो किन्तु तुमने अपनी भक्ती से मेरा दिल जेत लिया है इसलिए मैं जीवन चक्र से तुम्हें संतान का वर देता हूँ। जीवन चक्र से क्या मतलब देव? नाग लोक में नागेश नाम के नाग की जीवन अबधी तो पूरी हो गई है मगर अभी भी उसके जीवन का मकसद अधूरा है इसलिए नागेश नाग ही जीवन चक्र के द्वारा तुम्हारे गर्व से पुना जन्म लेगा और अपना मकसद पूरा करेगा। हाँ हाँ नाग नहीं इसका नाम भी रखना होगा। हाँ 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 और वो शक्ती कनिश्क को अपने साथ ले जाकर गायब हो जाती है। ये देख कनिका को गहरा सद्मा लगता है और तक्षक और कनिका दोनों ही कनिश्क के दूर होने पर रोने लगते हैं। और इस तरह कनिश्क का जन्म नाग लोक में हुआ। मगर उसके जीवन का मकसद कुछ और ही था। इसी लिए वो प्रित्वी लोक पर आ गया। नर्गेश और नागेश नाग लोक में खुश थे कि तभी एक दिन नर्गेश को सपना आता है कि प्रित्वी लोक पर उनकी बेटी काव्या ठीक नहीं है और वो नागेश को ये बात बताती है और दोनों मिलकर नाग देव के पास जाते हैं। हे नाग देव हम दोनों को नाग लोक छोड़ के प्रति लोक पर वापस जाना है। हम प्रत्वी लोक पर जाना जाते हैं। हम प्रत्याग कर वापस जन्म लेना होगा और तब तुम दोनों प्रत्वी लोक पर ही रह सकोगे। नागेश और नर्गिस को नाग देव की ये बात अच्छी लगती है। बोलिये देव हमें क्या करना होगा। नर्गिस और नागेश एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते हैं। मगर तुम्हें प्रत्वी लोक पर जाने के बाद अपने जिंदगी के बारे में कुछ भी यार नहीं रहेगा। और समय आने पर काल चकर ही तुमें सब कुछ याद दिलाएगा। और फिर नर्गिस का पुनर जन्म मनिका के रूप में और नागेश का कनिश्क के रूप में होता है। मनिका के जीवन का अंत बरसो पहले हो गया था, जिसकी जगह नीलम ने जन्म लिया था। सत्रा साल बाद, ये सब द्रिश्य चल ही रहे थे, कि तब ही अचानक एक आवाज आती है। मा, मा उठो न, कहां हो तुम, मैं काव्या तुम्हारी बेटी, तुम मुझसे मिलने क्यों नहीं आई मा। और अचानक से काव्या का चहरा सभी चीजों के सामने आ जाता है, और नीलम की नीद खुल जाती है, नीलम चिलाते हुए उठती है, काव्या मेरे बच्ची। क्या हुआ नीलम, तुम ठिक हो ना। कनिश्क, मुझे अब एक अजीब सा सपना आया था। और नीलम कनिश्क को काव्या के सपने के बारे में बताती है, और कनिश्क एक चीज बहुत अजीब थी। कौनसी चीज नीलम? मेरे सपने में नाग लोग का एक नाग नागिन का जोड़ा भी आया था, कनिका और तक्षक नाम का। क्या कहा तुमने? कनिका और तक्षक? वो तो मेरे मावाब थे, मगर मैं उसे कभी नहीं मिला. फिर तुम्हें ये सपना क्यों आया? और नीलम कनिश्क को पूरा सपना सुनाती है. इतने सालों बाद ये सपना आना, ये तो सच में बहुत ही अजीब बात है. कनिश्क और नीलम, तुम्हें जन्म नागिश और नर्गिस की वज़ह से मिला है. ये तुम दोनों ही जान चुकी हो. अब इस अधूरी कहानी को पूरा करना, तुम दोनों की जिम्यदारी है. कहानी? कौन सी कहानी? तभी नीलम और कनिश्क एक साथ बोल पड़ते हैं. काव्या! काव्या कहा है? ये हम अभी भी नहीं जानते हैं. और वो रोश्नी गायब हो जाती है. नीलम, सब कुछ यादा जाने के बाद तो हम दोनों के लिए जीना और भी मुश्किल हो गया है. ये कैसी पहलिया है जो किलवेश्क के मरने के बाद भी हमारा पीछा नहीं चोड़ रही है. कनिश्क, वैसे तुम्हारे मा बाबा कने का और तक्षक का क्या हुआ? और आज तक तुमने मुझे इसके बारे में बताया क्यों नहीं था? बता नहीं नीलम. जब मैं अठाय साल का हुआ था तब मुझे नाग गुरू ने बताया था कि असर में नाग लोग ही मेरा घर था. मगर मेरा जीवन शाप योगत है. इसलिए मुझे सारी उम्र प्रति लोग पर ही गुजाननी होगी. और नाग गुरू ने ये भी बताया था कि मुझे खोने के सदमे में मेरी मा कनिका ने और बाबा तक्षक ने अपने प्याहर त्याग दिये थे. रोने लगता है. नीलम कनिश्क के आशू पोँच कर उसे गले लगा लेती है. चिंता मत करो कनिश्क, हम हमारी दोनों बच्चियों को ढून लेंगे. दोनों? हाँ, एक काव्या और एक. नीलम आगे कुछ बोलती, उससे पहले ही एक लड़के की आवाज आती है. और नीलम वहीं चुप हो जाती है. वो लड़का कनिश्का और करण का बेटा था, जो कनिश्का और करण ने मरने से पहले नीलम और कनिश्क को सौप दिया था. आगे तुशार बेटा, बड़ी देर कर दी तुमने. मा तुम ठीक हो ना, और ये काव्या कौन है? नीलम कनिश्क के चहरे की ओर देखती है. हाँ मा, मैंने सपने में तुम्हें बहुत बार इस काव्या का नाम लेते सुना है. कौन है ये काव्या? बेटा, मैं तुम्हें सब बताना तो चाहती हूँ, मगर अभी नहीं, वक्त आने पर. और नीलम हसकर बात बदल देती है. अच्छा बताओ, तुम्हारे इस अठारवे जन्म दिन पर तुम्हें क्या चाहिए? बस मा, मुझे तो अब शादी ही करनी है. ये सुनकर नीलम और कनिश्क हसने लगते हैं. अच्छा बाबा, मैं अब दोस्तों के पास जा रहा हूँ. वो लोग पहाड़ी पर मेरा इंतिजार कर रहे होंगे. हाँ बेटा जाओ, और अपना ध्यान रखना. बहुत शैतान है मारा तुशार. बिलकुल अपनी माँ पर गया है. और कनिश्क अपनी बेहन कनिश्का को याद करके रोने लगता है. कनिश्क, जिस दिन इसे पता चलेगा कि इसके माता-पिता हम नहीं, बलकि कनिश्का और करण है, उस दिन ये हमें छोड़ गया तो? नहीं, ऐसा नहीं होगा. तुशार बहुत समझदा लड़का है. और वैसे विए उसके अठारवे जन दिन पर जब सारी नाक्षक्तियां मिलेंगी, तो उसे सब अपने आप ही पता चल जाएगा. नीलम उदास होकर कनिश्क के गले लगती है. उदास मत हो, नीलम. हम वो सब पीछे छोड़कर इस नई दुनिया में इसी लिए आये हैं, ताकि सब का भला कर सकें. तो शिव शंभू हमारे साथ अच्छा ही करेंगे. तब ही दरवाजी पर खट-खट होती है. नीलम और कनिश्क ने करन और कनिश्का की मौत के बाद अपना जीवन लोगों की भलाई में लगाने का निश्चे किया था. और इसलिए कनिश्क और नीलम मिलकर लोगों के लिए लड़ते थे. तो शाहर अपने दोस्तों के पास जाता है. मैंने तो अपने माँ बाबा से कह दिया कि मुझे तो अब शादी करनी है. वो भी मेरी पसंद की लड़की से. अच्छा? तो तेरी पसंद क्या है? तुझे किस से प्यार होगा? प्यार! प्यार तो मुझे ऐसी लड़की से होगा जिसकी नजरें बाद से भी तेज हो. और सहस ऐसा कि आसमान और जमीन एक कर दे. एकदम शेरनी जैसी होगी मेरी वाली तो. जिसे कभी किसी की मदद की जरुद ना हो. बोले तो पूरा जंगल गुझ उठे. जिस दिन ऐसी लगते हैं. तुशार चिड़कर पास वाले दोस्त के सिर पर एक थपड मारता है. मजाग मत बनाव तुम सब मेरा. देखना बहुत जल्दी मुझे मेरा प्यार मिलेगा. चिड़ते हुए, जंगल में भागती हुई लड़की के पाउं की पायल की आवाज आती है. जूतों की खटखट के साथ चलते हुए, वो एक हिरन के बच्चे के पीछे भाग रही थी. लड़की ने जंगल बूट, जीन्स और टॉप पहना था. दिखने में एकदम शहर की म मेडम जैसी लग रही थी. अरे, अरे रुको, वहां मत जाओ नन्य हिरन, वरना वो दोष्ट शिकारी तुम्हें मार डालेगा. और वो हिरन के बच्चे को गोद में उठा कर, शिकारी से बचा लेती है. उसकी दोस्त भी पीछे-पीछे उसके पास आ जाते हैं. उफ, ये व अरे, नाइशा को तो तब अकल आएगी, जब इसे ऐसा दुष्ट लड़का ही मिलेगा, जो प्यार नहीं शिकार करेगा. हाहाहाहाहाहा. हाह, मुझे तु बस ऐसा लड़का चाहिए, जो बस सादगी से हो भरपूर और लड़ाई जगड़ों से रहे दूर. अरे, नाइश होकर पहाडी की ओर निकल जाती है. अरे, नाइशा रुको, कहां जा रही हो, वहां मत जाओ. पर नाइशा नहीं रुकती है. नाइशा पहाडी की ओर जा ही रही थी, कि तभी उसे पहाडी के एक कोने पर एक घायल गिलहरी दिखाई देती है, और नाइशा उसकी मदद करने के लिए दोरने लगती है तभी तुशार की नजर उस गिलहरी पर पड़ती है और वो पास में पड़े पत्थर से उस पर निशाना लगाता है आज तो एक गिलहरी गई देखना मेरा निशाना तभी नाइशा की नजर तुशार पर पड़ती है जो उसकी ओर पीठ करके खड़ नाइशा देखती है कि तुशार ने हाथ में पत्थर लिया हुआ था और उसके हाथ पर एक अजीब से चक्र का निशान था और नाइशा जोर से चिलाती है और नाइशा भागते हुए उस गिलहरी को वहां से उठा लेती है मगर उसके हील वाले जूतों की वजह से उसका पाउ मुड़ जाता है और वो पहाड़ी से गिर जाती है ये सब इतना जल्दी हुआ था कि तुशार ने नाइशा को देखा भी नहीं और चौक कर बस वहीं खड़ा रहे गया उसे कुछ भी समझ नहीं आया अरे देखो देखो कोई लड़की पहाड़ी से नीचे गिर गई है अरे भागो रे नहीं तो हमारा नाम आ जाएगा तुशार तू भी भाग खड़ा खड़ा क्या देख रहा है पर तुशार पहाडी के और पास जाता है और देखता है कि नाइशा पहाडी को पकड़ कर नीचे लटक रही थी कनिश्क गाओं में जाकर देखता है तो डाकूओं और लुटेरों ने पूरे गाओं को तबाह कर रखा था लुटेरे किसी की भेंस उठा के ले गए तो किसी का मकान गिरा दिया कनिश्क बेटा ये सब क्या हो रहा है हमारे साथ अब लुटेरों का आतंग दिन बादिन बढ़ता ही जा रहा है कनिश्क भाईया ये देखिए आज भी यहीं के के निशानी मिली है के आखर कौन है ये के और चाहता क्या है तब ही एक आदमी बोलता है कनिश्क बेटा मगर वो लुटेरा नहीं लुटे रही है क्या ये तुम क्या क्या रहे हो हमारे गाउं को लुटने वाली डाकू एक औरत है पर आखर वो ऐसा क्यों कर रही है हाँ कनिश्क आज जब वो गाउं लुट रही थी तब उसके सिरका कपड़ा जरा सहट गया था जिसकी वजह से उसके लंबे बाल बहार निकल आये थे क्या है और निशानी का मतलब क्या है तुशार के दोस्तों को लगा कि नाईशा पहाडी से नीचे गिर गई है कि तब ही पहाडी के नीचे से चिल्लाने की आवाज आती है और भागते हुए तुशार को किसी लड़के का धक्का लगता है ते वो भोश में आता है अरे मुझे कुछ करना होगा वरना विचारी लड़की मर जाएगी और तुशार भाग कर एक चिल्लान लगाता है और पहाडी के नीचे अपना हाथ लड़का देता है नाईशा तुशार का हाथ पकड़ लेती है और तुशार उसे खीच लेता है जैसे ही तुशार नाईशा को उपर लाता है नाईशा का पाउट डग मगा जाता है और वो तुशार की बाहों में आकर गिरती है नाईशा का पूरा चहरा बालों से ढखा था अभी तक नाही तुशार ने नाईशा को देखा और नाही नाईशा ने तुशार को तुशार ने अपने हाथों से नाईशा के चहरे से बाल हटाए उसका एक हाथ नाईशा की कमर पे था और एक चहरे पर नाईशा की नीली जील जैसी आखें तुशार देखता रहे गया और उसके कोमल होटों की ओर तुशार की नजर पड़ी और वो अचानक से दूर हट गया ये शेहरी मैम तो बड़ी सुन्दर है आप नहीं होते तो मैं मर ही जाती नहीं नहीं शुक्रिया कैसा मैडम फिर भी गलती आपकी ही थी आपको क्या जरूरत थी उस छोटी सी गिलहरी के लिए इतना जोखिम लेने की अगर वो पत्थर आपको ही लग जाता और आपकी ये मोटी मोटी आँके फूट जाती तो नाईशा को तुशार की बातें बड़ी अजीब लगी कितना निर्दे है ये लड़का उस गिलहरी की बारे में ऐसे बात कर रहा है और मेरे को अंधा बना रहा है ये तो बहुत ही अकडू लगता है मगर नाईशा इसने तेरी जान बचाई है तब ही नाईशा की नजर तुशार के हाथ पर जाती है और वो देखती है कि तुशार का हाथ बुरी तरह छिल चुका है जिसकी वजह से उसके हाथ पर बने उस चक्र के निशान पर भी चोट आ गई थी अरे तुम्हें तो बहुत चोट लग गई है इधर बैटो मैं पट्टी कर देती हूँ और नाईशा बैग में से पट्टी निकाल कर तुशार के घाव को साफ करती है ये लड़की अच्छी है मगद बहुत नाजुक सी है मुझसे इसकी जमेगी नहीं तुशार बेटा लगता है तुझे अभी और इंतजार करना होगा क्यों मुस्कुरा रहे हो तुम? तुम शहरी लोग भी न चोटी चोटी चीजों में घबरा जाती हो ये तो जरा सी चोट लगी है पागल तब ही जंगल के अंदर से एक लड़की नाईशा को आवाज देते हुए आ रही थी नाईशा? नाईशा? कहा है यार तू? कैम्प में सब लोग तेरे लिए कितना परिशान हो रहे है अरे श्रेया तू यहाँ? तू अकेले क्यों आई? शाम भी होने वाली है आरे? मुझे कौन सा ड़ लगता है? तू तो मुझे जानती है? मैं किसी से नहीं ड़ती तू श्रेया को बस निहारता जा रहा था श्रेया बहुत ही स्मार्ट लड़की थी लंबी चोड़ी आवाज जैसे दहाड रही हो एकदम तेज तर्रार तू श्रेया की नजर तू श्रेया की नजर तू पर पड़ती है ये लड़का कौन है नाइशा? और नाइशा उसे सारी बात बताती है तू श्रेया को अंग्रेजी ठीक से नहीं आती थी इसलिए वो बस मुस्कुरा देता है अरे तुम्हें तो चोड भी लगी है अरे ये तो जरासी चोड है घर जाकर मा के हाथ का खाना खाऊंगा तो ठीक हो जाएगी मा के हाथ का खाना? बड़ा स्वादिश्ट होता होगा न क्यों? तुम्हारी मा तुम्हें खाना नहीं देती क्या? अच्छा, तभी तुम्हें ऐसी हो दूबली सी वो तुशार, नाईशा की मा नहीं है ओ, मुझे माफ करना नाईशा मैं भी पागल हूँ नाईशा मुस्कुरा देती है और तुम्हारी मा श्रया? मेरी माम तो बहुत दूर रहती है मैं इतना मिलती ही नहीं हूँ अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं कल तुम दोनों मेरे आखाने पर आओगी मेरी मा के साथ का बना खाना खाने नाईशा और श्रया खुश होकर वापिस कैम चली जाती है गुफा के बाहर खड़ी एक औरत ने अपना चहरा कपड़े से ढखा हुआ था और उसकी आखों में एक अलग सी बदले की आख जल रही थी ये वही लोटेरी थी जो गाउवालों को लूट रही थी मुझे पता है कि गाउवाले पागलों की तरह मुझे ढून रहे होंगे मगर वो कभी मेरा राज नहीं जान पाएंगे लोटेरी गुफा के अंदर जाती है अच्छा काम किया अभी तो तुम्हे गाउवालों को और लूटना है ताकि वो दोनों तुम्हारे पीछे आ सके आप देखना बहुत ही जल्दी वो दोनों मेरे पीछे आएंगे और तब मैं उनका खेल खत्म कर सुकून की सास लूँगी और फिर इस दुनिया पर मेरा कबजा होगा और वो लुटेरी काले कपड़ों में गुफा के बाहर आकर हाथ में के वाले निशानी पकड़कर गुसे से देखती है और जोर-जोर से हस्ती है नहीं छोड़ूंगी किसी को भी नहीं छोड़ूंगी मैं जरूर अपना हक लेकर रहूंगी और रोने लगती है तब ही पीछे से एक लड़की की आवाज आती है जिसकी सिर्फ पीठ नजर आ रही थी अम्मा तुम चिंता मत करो मैं हूना मैं तुम्हें तुम्हारा हक जरूर दिलाके रहूंगी और इसके लिए चाहे मुझे पूरे गाउं को लूटना हो या आग लगानी पड़े मैं मेरी अम्मा का बदला जरूर पूरा करूंगी तरशा बेटी मैं जानती हूँ इस दुनिया में केवल तुम ही हो जो मेरे लिए ये काम कर सकती है और दोनों एक दूसरे को गले लगाती है तभी गुफा के अंदर बैठे उस आदमी की आवाज आती है तरशा जिस रास्ते पर तुम निकल लही हो वो कोई आसान राष्ता नहीं है आगे तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारा जन एक खास मकसद के लिए हुआ है और अम्मा वहां से चली जाती है और दृशा गुफा के बाहर वाली पहाडी के कोने पर जाकर खड़ी होती है और रोश्नी से उसका चहरा चमकने लगता है इतना तेज था उसके चहरे पर मानो आज ही वो अपनी मा का बदला ले लेगी अम्मा तुम फिक्र मत करो जिन लोगोंने तुम्हारा ये हाल किया है न मैं उन सब को मार डालूंगी तब ही आसमान से एक रोश्नी आती है जिससे बचने के लिए तुरिशा दोनों हाथों से अपना चहरा ढखती है तुरिशा के हाथ पर एक चक्र का निशान नजर आता है और आसमान से आई रोश्नी तुरिशा के उस निशान पर गिरती है जिसकी वजह से त्रिशा को उस निशान में तेज जलन होने लगती है त्रिशा बेटा, अक्सर जो दिखता है वो होता नहीं है जल्दी तुम 18 साल की हो जाओगी और फिर तुम्हें बहुत से राजों का पता लगेगा तैयार रहना त्रिशा, बहुत जल्द तुम्हारा वक्त बदलने वाला है त्रिशा ये सुनकर चौक गई और वो रोश्नी भी गायब हो गई मगर उसे कुछ भी समझ नहीं आया और वो वहां से अपने लोटेरों के कबीले में वापिस चली गई उसने ये बात अपनी अम्मा को बताई अम्मा त्रिशा की बात ध्यान से सुन रही थी, मगर कुछ नहीं बोली और उसे सुला दिया और फिर उस अंधेरी गुफा में वापिस गई, जहां मशाल जल रही थी और उससे इतनी ही रोशनी हो रही थी कि वहां रखा एक पुराना जंग लगा हुआ चिराग नजर आ रहा था तभी एक आदमी की आवाज आई आ गई तु बहुत परिशान है अम्मा गुफा वाले आदमी को तुरिशा की भविश्यवानी की बात बताती है और मदद मांगती है हाँ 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 ये तो नियती का खेल है ही जो आया है वो लौट कर तो जाएगा ही मगर अगर मेरी तुरिशा चली गई तो उस मकसद का क्या होगा और हमारी इतनी बड़ी योजना उसका क्या होगा और लौटेरी अम्मा परिशान हो जाती है शान्त हो जाओ तुम इतने सालों के बाद भी तुम्हे समझ नहीं आई है तुम बस अपना काम अब जल्दी शुरू करो तुरिशा के अगले जन दिन से पहले सारा जाल बिछा दो हाँ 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 अम्मा ये सुनकर शैतानी हसी हस्ती है कनिश्क के निशानी हाथ में लिए घर जाता है और कमरे में बैठ कर उसे देखता रहता है क्या हुआ कनिश्क तुम बहुत परिशान नजर आ रहे हो कनिश्क नीलम को सारी बात बताता है और वो के भी दिखाता है के क्या मतलब हो सकता है इस के का कनिश्क मुझे तो बस केसे मेरा ही नाम पता है और तो फिर नीलम कहीं केसे उन में से तो कोई नहीं नीलम बीच में ही बोलती है नहीं नहीं कैसी बात कर रहे हो उनकी कहानिया तो हम सालों पहले खत्म कर चुके हैं वैसे भी जैसा तुम बता रहे हो मुझे तो ये आम इंसानी लोटे रही लगते हैं जो बस अपनी जरूरत पूरी करने के लिए लूट पाट कर रहे हैं तुम जाधा मत सोचो और सोजाओ और दोनों सोजाते हैं कैश्रे आएगी उसे मा को दिखाऊंगा पूचूंगा कि आपको ये कैसी लगी और एक और नाइशा भी बिस्तर में करवटे ले रही थी कल मैं तुशार की मा से मिलूंगी और उनके हाथ का स्वादिश खाना खाऊंगी मा का होना कितना अच्छा होता है न काश मेरी भी मा होती रोते हुए सो जाती है अगले दिन तृशा सो कर उठती है और जोर से चीखती है और अपनी अम्मा को आवाज लगाती है अम्मा, अम्मा जल्दी आओ ये देखो मुझे क्या हो गया तृशा की आवाज सुनकर अम्मा दोडते हुए कमरे में आती है और त्रिशा को देखती है तो चौक जाती है अगले दिन त्रिशा जब सो कर उठती है तो जोर से चलाती है अम्मा अम्मा त्रिशा की अम्मा आती है और त्रिशा अम्मा को अपना हाथ देखाती है अम्मा भी त्रिशा का हाथ देखकर चौक जाती है त्रिशा का हाथ जला हुआ था और उसकी निशान वाली जगह पूरी तरह लाल होकर जलन कर रही थी शायद अम्मा कल वाली रोशनी से वो मेरे हाथ पर लगी थी बहुत जल रहा है अम्मा ये सब क्या हो रहा है अरे मुझे भी नहीं समझा रहा कि ये सब आखिर हो क्या रहा है कहीं इसका संब्ध बरसो पुराने दबे उस रास से तो नहीं है मुझे इसको इस बारे में बताना ही होगा अम्मा कहां खो गए अब मुझे बहुत तेज जलन हो रही है और फिर त्रिशा की अम्मा उसकी निशान पर मलहम लगा कर पटी कर देती है और त्रिशा को एक कहानी सुनाती है त्रिशा बेटा चलो मैं तुम्हें कहानी सुनाती हूँ कहानी? कैसी कहानी अम्मा? और मैं कोई छोटी बच्ची हूँ, जो परियों की कहानी सुनूंगी। अरे मेरी शैनी, मैं कोई परियों की कहानी नहीं, ये किस्सा उस वक्त का है जब तेरी अम्मा लोटेरी नहीं थी। दो छोटी लड़कियां एक दूसरे के पीछे खिलते हुए भाग रही हैं, दोनों के खिल खिलाने की आवाज आ रही है, तू मेरी सबसे अच्छी दोस्त है, और तू भी मेरी सबसे अच्छी दोस्त है, चलब मैं आग पर पट्टी कर रही हूँ, तू भाग और मैं तुझे और दोनों खेलने लगती हैं, और तभी वहाँ एक छोटा लड़का आता है, तूसरी लड़की अभी भी आँख पर पट्टी किये हुए थी, वो अपनी दोस्त को आवाज देती है, मगर दोस्त बदले में कोई जवाब नहीं देती, और फिर वो पट्टी हटा कर देखती ह कि उसकी इतनी अच्छी दोस्त उसे भूल कर उस लड़के के साथ खेल रही है, वो चिलाती है और देखती है, दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए थे, तुम दोनों एक साथ और के तुम, तुम यहाँ, मुझे लगा तुम और मैं बहुत अच्छे दोस्त है, वो पूटी लड़की रोने लगती है, और तभी उसकी आँखें खून जैसी लाल हो जाती है, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, उसकी लाल आँखें अम्मा की आँखों में से मिल जाती है, और अम्मा की आँखों से आसू बहने लगते है, अम्मा, तुम रो क्यों रही हो, और आखेर ये के है क्या, तुमने मुझे आज तक नहीं बताया कुछ नहीं बेटा, बस कोई पुराना दर्द याद आ गया अम्मा, पर ये अजीब सी कहानी क्यों? ये कहानी इसलिए बताई थी, ताकि तुझे पता चले कि दुनिया कैसी है और तेरा मकसद क्या है? अब सब तेरे ही हाथ में है तुरिशा बिटिया अम्मा का चहरा कपड़े से ढखा था और वो रो रही थी तुरिशा उसके आसू पोचकर उसका हाथ पकड़ती है चिंता मत करो अम्मा, तुम्हारी ये तुरिशा तुम्हारे हिस्से के सारे बदले पूरे करेगी अगले दिन तुशार नीलम को बोलता है मा आज स्वादिष्ट स्वादिष्ट पकवान बनाना? हाँ, मगर आज है क्या? वो मा, मैंने अपनी दो दोस्तों को खाने पर घर बुलाया है वो कभी भी आ सकती है जाओ, तुम फटा फट अच्छा अच्छा खाना बनाओ उस शहरी मैडमों को पता चलना चाहिए कि मेरी मा इस दुनिया का सबसे स्वादिष्ट खाना बनाती है अच्छा, अच्छा अभी बनाती हूँ अब तु इतना मक्खन मत लगा मुझे और तभी नीलम की नजर तुशार की चोट पर पड़ती है और वो उससे उस चोट के बारे में पूछती है अरे ये चोट तो खेलती हुए लग गई थी जूट बोल देता है नीलम खाना बनाने चली जाती है और तुशार दोनों लड़कियों का इंतिजार करने लगता है और फिर कुछ देर बाद श्रेया और नाईशा तुशार के यहां आती है तुशार दर्वाजे पर देखता है कि नाईशा ने बहुत ही सिंपल से सलवार कमीज पहने थे जबकि श्रेया ने काफी स्टाइलिश कपड़े पहने हुए थे तुशार श्रेया को बस निहारता रह जाता है यार ये श्रेया कितनी सुन्दा लग रही है दिल कर रहा है इसे गले लगा कर ये बात कह दू हेलो श्रेया तुम्हारी चोड कैसी है हो चोड वो तो कब की ठीक हो गई मुझे दर्द नहीं होता ओफो नाईशा तुम भी ना आते ही आंटियों जैसे बाते करने लग गई चलो अंदर चलकर तुशार का घर देखते हैं और नाईशा और श्रेया दोनों अंदर चली जाती है तुम दोनों बैठो मैं तुमारे लिए पानी लाया और तुशार अंदर चला जाता है श्रेया और नाईशा भी तुशार का घर देखने लगती है नीलम गाना गुनगुनाती हुई रसोई घर में काम कर रही थी कि तभी उसे महसूस होता है कि उसकी पीछे कोई खड़ा है नीलम के पीछे एक लड़की की काली परचाई थी जो धीरे-धीरे बड़ी हो रही थी नीलम जैसे ही पलड़ती है तो देखती है वहाँ तो कुछ भी नहीं था अह शायद ये मेरा वहम होगा और नीलम वापिस मुर जाती है और तभी देखती है कि चूले के पास से एक काली नागिन खिरकी से बाहर जा रही है और जाते जाते उसने अपनी पूच से नीलम का बनाया सारा खाना बिखेर दिया था नीलम के पाउँ पर गर्म दाल गिर जाती है और तभी पूरा समय रुप जाता है और वो नागिन बाहर खिड़की पर कुंडिली मार कर बैठ जाती है और जोर से चिलाती है अब वक्त आ गया है नीलम तुझे और तेरे परिवार को मैं मेरे बदले की आग में जला दूँगी और नागिन गायब हो जाती है जैसे ही नागिन गायब होती है समय नॉर्मल हो जाता है और गर्म दाल गिरने की वजह से नीलम की चीख निकल जाती है नीलम की चीख सुनकर तुशार भागता हुआ किचिन में आता है और उसके पीछे-पीछे श्रेया भी जाती है क्या हुआ मा तुम चीखी क्यों? नीलम दर्द में थी और खिड़की की ओर इशारा कर रही थी तुशार खिड़की के बाहर देखता है तो वहां कोई नहीं होता नहीं मैं तुशार को इस बारे में कुछ भी नहीं बता सकती हूँ वो नाग नागिन वाली बात के बारे में कुछ नहीं जानता है कुछ नहीं बेटा, वो मेरा ध्यान कहीं और था और दाल मुझ पर गिर गई माई क्या करती हो तुम तुशार तुम बर्फ लेकर आओ जल्दी, वरना इन्हें ज़ादा तकलीफ होगी अभी बर्फ लगा देंगे तो छाले नहीं होगे और तुशार ऐसा ही करता है, श्रेया नीलम के पाउं पर बर्फ लगाती है पर बर्फ से नीलम को अधिक जलन होने लगी थी तभी तुशार देखता है कि वहाँ नाईशा नहीं थी श्रेया नाईशा कहां है? और देखता है नाईशा कहीं नहीं है कि तभी अचानक से उसकी नजर खिड़की के बाहर जाती है और वो देखता है कि नाईशा सामने वाले पेड़ के नीचे अकेली खड़ी होकर कुछ बढ़ बढ़ा रही थी तुशार को ये बात बहुत अजीब लगती है और वो नाईशा के पास जाकर उसके कंधे पर हात रखता है जैसे ही तुशार उसके कंधे पर हात रखता है नाईशा मोड कर अचानक से उसे गले लगा लेती है तुशार को कुछ समझ नहीं आता तो वो भी उसे गले लगा लेत तब ही नाइशा दूर हट जाती है क्या हुआ तुमें? तुम ठीक तो हो ना? हाँ मैं ठीक हूँ, बस कोई पुरानी बात याद आ गई थी अच्छा कोई बात नहीं, आओ तुमें मां से मिलाता हूँ उन्हें बहुत सारी चोटे भी आई है और नाइशा नीलम के पास जाती है और नीलम को देख कर अचानक से उसकी आँखों में आसु आ जाते है श्रेया तु खड़ी हो यहां से, ला मुझे बर्व दे मैं लगा देती हूँ और नाइशा नीलम के पाउं को सहलाती है जैसे ही नाइशा का हाथ नीलम के पाउं पर लगता है, नीलम का दर्द कम होने लगता है बीटा, तुम बहुत अच्छी लड़की हो सारा खाना तो खराम हो गया, और माजी भी जल गई, अब हम क्या करें तुशार? श्रिया, इस समय ये बाते करना ठीक नहीं है, रही बात खाने की, तो तुम दोनों बाहर जाओ, और माजी का खयाल रखो, मैं थोड़ी देर में खाना बना कर लाती हूँ तुम्हें खाना बनाना आता है? हाँ, मा के जाने के बाद मैं ही तो थी, जिसने सबसंभाला था मसाला लेने बाहर आती है, तुशार और उसकी मा मसाले के डिब भी देख कर अरे ये क्या है नाइशा? मा जी, ये मेरी मा का स्पेशल मसाला है, जिसको मेरी मा ने मुझे बनाना सिखाया था, इससे खाने का स्वाद और भी बढ़ जाएगा भई वा, नाइशा बिटिया तो बड़ी होशियार है तुशार और नाइशा मुस्कुराते हुए अंदर किचिन में जाती है, और सबजी बनाती है सब लोग खाने की टेबल पर बैट जाते हैं, और नाइशा सबको खाना परोस्ती है नीलम भी टेबल पर बैठी होती है मा जी, सबसे पहले आप चकर बताईए कैसा बना है खाना और नीलम खाना खाने ही वाली थी, कि तभी उसकी नजर नाइशा की बनाई सबजी पर पड़ती है नीलम अपनी नागिन वाली आँखों से सबजी के अंदर देखती है तो उसमें नागिन का जहरीला जहर मिला हुआ था तभी नीलम देखती है कि तुशार और श्रेया भी वही खाना खाने ही वाले थे कि तभी नीलम जोर से चिलाती है नहीं, रुको सब! और उठा कर सारा खाना फेंग देती है नाइशा को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये हुआ क्या? क्या हुआ माजी? आपने सारा खाना फेंग दिया? कुछ गल्ती हुई क्या मुझसे? कुई कुछ नहीं खाएगा इसमें जहर मिला हुआ है जहर? माजी, यह आप क्या कह रही है? पर ये खाना तो नाइशा ने बनाया है तो इसमें जहर कैसे? तुशार को कुछ समझ नहीं आ रहा था तुशार नाइशा की ओर बस देखता रह जाता है और फिर नीलम की ओर देखता है इलम और नाइशा दोनों ही डरी हुई थी जबसे नाइशा यहां आई है कुछ ना कुछ तो गरबर हो ही रही है नागिन का जहर खाने में आकिर ये सब कौन कर रहा है? क्या नाइशा कर रही है? पर ये तो एक साधरन सी लड़की है या पर ये कोई माया जाल है श्रेया ये सब देख रही थी और तभी उठकर खिर्की के पास जाती है और नीलम की ओर देख कर शैतानी तरीके से मुस्कुराने लगती है पर माजी मेरा विश्वास कीजी मैंने इसमें केवल मेरी मावाला स्पेशल मसाला डाला था अच्छा अगर ऐसी ही बात है तो तुम मेरे सामने उस मसाले को चकर बताओ तुशार बेटा ये तुम क्या कर रहे हो नाईशा हमारी महमान है श्रेया खिर्की के पास खड़ी होकर सब देख रही थी और मन ही मन मुस्कुरा रही थी तभी नीलम का ध्यान श्रेया पर गया और श्रेया नीलम को कुछ अजीब लगी श्रेया तुम वहाँ क्या कर रही हो इधर आओ और श्रेया भी सब के पास आकर खड़ी हो जाती है नहीं मा जी तुशार ठीक कह रहा है मुझे मेरा सच बताने के लिए ये करना ही होगा और नाइशा मसाला चकती है फिर नीलम भी चकने लगती है तो तुशार नीलम को रोग देता है नहीं मा तुम ऐसा मत करो और नीलम और नाइशा दोनों को ही उस मसाले को खाकर भी कुछ नहीं होता है तुशार ये देखकर खुश होता है मगर नाइशा को बहुत दुख होता है और वो बिना बोले ही वहां से चली जाती है नीलम को इन सब में कुछ गड़बर लगी थी और श्रेया भी वहां से जाने लगी तब तुशार भी उसके साथ बाहर तक आता है मुझे माफ कना श्रेया मैने तो तुम्हें या खाना खाने बुलाया था मगर तुम तो भूकी ही रह गई ओ कम आउन तुशार बेबी I understand the situation It's okay, we can have lunch on some other day Just you and me, right? तुशार को अंग्रेजीव बिलकुल भी समझ नहीं आती थी तो उसने बस मुस्कुरा कर जवाब दिया और श्रेया भी वहां से चली गई तुशार अब सारी चीजें भूल चुका था और उसे बस श्रेया की बोली हुई वो बाते यादा रही थी जिसका मतलब उसी समझ में भी नहीं आया था तभी तुशार को एक आइडिया आता है और वो बहुत खुश होता है और वापस घर लोटाता है अम्मा गुफा में बैठे आदमी के पास जाही रही थी कि तभी उसका पाउं पास ही पड़े चिराग पर लग जाता है जैसे ही चिराग पर अम्मा का पाउं लगता है चिराग में से किसी आदमी की आवाज आती है अरे मा डाला रे मा डाला अम्मा की बच्ची तु अंदी है क्या सोते हुए आदमी को परिशान करती है मुझे क्रोध मत दिला बड़ा छिपकली बनाकर यहीं गुफा की दिवार पर छिपका दूँगा तुझे तभी गुफा में बैठा आदमी बीच में बोल पड़ता है चुपकर आओ अम्मा आओ कहो क्या बात है यहां आपके अलाबा और कौन है जो हर बार बोलता तो है मगट दिखाए नहीं देता नहीं नहीं कोई नहीं तुम बताओ क्या हुआ और अम्मा त्रिशा के निशान के बारे में उसे सारी बात बताती है अच्छा तो ये बात है, ये सब वही कर रहा है वही कौन? कुछ नहीं, तुम जाओ और जल्दी अपने मकसद के और बढ़ो और अम्मा त्रिशा के पास जाती है त्रिशा बेटा, अब हमें जल्दी एक बड़ी लूट करनी है गाओं के अंदर से जो ट्रेन जाती है, अब उसी को लूटना है हमें तर अचानक से अपनी योजना क्यों बदल दी? हम तो इस बार गाओं का मंदिर लूटने वाले थे न? हाँ, मगर अब हमारी मंजल तक पहुँचने के लिए हमें अब उसी ट्रेन से सफर तै करना होगा तुम्हारे जन्म दिन से पहले मुझे अमीर भी बनना है बहुत अमीर और त्रिशा और अम्मा अपनी योजना की तयारी करने लग जाती है अम्मा, मैं थोड़ी देर अपनी दोस्तों के पास जाओं मुझे पेचैनी सी हो रही है हाँ, पर जल्दी आना और जंगल की ओर अकेले भूल कर भी मत जाना त्रिशा अपनी सहेलियों के पास चली जाती है त्रिशा, तीरे जैसी तीरंदासी और तलवार बाजी तो दूर दूर तक के लुटेरों के कभीलों में किसी की भी नहीं है तो क्या, पूरी उम्रे तुझे लूट पार्ट ही करनी है क्या कोई शादी वगरा का एरादा नहीं है क्या शादी, मैंने कभी सोचा ही नहीं इस बारे में अरे, तुरिशा किसी से प्यार व्यार नहीं है क्या तुझे नहीं तो अरे, तो यहीं किसी को पसंद कर ले और फिर शादी करके यहीं रह जा और उसके बाद तो तू लूट पार्ट करेगी तो सब तुझे लुटेरी दुलहन के नाम से बुलाएंगे तुरिशा को गुस्सा आता है और वो मू बनाती है अरे, मू मत बना, वो देख सामने से भेंगा च्छा जुजा रहा है उससे बात करूं तेरी शादी की अरे, लंगडा च्छागन भी तो तुझे पसंद करता है और तुरिशा उसके बारे में क्या ख्याल है, कालूराम कौन, वही कालूराम, जिसके मूँ से हमेशा ला टपकती है ची, मुझे नहीं करना किसी से भी प्यार और तुम लोग मेरे दोस्त हो या दुश्मन, जो मेरे लिए ऐसा सोचती हो अच्छा तुरिशा मजाक नहीं, बताना तुझे कैसा लड़का पसंद है सच बताऊं, तो मुझे प्यार व्यार करना ही नहीं है मुझे इन सब में नहीं पढ़ना और ना ही मेरे जन्म शादी में बधने के लिए हुआ है मुझे तो बस मेरी अम्मा को जहान भर की खुशियां देनी है और उनका हक उन्हें दिलाना है प्यार जैसी चीज इनसान को कमजोर करती है मुझे नहीं करना प्यार तभी कहानी में नए किरदार की एंट्री होती है जंगल की ओर से एक लड़का गाउं की अंदर आता है और खड़ा होकर चारो ओर देखता है लगता है यही गाउं है वो जहां मुझे वो मिलेगी और गाउं वालों से जाकर पूछता है बाबा क्या यहां पर रहने के लिए किराय पर एक कमरा मिलेगा कौन हो तुम बेटा मेरा नाम तरुण है और मैं दूर से आया हूँ अपने मकसद की तलाश में देखने में तो बेटा मुझे तुम भले ही लगते हो तुमारा मकसद जरूर पूरा होगा और इशारा करते हुए उस जगह तुमें रहने को जगह मिल जाएगी तभी वो लड़का खुश होता है और एक संदेश बेजता है मैं यहाँ आ गया हूँ अब मेरी मंजिल मेरे बहुत करीब है और मेरे मालिक ने चाहा तो मेरा बदला भी जल्दी ही पूरा हो जाएगा उधर से बदले में लड़की की आवाज में संदेश आता है शाबाश तुम आ गए मैं भी यही हूँ अपनी आखों के सामने दुश्मन को रोज हस्ता देखती हूँ जी करता है उसको जान से मार दूँ मगर हमें बहुत होशियारी से काम लेना होगा तुम चिंता मत करो मुझे ये बताओ कि क्या तुम लोगों से मिली हो और क्या तुम उससे मिली हो जिसने चुप हो जाता है हाँ मैं मिली हो सबसे और उससे भी और तरुन अपने कमरे पर चला जाता है और जैसे ही तरुन की उस रहसिमई लड़की से बात खत्म होती है श्रेया और नाइशा भी ठीक उसी वक्त अकेले में किसी से बात कर रही थी मगर किस से ये नहीं पता श्रेया मन में मुस्कुराती है अब खेल खेलने में आएगा मजा मुझे जूबी करना होगा बहुत हिसाब से करना होगा अगले दिन कनिश्क और नीलम एक साथ बैठे होते हैं और नीलम कनिश्क को कल की घटना के बारे में बताती है नीलम मुझे लगता है हमारे परिवार पर कोई बड़ा खत्रा मंदा आ रहा है हमें नागुरो की पूजा करनी चाहिए मगर उसके लिए तो हमें उस बड़ी भली गुफा के पास बने मंदर पर जाना होगा हाँ और हमें जल्दी ही निकलना होगा नीलम और कनेश्क वहाँ जाने की तयारी करते हैं तुशार नाइशा को ढूनता हुआ पहाड़ी पर जाता है और देखता है कि नाइशा वहाँ अकेले बैठी हुई थी नाइशा मुझे माफ करना मैंने तुम पर विश्वास नहीं किया था मैं मा के लिए बहुत डर गया था इत्सोकी तुशार अगर मेरी मा इस जगा होती तो मैं भी यही करती कोई बात नहीं वो मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ मगर कैसे कहूँ मुझे शर्मा रही है क्या ये मुझे प्रपोस करने वाला है वैसे अच्छा है तुशार मुझे अच्छा लगता है हाँ बस थोड़ा अकडू है मगर मैं कर लूँगी इससे प्यार अरे मुझसे क्या शर्माना तुम बोलो तुमें जो भी बोलना है और नाशा शर्मा कर अपनी आख बंद कर लेती है वो मैं वो मैं कैसे कहूं तुम अंग अब बोलो भी दुशार नाशा क्या तुम मुझे अंगरेज़ी सिखा सकती हो नाईशा ये सुनते ही चौक जाती है क्या यह क्या तुम इतनी देर से ये बात कहना चाहते थे हाँ नाईशा क्या है ना मुझे तुमारी दोस्त शेया बहुत पसंद है बिल्कुल वैसी ही है जैसी लड़की मुझे चाहिए थी एकदम शेहरी मॉडल और दबंग है शेया बस एक दिक्कत है वो इंग्लिश में बहुत बात करती है हाँ तो मैं क्या करूँ? और मुझे उसकी बाते समझ नहीं आती तो क्या तुम मुझे भी अंग्रेजी सिखाओगी? और नाइशा को तुशार की बातों का बुरा तो लगता है मगर वो अपने दिल पर पत्थर रख कर हाँ कर देती है तुशार बहुत खुश होता है और खुशी से नाइशा को गोद में उठा कर चक्कर लगाने लगता है नाइशा तुशार की बाहों में आकर खुश तो बहुत होती है मगर वो समझ जाती है के तुशार के मन में उसके लिए कुछ भी नहीं है इसलिए उसकी आँख से एक आसू पृत्वी पर गिरता है और पृत्वी के अंदर समाता हुआ एक घर की छट में से टपकता है घर के अंदर एक लड़की बिस्तर पर लेटी हुई है जो बिलकुल भी हिल नहीं रही है जैसे कोई लाश पड़ी हो नाशा का आसू उस लड़की के चहरे पर जाकर गिरता है लड़की का चहरा धुंदला है जो ठीक से नजर नहीं आ रहा है आसू गिरते ही लड़की के होटों में कुछ हलचल होती है और लड़की के मूँ से एक ही शब्द निकलता है माह और आसमान में अचानक से तेज बिजलियां कड़कने लगती है और उस तरफ बेचैनी से नीलम की आँखे खुल जाती है अब देखिए आगे इन नए चहरों का किस तरह पुराने चहरों से संबंध है और कैसे श्रेया और नाईशा नीलम और उसके परिवार की कहानी में नया मोर लेकर आएंगी क्या त्रिशा पता कर पाएगी उसके मकसद के पीछे छिपे हुए इरादों के बारे में या फिर वो बस यूहीं लुटेरों की तरह जिंदिगी बिताएगी कहानी के नए किरदारों के बारे में जानने के लिए लगातार जुड़े रहें हमारी कहानी नागिन सीजन फोर के साथ अब हफते में अधिक दिन थैंक्स फॉर वॉचिंग अच्छा मैं तुम्हें अंग्रेजी तो सिखा दूँगी मगर तुम बदले में मुझे क्या दोगे बताओ तुम्हें क्या चाहिए मेरे पाँ जादा तो कुछ है नहीं मैं तो गाओं का साधान सा लड़का हूँ नाईशा को तुशार की बात बहुत पसंद आई तुशार क्या हो तुम कभी तुम बहुत अडियल घोडे से लगते हो तो कभी एक सीधी गाई जैसे मैं तुम्हें समझ ही नहीं पा रही हूँ अरे मैडम कहां खो गई है आप तुशार मुझे तुम्हारी मा बहुत प्यारी लगी मैं जानती हूँ कल जो कुछ भी हुआ उसकी वज़े से मैं तुम्हारे घर पर कभी नहीं आ सकूँगी मगर मेरा विश्वास करो मैंने खाने में जहर नहीं डाला था मैं मा जी की सेवा करना चाहती हूँ तुशार नाइशा की बात मान जाता है और नाइशा तुशार को कल से अंग्रेजी सिखाने का वादा करती है तुम जानती हो ना तुम्हें क्या करना है हाँ अमा हमें गाउन से जाने वाली ट्रेन को लूटना है और जो भी मिले वो सब ले लेना है बिटिया ये तुम्हारी पहली बड़ी लूट होगी दिखा तो सबको के अमा के संसकार कमजोर नहीं है त्रिशा साधारन भेश में लूट के लिए निकलती है निलम पूजा के लिए सारे त्यारिया हो गई है ना हाँ मैंने सब रख लिया है अरे रुको कनिश्क मैं वो तो लेना भूली गई वो क्या निलम मंदिर के पीछे रखे हुए एक चमकीले नाखुन को बाहर निकालती है ये चीज कनिश्क याद है ना तुम्हें ये इसे मैं कैसे भूल सकता ये तो वही नाखुन है चो मेरी बहन कनिश्का ने मरने से पहले मुझे दिया था हाँ और ये भी बताया था कि जिसने भी हमारी कनिश्का की बच्ची को उठाया है ये उसी का नाखुन है क्यूंकि कनिश्का जब अपनी बच्ची को बचा रही थी तब जरूर उसने उसके हाथ पर मार कर ये नाखुन निकाल लिया होगा मगर इससे क्या होगा हम इस नाखुन को नाख गुरु को दिखा कर कुछ मदद करने के लिए कहेंगे और तुशार नीलम और कनिश को स्टेशन पर छोड़ने जाता है त्रिशा भी साधारन लड़की के कपड़ों में स्टेशन पर आ जाती है अपना ख्याल लखना मा बाबा बेटा अंजान लोगों से दूर रहना और ज्यादा दोस्तों के साथ बाहर मत भटकना आजकल जंगली जानवर बहुत हो रहे हैं जंगल में मा मैं अब बच्चा नहीं हूँ कनिश को और नीलम हसते है नीलम हमारी सीड उस टेंड के डिबे में है तुशार बेटा तुम जाओ हम बैठ जाएंगे तभी जैसे जैसे कनिश को और नीलम चलते हैं उनके पीछे पीछे कोई लड़का चलने लगता कनिश कहीं रुकता तो वो भी रुक जाता मगर कनिश को और नीलम को पता नहीं था कि उनका कोई पीछा कर रहा है और फिर वो लड़का कनिशक और नीलम वाले ही ट्रेन के डिब्बे में चड़ जाता है वो लड़का कोई और नहीं बलकि वो तरुण ही था जो उस गाउ में किसी गहरे मकसद के लिए आया था तो क्या उसका मकसद कनिशक और नीलम ही थे या कि कहनी ट्रेन चलने लगती है मगर ट्रशा ट्रेन में चड़ नहीं पाई थी तो वो तेज भागने लगती है अरे रोको revenue कोई तो रोको मैं तो चड़ी भी bet you कोई तो रोको और भागते भागते उदर से आ रहे तुशार से जाढ़ाती है तक्राने की वज़ए से तर्शा के चेहरे से आधाकप्डा हट जाता है, और उसकी बड़ी-बड़ी आखे दिखाई देती है तर्शा तुशार पर ध्यान नहीं देती और तुशार को धक्का मारकर, ट्रेन के और भागने लगती और तुशार पलट कर तुषा की और देखता है, मगर तुषा का चेहरा नहीं देख पाता, तभी उसका ध्यान तुषा के हाथ पर जाता है, और तुषार सब भूल कर वहां से चला जाता है, तरुण को तुषा के चलाने की आवाज आती है, और वो डिबे से बाहर जाक कर देखता है कि एक लड़की चलाती हुई, बिल्कुल योधा के जैसे भागती हुई, ट्रेन की और आ रही है, तरुण अपनी जगा से उठकर बाहर दर्वाजे के बाहर लटक कर अपना हाथ निक तरुण की बाहों में जाकर गिरती है, तरुण अपने हाथों से तरुण के चेहरे से बाल हटाता है, तरुण उस पल एकदम भूल चुकी थी कि वह ट्रेन में किस बचह से आई है, नीलम और कनिश्क सीट पर बैठे हुए ये सब देख रहे थे, नीलम इन्हें देखकर कु तरुण के पास से खड़ी हो जाती है, और तुरंट अपना चेहरा ढख लेती है, और पास वाली सीट पर जाकर बैठ जाती है, नीलम तरुण को एक टक देख रही थी, तरुण नीलम को घूरते हुए कहती है, तेरा दिमाग तो ठीक है न, पहले लड़की नहीं देखी क्य जो मुझे घूर रही है, बड़ों से ऐसे बात करते हैं क्या, क्या तुम्हारी मा ने तुम्हें तमीज नहीं सिखाई, तुम्हें भूख लगी होगी न, नीलम का इतना नरम व्यवहार देख कर तुम्हें मना नहीं कर पाती, और लड़ू ले लेती है, और नीलम तरुण क भी लड़ू देती है, तरुण भी शर्माता हुआ लड़ू खा लेता है, सब चुपचाप बैठे होते हैं, कोई कुछ नहीं बोलता, तभी एक अंधेरी सुरंग आ जाती है, जिसमें से ट्रेन गुजरने वाली थी, यही सही समय है ट्रेन लूटने का, और तुम्हें त्रिशा नीलम की गर्दन में चाकु चुबोने ही वाली थी, कि तभी उसका पाउँ फिसल जाता है, और वो नीचे गिर जाती है, जिसकी वज़े से त्रिशा बेहोश हो जाती है, नीलम को यो देख त्रिशा पर दया आ जाती है, और तरुण भी दूर बैठ कर यह सब दे नई कनिश्क, देखो इसके और ये कितनी नाजुक सी फूल जैसी बच्ची है, मुझे फिक्र है इसकी, और नीलम और कनिश्क त्रिशा को उठा कर अपने साथ ले जाते है, और त्रिशा के साथ ही त्रिशा को छोड़ कर भाग जाते है, नीलम और कनिश्क त्रिशा को नील पुराने वाले घर पर ले जाते हैं जहां नीलम की मा मोहिनी अकेले रहती थी और राजिश का देहांद हो चुका था। तो आखिर मैं इस जगह आ ही गया जहांसे पूरी कहानी शुरू हुई थी उस जगह मुझे ही अब इसका अंत लिखना है और इस बार अंत हमारा नहीं तुम्हारा होगा नागिन। तुम्हारी श्रिया को जो अच्छा लगेगा वही सिखाऊंगी। और तुशार घर की और जाने लगता है। नाइशा जाते हुए तुशार को बस देखती जा रही थी। तुशार को घर में ना पाकर एक काली बड़ी नागिन खिड़की से घर के अंदर घुसती है। नागिन पूरे घर में खूमने लगती है। अच्छा तो कोई भी नहीं है यहां। कोई बात नहीं। बहुत जल्द ही मैं इस घर की बहु बनूंगी और अपनी मा के साथ हुए जुन का इन सबसे बदला लूंगी। और वो काली नागिन एक लड़की की परचाई में बदल जाती है और जोर से हसते हुए शीशे के सामने खड़ी हो जाती है। मैं सालों से बदले की आग में जल रही हूँ। तुम सबको नहीं पता कि तुमने मुझ से मेरा क्या छीना है। और वो काली नागिन और कोई नहीं बलकि श्रिया ही थी। श्रिया नागिन के कपड़ों में थी और उसका आधा शरिर नागिन और आधा इनसान का था। श्रिया की आँखों में लाल रोशनी आती है और उसे बहुत तेज क्रोध आता है जिससे सामने रखा काच उसी लाल आँखों से फूट जाता है और तभी तुशार के घर का दर्वाजा खुलता है और तुशार देखता है कि श्रिया नागिन रूप में काच के सामने खड़ी थी और ड्रसिंग टेबल पर रखी कनिश्क और नीलम की तस्वीर उठा कर उसे घुरने लगती है तभी अचानक से तुशार दर्वाजा खोलता है दर्वाजे की आवाज सुनकर श्रिया हडबडा कर हाथ से फोटो फ्रेम ग कहने हैं वो मैं मैं वो मैं तो यहां तुम से मिलने आई थी और और तुम हो कि पता नहीं कहां गायब हो बताओ मैं लग रही हूं ना देशी लड़की एकदम काओं की ओहो अगर इस बेवकूफ को शक हो गया तो मैं अपनी चाल में काम्याब कैसे हो पाऊंगी श्रिया तो देखते भी नहीं हो क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती हूं नहीं नहीं तुम तो मुझे बहुत अच्छी लगती हो श्रिया ओ माई पूर बेवी और तुशार के गले लग जाती है और तुशार भी उसे गले लगा लेता है तुशार घर में कोई नहीं है हाँ माबाबा गाउं गए हैं इसी लिए हाँ जानती हूँ मैं पूछ नहीं बता रही हूँ घर में कोई नहीं है बस तुम और मैं क्यों ना हमें डेर सारा रुमाइंस करना चाहिए और श्रिया तुशार के गालों को चूम लेती है तुशार यह सब देख कर शर्मा जाता है और दूर हट जाता है मगर श्रिया उससे पकड़ कर अपनी और खीच लेती है जैसे ही तुशार श्रिया के करीब जाता है गेट पर नाईशा आ जाती है और यह सब देख लेती है नाईशा के हाथ में कॉपी और पैन थे वो नीचे गिर जाते है तो तुशार और श्रिया की नजर भी नाईशा पर बढ़ती है और नाईशा तुशार के गाल पर लगे श्रिया के लिप्स्टिक के निशान को देखती है और वहाँ से चले जाती है तुशार अचानक से नाईशा के ऐसे आने पर शरम के मारे लाल हो जाता है और तभी श्रिया भी वहां से जाने लगती है तहां जा रही हो तुम ये पागल शायद अब तक पक्का सब भूल गया होगा अरे तुशार मू देखो तुमारा मैं तो बस तुमारे मजे ले रही थी तुम तो डर ही गए एकदम I was just kidding बाबा मजाग? तो क्या ये सब मजाग था? और ये क्या था? अरे तुशार मैं बस देख रही थी कि तुम बोलते क्या हो पर तुम तो बहुत ही सीधे निकले तुम जैसे सीधे लड़के तो मैं कच्चा ही खा जाऊंगी और श्रिया वहां से जाने लगती है रुको मैं कोई सीधा नहीं हूँ मैं भी कर सकता हूँ ये तो और तुशार श्रिया का हाथ पकड़कर उससे जुका कर किस कर लीता है और श्रिया भी शर्मा जाती है और वहां से चली जाती है हाँ मुझे सच में प्यार हो गया है मैं श्रिया को प्यार करने लगा हूँ जब मा वापस आएगी तो मैं उनसे मेरी और श्रिया की शादी की बात करूँगा और मेरे 18 जम दिन पर मेरी शादी हो जाएगी शर्माते हुए खुद को शीशे में देखता है मगर शीशा तूट जाता है लेकिन तुशार पर श्रिया की बातों का नशा चड़ा रहता है तो वो ध्यान नहीं देता नाईशा भागते हुए पहाडी की और आती है मुझे उन दोनों को साथ देखकर इतनी तकलीफ क्यों हो रही है तभी वहाँ नाईशा की दो परच्छाई और आ जाती है पागल तू इतना भी नहीं समझी क्योंकि तेरी जिन्दगी में कोई और नहीं है इसलिए तुझे ब और अकड़ो लड़के को तू पसंद करेगी कभी नहीं तू मान ले ये बात कि तु तुझार को चाहने लगी है नहीं ऐसा नहीं है नाईशा ऐसा ही है और दोनों परच्छाई में बहस हो जाती है चुप दोनों एकदम चुप मैं क्या सोचती हूं उससे कोई फर्क नहीं जो फिर से जमीन से होकर एक घर की छट तक जाकर वहां से टपकने लगते हैं और बिस्तर पर लेटी हुई उसी लाश यईसी लड़की के उपर एक एक कर गिरने लगते हैं लड़की के मुझ से फिर से निकलता है नीलम तुझा के बगल में बैठी हुई थी और उसका हाथ अचानक से उसे बेचेनी होती है और उसकी आग खुल जाती है। ये कुछ दिनों से कैसी अजीब सी बेचेनी हो रही है मुझे। और तृशा का हाथ और सिर छोकर देखती है तो पाती है कि तृशा को तो बहुत तेज बुखार है। कनिश भी बाहर गया है। लगता है मुझ होस्पिटल के बाहर खड़े होकर देखती है। ये तो वही होस्पिटल है जहां कनिशक और करण ने जान गवाई थी। और तृशा को कमरे में लिटाकर उसका इलाज शुरू करवाती है। और नीलम होस्पिटल के पीछे जाती है और वो सारी जगा देखती है। सारा द्र पानी जलकियों में जाकर देखती है तो उसे कुछ ऐसा दिखाई देता है जो नीलम के होश उड़ा देता है। मैंने आज से पहले इस पर ध्यान क्यों नहीं दिया। मुझे कनिशक को इसके बारे में बताना होगा। और नीलम होस्पिटल के अंदर जाकर डॉक्टर से ठीक होने में थुड़ा वक्त लगेगा। अच्छा तो तब तक मैं इसके लिए कुछ अच्छा बना कर ले आती हूँ। और नीलम त्रिशा को वही छोड़ कर घर चली जाती है। तरुन कौन है। और आखिर क्या करने आया था ये कोई भी नहीं जानता था। तरुन चलते चलते एक गुफा में पहुच जाता है। और वहाँ अपने बैग से सामा निकाल कर रख देता है। और उसमें से एक तस्वीर भी निकाल कर टांग देता है। और गुफा के बाहर खड़ा होकर काव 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 की आवास निकालता है। तरुन के हाथ पर एक कववा आकर तरुन गुफ़ा में लगी तस्वीर के सामने खड़ा होकर कहता है हाँ मैंने अपना जाल अच्छे से बिचा दिया है और अब दीरे दीरे उसमें मैं इन सब को ही फसालूंगी मगर बदले में तुम अपना वादा मत भूलना हाँ मुझे ध्यान है और तरुन अपना संदेश भेज देता है तरुन जिससे बात कर रहा था वो और कोई नहीं बलकि श्रिया ही थी तो आखिर श्रिया का प्लान क्या है और वो कौन है यहाँ जो ऐसे खतरनाप मकसद के साथ नीलम के परिवार के पीछे पड़ी है श्रिया चंगल में आसमान की और देखकर मुस्कुरा रही थी तो असली खेल की शुरुआत हो चुकी है अब आगे आगे देखती जाओ मैं क्या करती हूँ हाँ वो मैं ही थी जिसने बिचारी नाइशा के इतने मेहनत से बनाई हुए खाने में जहर डाला था उफ बिचारी भोली भाली नाइशा उस दिन जो हुआ वो वाकई में बड़ा मज़ेदार था नीलम रसोई में खाना बना रही थी और श्रिया और नाइशा तुशार के साथ घर देख रहे थे तबी श्रिया ने अपने कपड़ों पर पानी गिरा लिया उपस, excuse me guys, तुशार वाश्रूम कहा है? और श्रिया वाश्रूम में जाकर अपने नागिन रूप में आकर बातरूम की खिड़की से बाहर निकल कर नीलम की रसोई में चले जाती है और उसे डराती है और उसी वक्त अचानक नाइशा पता नहीं बाहर क्यों चली गई थी पर मेरे लिए तो अच्छा ही था और फिर जब नाइशा खाना बना रही थी तब श्रिया कमरे में किसी बहानी से जाकर नागिन रूप में कमरे की खिड़की से रसोई में जाकर और नजर बचाते हुए नाइशा के खाने में अपनी जीब से जहर डाल देती है ये सब मैंने किया था मगर पता नहीं नाइशा कैसे उसमें फस्ती चली गई श्रिया हस्ते हस्ते रोने लगती है और उसकी लाल आखों में धेर सारा गुस्सा भर जाता है जैसा सुलुक मेरी मा के साथ किया था इन जालिमों ने मैं अब उससे भी बुरा करने वाली हूँ उससे भी बुरा त्रिशा कमरे में लेटी हुई थी कि तभी उसे कुछ आवाज आती है रोको उसे पकड़ो हमारे बच्चे नहीं मत ले जाओ उससे मत ले जाओ मैं तुम्हारे आगे भीख मांगती हूँ प्लीज उससे मत ले जाओ और त्रिशा के अचानक नीद खुल जाती है मगर अब भी हलकी हलकी आवाजे आ रहे थी और त्रिशा इन आवाजों के पीछे खीची चली जाती है और हॉस्पिटल की पीछे जाकर खड़ी हो जाती है और त्रिशा वहाँ जो देखती है उससे उसके होश उड़ जाते है और त्रिशा फिर से बेहोश हो जाती है कागराज वो नाग नागिन किसी पूजा के लिए यहाँ आए है तुम्हें कुछ भी करकर उस पूजा को रोकना होगा और कागराज उड़ता हुआ नीलम और कनिश के घर की और निकल जाता है तरोड अपने पिताजी की तस्वीर के आगे खड़ा होकर रोता है पिताजी जीते जीतों मैं कभी आपका बेटा ना हो सका कागराज नीलम के घर के बाहर खिड़की पर बैठ जाता है और अंदर देखता है तबी कनिश भी घर में आता है कनिश का आज में ट्रेन वाली उस लड़की को लेकर हॉस्पिटल गई थी कौन से हॉस्पिटल? वहीं जहां हमने करण और कनिश का को खोया था कनिश के सुनकर चुप हो जाता है और उसकी आँख से आजु गिर जाते है नीलम उसके पास जाकर उसके आजु पोचती है और कहती है कनिश तुम्हें पता है मैंने वहाँ कुछ ऐसा देखा जो हमें कनिश का की बेटी को ढूनने में मदद कर सकेगा क्या देखा तुमने जब मैं उसी जगह गई तो सभी द्रश्यों मेरी आखों के सामने चलने लगे और मैंने देखा कि उस काले चोगे वाली ने हमारी बच्ची को गोद में उठाया है और तबी उस बच्ची का हाथ मेरे सामने आया उसकी कलाई पर ठीक वैसा ही निशान है जैसा हमारे तुशार के हाथ पर है अगर हम इस निशान की कहानी जान ले तो हम हमारी बच्ची को वापस ला सकते हैं तो आखिर मेरी निलम नहीं अपना दिमाग लगाया देखा इसलिए मैं तुमसे इतना अधिक प्रेम करता हूँ तुम भी ना कनिश्क अब हमें देर नहीं करनी चाहिए और नाग गुरु की मदद से हमें कनिश्का की बेटी को जल्दी ढूणना होगा कनिश्क और निलम एक दूसरे को गले लगाते हैं कागराज ये सभी बाते सुन रहा था और वो जाकर तरुन को सारी बात बताता है अच्छा तो नाग नाग इन के हाँ लोट कर आने की पीछे का मकसद किसी को ढूणना है मगर मैं उनका ही मकसद कभी पूरा नहीं होने दूँगा और तरुन संदेश भेज कर किसी को उस जगा बुलाता है तुम चिंता मत करो दोस्त मैं तुम्हें तुम्हारी जिंदगी लोटा कर रहूँगी इन इनसानों ने अपने लालच में आकर तुम्हें बहुत कश्ट दिये हैं पर मैं तुम्हें तुम्हारी दुनिया में वापिस भेज कर ही दम लूँगी और रोते हुए पहाडी के किनारे पर जाकर खड़ी होती है नैशा का हर एक आसू उसी घर की चट से टपक कर कमरे में लेटी उस लड़की पर जैसे ही गिरता उसके शरीर में हलचल होती है तबी उस लड़की के कमरे में से एक आवाज आती है देखो शायद इनकी हालत ठीक हो रही है अगर नाईशा ने वक्त रहते इनका जीवन ढून लिया तो ये जल्दी ही ठीक हो जाएगी और अपनी दुनिया में वापस जा सकेगी कि तभी उस बेहुश पड़ी लड़की के मुझ से निकलता है मा मा इदर नीलम रसोई में काम कर रही थी कि तभी उसे फिर से बेचैनी होती है और वो जोर से चिलाती है काव्या कनिश्क दौड़ता हुआ आता है क्या क्या हुआ नीलम तुम ठीक तो हो ना पता नहीं कनिश्क मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे पुकारा और तभी नीलम अचानक से बोल पड़ती है कनिश्क मैं कितनी बड़ी बेवकुफ हूँ मैं अस्पितल में उस फूल जैसी बच्ची को अकेला छोड़कर यहां चली आई मुझे वापस जाना होगा और खाने का डिबबा लेकर हॉस्पिटल चली जाती है तुशार श्रिया के खयालों में खोया हुआ पहाड़ी की और जा रहा था कि तभी उसकी नजर पहाड़ी के किनारे पर खड़ी नाईशा पर पड़ती है और उसे लगता है कि नाईशा पहाड़ी से कूदने वाली है वो जोर से नाईशा की और भागता है नहीं नाइशा ऐसा मत करना नाइशा पलट कर देखती है तो तुशार भागता हुआ आता है और उसका हाथ पकड़ कर अपनी और खीचता है नाइशा तुशार के उपर जाकर गिरती है और तुशार अपने हाथों से नाइशा के बाल हटाता है तुम पागल हो, मनने जा रही थी, दुबारा कभी मनने की सोचना भी मत नाइशा तुशार की आँखों में देखती है और उसे सीने से लगा लेती है कुछ देर में दोनों को होश आता है और दोनों एक दूसरे से अलग होकर खड़े होते है वो मैं, मैं, मैं वो, मैं कोई मनने नहीं चारे थी तुम बीना कम फिल्में देखा करो तो फिर तुम पहाडी के किनारे खड़े होकर रो क्यों रही थी अरे वो तो मुझे घर की याद आ रही थी इसलिए बस इतनी सी बात मिरे मा बाबा गाउं गए हुए है और मेरे यहां भी कोई है नहीं क्यों ना तब तक तुम मेरे यहां के रहलो और इसी बहाने मुझे तुम्हारा हाथ का स्वादिष्ट खाना खाने को भी मिल जाएगा मगर मैं वहाँ तुम्हारी साथ कैसी तुम्हारी मा बाबा क्या सूचेगी अरे तुम फिगर मत करो मैं कौन सा तुम्हे नुकसान पहुंचाऊंगा वैसे भी मुझे पर सिर्फ शिया का हक है एक वही है जिसे मैं प्यार करना चाहता हूँ काँ श्रिया की बज़े तुमने मुझे चुना होता तो कितना रोती हो तुम पता है अगर तुम मेरी दोस्त नहीं होती न तो मैं तुमसे कभी बात भी नहीं करता मुझे कमजोर मनवारी लड़कियां पसंद नहीं है इसलिए मेरे लिए श्रिया से अच्छा कोई हो ही नहीं सकता और नाशा तुशार के घर जाकर रहने के लिए मान जाती है तुम तुम ऐसे अचानक से मेरे पीछे टपक जाओगी तुम मुझे तो दिल का दोरा ही आ जाएगा ना तरुन के सामने और कोई नहीं पर कि श्रिया ही खड़ी थी कितने क्यूट हो तुम भी दिल तो करता है तुम सभी क्यूट क्यूट लड़कों को एक साथ खा जाओ मगर फिलहाल मेरा मकसद कुछ और ही है पता है नाग नागन यहां किसी को ढूनने आये है अच्छा तो ये बात है तैरुन अब हमें जल्दी ही हमारी सभी चाले चलनी होगी मैं वो गलती नहीं करूंगी जो मेरी मा ने की थी हाँ और मैं भी पिताजी द्वारा की गए जल्दवाजी नहीं करूंगा हम दोनों को मिलकर इस नाग नागन के जोड़े के परिवार का नाश करना है तुम्हें यहां नहीं होना चाहिए था लड़की और उसे गोद में उठाती है वो और कोई नहीं बल्कि तृषा की मा अम्मा ही थी और उसे लेकर वहाँ से चली जाती है तभी नीलम तृषा के कमरे का दर्वाजा खोलती है और चौक कर देखती है कि नीलम देखती है कि तृषा बस्तर पर ही लेटी हुई थी खिर्गे से ये सब देख रही थी अम्मा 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 बोलते हुए नीलम का हाथ पकड़ लेती हैं और नीलम त्रशा के पास ही बैठ जाती हैं मैं जानती हूँ बच्ची तुम बहुत परेशान हो ऐसी कोई तो मजबूरी रही होगी जो तुम लुटेरी बन गई हो पर तुम फिक्र मत करो तुम तुमारी माँ से जल्दी मिलोगी बस तुम ठीक हो जाओ काश मैं भी अपनी बेटी से मिल सकूँ ना चाने मेरी काव्या कहा होगी कैसी होगी पर मुझे लगता है मैं मेरी काव्या को जरूर ढूणनूँगी अच्छा तो ये मांज रहा है काव्या की कहाने का मुझे भी पता लगाना होगा तबी त्रिशा को होश आ जाता है और त्रिशा नीलम को देख कर गुस्सा करती है तुम? तुम मेरा पीचा क्यों नी छोड़ देती हो? तुम दूर हटो मुझसे शांद हो जाओ बेटा आओ पहले कुछ खा लो और नीलम अपने हाथ से उसे खाना खिलाती है और फिर त्रिशा को सुला कर बाहर चली जाती है नीलम बाहर जाही रही थी कि तभी सामने उसे उसी कालो धोगे वाली की परचाई नजर आती है जिसने कनिश्का की बेटी को उठाया था परचाई उसे देख कर तेज तेज हस्ती है उसे देख नीलम जोर से चिलाती है और पीछे मुड कर देखती है तो वहां कोई नहीं होता फिर नीलम चुपचाप घर चली जाती है शायद ये सब मेरे ही मन का वहम है त्रिशा कमरे में बैठी ही थी के वहां अम्मा आ जाती है अम्मा तुम यहाँ? मेरी बच्ची कैसी हो तुम? मैंने तुम्हें कितना ढूंडा त्रिशा अम्मा को सारी कहाने सुनाती है त्रिशा अब मेरी ये बात ध्यान से सुनो तुम्हें मेरे लिए एक काम करना होगा और त्रिशा और अम्मा एक योजना बनाते हैं और अम्मा वहां से चले जाती है तभी तृषा के हाथ के निशान में फिर से जलन होने लगती है और तृषा पट्टे खोल कर देखती है तो चौक जाती है ये क्या? इस निशान का क्या मतलब है? मैंने आज से पहले कभी इस निशान पर ध्यान क्यों नहीं दिया त्रिशा के हाथ पर बना निशान आदा था अगर ये निशान आदा है तो इसका आदा हिस्सा किसके हाथ पर होगा आखिर मेरे साथ ही सब हो क्या रहा है खिड़की के पास कोई खड़ा होता है जिसके हाथ पर त्रिशा के निशान का आदा हिस्सा था अब देखिए अगले एपिसोड में अगले दिन नाइशा अपना बैग लेकर तुशार के घर आ जाती हैं और दर्वाजा खटकटाती हैं तुशार दर्वाजा खोलता है और नाइशा देखती है कि तुशार सामने घुटने के बल बैठा है और उसके हाथ में एक फूल है तुशार फूल नाइशा को देते हुए कहता है, I love you beautiful, will you marry me? नाइशा ये सुनते ही हाँ बोल देती है, येस प्लीज तुशार और नाइशा बहुत खुश होती है, तभी तुशार हस्ता हुआ खड़ा होता है और नाइशा को खुशी से गले लगा लेता है, बस शिया भी ऐसी हाँ बोल दे, तो मैं अपने जन दिन उससे शाद ही कर लूँगा, क्या? अरे तुम चौक गई न, देखा, मैंने कितने अच्छे से आल भी बोला, बस जल्दी से मैं शिया को भी अपने दिल की बास सीधे बोल दू, और वो भी इंगलिश में, ओ तो ये सब… मैंने ठीक बोला था क्या नाइशा? तुशार, will you marry me तुशार नाइशा की बात सुनकर चौक चाता है, क्या? अरे, will you marry नहीं, will you marry me बोलना है धक्कन? अच्छा हाँ, तो अपसे मेरी टीचर मेरे साती रहेगी, और इसी बहाने तुम मुझे जल्दी ही अच्छे से अंग्रेजी सिखा देना और तुशार हसकर नाइशा को उसका कमरा दिखाता है, नाइशा मन ही मन तुशार को बहुत पसंद करने लगी थी, श्रिया तरुन के पास गुफा में जाती है, मुझे मेरा बदला तो समझ आता है, मगर आखिर तुम्हारी कहानी क्या है? तुम उस नागनागिन के जोड़ पीछे क्यों पड़े हो? तभी तरुन गुस्से से खड़ा होता है, और गुफा में लगी उसकी पिताजी की तस्वीर से कपड़ा हटाता है, और क्रोध में चीक था है, पिताजी! और तभी वहां कागराज भी उड़ता हुआ आ जाता है, और श्रिया और कागराज तरुन के पिताजी की तस्वीर देखते हैं की तरुण के पिताजी और कोई नहीं बलकी तांतरिक किलविक्ष था मालिक ये तो मान तांतरे किल्वक्ष है हान, बच्पन में मुझे मेरी माने इनके बारे में बताया था ये तुम्हारे बाबा है cat मैं ही हूँ, इनका भागा इकलोटा बेटा मगर ये तो सन्यासी है, तो उनका बेटा कैसे? जानता हूँ बाबा एक सन्यासी तांत्रिक थे मगर इन्होंने हिश्वा से वर्दान में मिली शक्तियों से मुझे बनाया था और कोई मुझे गलत ना कहे इसलिए हमेशा खुद से दूर रखा और अब जब मैं बड़ा हो गया था इनके साथ रहना चाहता था तब कुछ सालों पहले इस नाग नागिन के जोड़े ने इनका खून कर दिया मैं मेरे बाबा की मौत का बदला जरूर लूँगा नीलम और कनिश मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा नहीं कागराज और श्रिया तरुन को शांत करते हैं इनसे बदला लेने के लिए हम तीनों को अलग-अलग काम करना होगा कागराज तुम अपसे 24 घंटे नीलम और कनिश पर नजर रखोगे और मैं बेबी तुशार के साथ शादी की तैयारी करती हूँ मैं जितना उस घर में रहूंगी मुझे वो चीज उतनी ही जल्दी मिलेगी कनिश्क में नाग गुरू के पास चाकर पुजा शुरू करनी चाहिए और दोनों शिव मंदिर की और निकलते हैं तबी कागराज उनका पीछा करता हुआ एक छोटी बच्ची का रूप ले लेता है और रोने लगता है बच्ची की आवाज सुनते ही नीलम रुख जाती है कनिश्क देखो कोई बच्ची रो रही है नीलम यहाँ जंगल है जरूर यह किसी और चीज की आवाज होगी हमें रुखना नहीं चाहिए पूजा का समय हो रहा है और नीलम कनिश्क की बात मानती है और रुखते नहीं है अरे यह तो मेरी चाल में फसी नहीं रहा है इस बार कागराज ने एक नहीरी बुढ़्या का रूप ले लिया और नीलम और कनिश्क के पास जाकर कुछ खाने का मांगने लगी नीलम एक थेला अपने सीने से चिपकाई हुई थी लगता है इस थेले में जरू कुछ किंती होगा अगर मैं लेकर उड़ जाओं तो इनकी पूजा कैसे संपन्ध होगी और नीलम बुढ़्या को जैसे ही कुछ खाने का दे रही थी बुढ़्या ने उसके हाथ पर जपट्टा मारा और उसका थेला छीन कर भागती हुए कवे में बदल गई और उड़ गई कनिश्क और नीलम अचानक से हुई ये घटना समझ नहीं बाए और बस देखते रहे गए कनिश्क ये सब क्या हुआ था नीलम उस काले चोगे वाली का नाखुन भी तो उसी थेले में था अब हम कैसे पता लगाएंगे और दोनों उदास होते हुए शिव मंदिर पहुचकर नाखुरु को याद करते हैं नाखुरु प्रकट होते है नाखुरु मेरे मन में एक प्रश्न है अगर आप आग्या दे तो क्या मैं पूच सकती हूँ हाँ बेदा पूचो नाग गुरू मैं आपको सालों से देखती आ रही हूँ और उससे पहले भी कनिश्क आपकी पूजा करते आ रहा है शायद आप मेरी पिछले जनम में भी हमारी मदद करते होंगे तो आपकी काया हमेशा से एक जैसी कैसे बनी हुई है ये सुनकर नाग गुरू हसते है कभी भी हावी नहीं होता क्योंकि हम शुद्ध नाग रूपी जीवन जीते हैं किन्तु तुम और कनिश्क जैसे नाग नागिन जिन्होंने पृत्वी लोग को भी अपने जीवन में जगर दी है और इंसानी रूप में भी अपना जीवन जीते है उनकी नागरूपी शक्तियां समय के साथ जरा सी कम हो जाती है जिस कारण उन पर जरा सा बुढ़ापे कासर आ जाता है ओ, इससे लिए हम सब आज भी पहले जैसे ही नजर आते हैं अब समझे बुद्धू, माफ करना नागरू, नीलम में अभी भी बचपना है कोई बात नहीं बेटा, बहुत से लोगों के मन में हमारे नागरूप की काया को लेकर सवाल होते हैं शायद अब तुम समझ गए होगे दोनों मुस्कराते हैं चलो, पूजा शुरू करते हैं तभी नीलम अपने पास से चोगे वाली का नाखुन निकाल कर देती हैं और फिर अचानक से एक बुढ़िया का आजाना तो मैं तभी समझ गए थी कि कोई हमें पूजा करने से रोकना चाता है और मैंने जोले में से तुरंथ ही वो नाखुन निकाल लिया था नाग गुरू नीलम से नाखुन लेकर उसे हवन की अगनी में डाल देते हैं और वहां आग की लपट में बरसो पुरानी कहानी फिर से दिखाई देती हैं नीलम और कनिश्क एक टक देख रहे थे कि तभी उनकी नजर काले चोगे वाली औरत पर पड़ती हैं हवा से उसके चहरे पर से कपड़ा हटता है और नीलम और कनिश्क देखते हैं कि उसका चहरा आधा चला हुआ था तभी अगनी बुझ जाती हैं ये क्या? मतलब जिसने भी हमारी बच्ची उठाई है उसका आधा चहरा चला हुआ है अब तो हमें उसे ढूडने में अधिक आसानी होगी नीलम बेटा, तुम्हारी मदद के लिए मैं बस इतना बता सकता हूँ कि तुम्हारा आज और कल बहुत जल्द एक दूसरे का आमना सामना करने वाले है जिन्दगी में आने वाले तूफानों के लिए तयार रहना और नीलम और कनेशक हाज जोड़ कर वहां से घर वापस लोटते हैं नीलम अब हमें घर वापस आना होगा, वहां अमार तुशार भी अकेला होगा हाँ मगर हॉस्पिटल में लेटी उस लड़की को मैं इस हालत में अकेले कैसे चूड़ दू इक काम करते हैं उसे साथ ले चलते हैं और नीलम और कनेशक हाज़ जाकर डॉक्टर से बात करते हैं हाँ क्यों नहीं आप बिलकुल इसे घर ले जा सकते हैं और कनशक और नीलम बेहुश पड़ी तुरिशा को उठा कर घर ले जाते हैं और नीलम तुरिशा के पास बैट जाती है नाईशा टहलते हुए तुरिशार के कमरे में पहुंचती है और तुरिशार को बिस्तर पर सोता देखती है नाईशा तुशार के पास जाकर उसके सिर पर हाथ फेरने लगती है बस भी करो ना तुम, मुझे गुदगुदी हो रही है और नीन्द में ही नाईशा का हाथ पकड़ लेता है नाईशा पकड़े जाने के डर से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है मगर तुशार उसका हाथ नहीं छोड़ता तबी देखते ही देखते नाईशा नागिन का रुप लेती है और लहराते हुए तुशार के हाथ से निकल कर दरवाजी के पास जाकर कुंडली मार लेती है तुशार सो रहा था और ठीक उसके सामने एक बड़ी काली नागिन कुंडली मार कर बैठी थी और नाईशा भी एक नागिन ही निकली तुशार जब भी तुम मुझे छूते हो दिल करता है कि तुम मुझे कभी मत छोड़ो मगर मैं चाहती हो तुम मुझे श्रिया समझ कर या दोस मान कर नहीं बल्कि अपनी नाईशा को दिल से प्यार करो और उस काली नागिन की आँख से फिर से आसो गिरने लगता है जो उसी लड़की की छट से टपक कर उसके चहरे पर गिरता है नाईशा नागिन रूप में इठलाते हुए अपने कमरे में आती है और शीशे के सामने खड़ी होकर दोबारा इंसान का रोप लेती है और शीशे में देखती है तो उसके पीछे तुशार खड़ा था नाईशा ये देखकर चौक जाती है और जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है तुशार बहुत गुस्से से उसे देख रहा था तुशार वो मैं मैं वो मेरी बात तो सुनो मेरे पास मताना तुम एक नागिन हो एक काली नागिन तो अब मैं समझा जबसे तुम मेरी जिंदगी में आई हो मेरे साथ ये सथ क्यों हो रहा है उस दिन खाने में तुमी ने जहर डाला था ना तुशार मेरी बात तो सुनो तुम रुको मैं गावालों को अभी बुला कर लाता हूँ और तुशार कमरे से बाहर निकलना हुआ जोर से दर्वाजा बंद करता है अब देखिए आगे क्या नीलम और कनिश को स औरत तक पहुँच पाएंगे जिसने कनिश का की बच्ची उठाई और नाइशा का नागिन होना क्या तुशार और नाइशा को हमेशा के लिए एक दूसरे से दूर कर देगा आखिर तुशा की गुथी कितनी उलजी हुई है और अम्मा और तुशा का मकसद क्या है ये अभी तक राज ही है वही श्रेया और तरुन के बीद जरूर कुछ खतरनाक प्लान बन रहा है देखिए नागिन सीजन फोर की हर एक कहानी में दिल्चिस्प अलग-अलग किस से ओनली ओन एनम स्टोरीज तुशार नाइशा को नागिन रूप में देख लेता है और गाउवालों को बताने के लिए बाहर जाता है बाहर जाते हुए तुशार जोर से दर्वाजा बंद करता है और नाइशा चिलाती है नहीं! तभी नाइशा की आँख नीन से खुल जाती है और वो देखती है कि नाइशा तो अपने कमरे में सो रही थी और ये सब सिर्फ उसका सपना था ये कैसा अजीब सा सपना था मुझे संभल कर रहना होगा कुछ भी करके अपनी सच्चाई छुपा कर रखनी होगी तभी वहाँ नाइशा के दिमाग से निकल कर नाइशा की एक परचाई बाहर आ जाती है नाइशा तुझे अपना सच हर हाल में छुपा कर रखना होगा और अपना पूरा ध्यान तुम्हें अपने मकसद पर ही लगाना होगा तुम्हें याद है ना अगर समय से पहले तुम्हारी सच्चाई किसी को भी पता चली तो तुम्हें वापिस से उसी दुनिया में लोटना पड़ेगा तुम ठीक कह रहे हो दोस्त मुझे जल्दी से उस परिवार को ढूनना पड़ेगा और अपनी मंजिल तक जाना होगा बहुत ऐसान है मुझ पर उसके नाईशा और वो रहस्यमरी लड़की जंगल में दौर लगा रहे थे अरे रुक भी जाओ कितनी तेज भागती हो तुम मुझे पकड़ कर तो दिखाओ मैं किसी के हाथ में नहीं आऊंगी और फर सामने अचानक से एक पीली रोशनी आती है और उसमें से एक हाथ बाहर आकर उसे खीच कर अंदर ले जाता है हाँ बचाओ नाईशा मैं कहां जा रही हूँ नाईशा उस लड़की को बचाने दोड़ती है मगर उस तक पहुँच नहीं पाती और तभी वहाँ एक आवाज आती है मैं इसको वही ले गया हूँ जहां इसको होना चाहिए था अब देखता हूँ ये नाग नागिन की कहानी और कितने दिन चलेगी अब वो सब होगा जो किसी ने सोचा भी नहीं नहीं का नाईशा उस लड़की का नाम पुकार ही रही थी कि तभी नाईशा के दिमाग से उसकी एक और परचाई वहर आती है ओहो तो तू फिर से उसके बारे में सोचने लग गई याद रख नाईशा अगर तू उसके लिए कुछ करेगी तो तुशार को खो देगी क्यूंकि तेरे पास बहुत कम समय है अपने बारे में सोच सिर्फ अपने बारे में नहीं नाईशा तुम तुम ऐसी नहीं हो आरे कब तक उस लाश के लिए परेशान होगी खुद के प्यार के बारे में सोच नहीं बस करो दुम दुरो चुपो जाओ कान बंद करते हुए चिलाती है और देखती है सामने तुशार खड़ा है क्या तुशार ने सब देख लिया होगा मर गए अब तो नीलम और कनिश्क तुशा को हॉस्पिटल से अपने घर ले आते हैं तुशा अभी भी नींद में ही थी अच्छा नीलम तुम इसके पास रुको मैं ट्रेन का पता लगाने जाता हूँ तुशार की बड़ी याद आ रही है अच्छा कनिश्क अपने तुशार का अठारवा जनम दिन आने वाला है और उस दिन उससे अपनी असलियत का पता लग जाएगा हाँ नीलम हमें इस बाद में कुछ सोचना पड़ेगा मैंने तौफे में उसके लिए कुछ सोचा है अच्छा क्या नीलम शैतानी हसी हस्ती है वो मैं सोच रही हूँ के अब एक बहु ले ही आओ बड़ा ही अच्छा विचार है तो कौन होगी वो हाँ मुझे तुम्हें बताना था कि आजकल घर पर तुशार की दो दोस्त आती है उसमें से जो नाइशा है वो मुझे तुशार के लिए पसंद है बड़ी अच्छी है संसकारी और सुन्दर भी चलो जैसा तुम्हें अच्छा लगे बस कनिश कब मुझे मेरी दोनों बच्चिया और मिल जाए तो हमारा परिभार पूरा हो जाए कश काव्या इस वक्त हमारे साथ होती तो वो भी अपने शोटे भाय की शादी में आचती और नीलम को रोते हुए हसी आ जाती है और कनिश्क भी उसे गले लगा लेता है और फिर कनिश्क वहां से चला जाता है ये सब द्रश्य बहार खड़े दो लोग देख रहे थे एक और त्रशा की अम्मा सब देख रही थी चिंता मत करो नीलम रानी बहुत जल तुम्हे तुम्हारी काव्या मिल जाएगी और यकिन मानो वो मुलाकात तुम्हारे लिए सबसे यादगार होगी सबसे यादगार और दूसरी और जो ये सब देख रहा था वो और कोई नहीं बलकि श्रिया ही थी अच्छा बच्चू तो यहां मेरे लड़के पर हाथ मारा जा रहा है नागिन तो कितनी ही कोशिश कर ले पर तेरे घर में बहु बन कर तुम मैं ही आऊंगी और फिर तुझे मेरे काले जहर से रोज तड़पा तड़पा कर मारूंगी तुशार दर्वाजे के पास खड़ा नाईशा को घूर रहा था कुछ भी कहो नाईशा है तो बहुत प्यारी अब देखो अकेले में ही बड़ बड़ा रही है तुशार कंट्रोल नाईशा नहीं तू शेया के बारे में सोच और तुशार को हसी आ जाती है तुम हस क्यों रहे हो तुशार? वो तुम्हारी बाते सुनकर वो कौन सी बाते? वही सब यहां मकसद पूरा करने आई हो वही पूरा करके जाओगी और बता नहीं क्या-क्या और तुशार कमरे में नाईशा के पास जाता है और उसके एकदम करीब जाकर उसके कानों में धीरे से कहता है तो कौन सा मकसद है तुम्हारा नाईशा? बताओ नाईशा तुशार को खुद के इतना पास पाकर सहम जाती है और उसके दिल की धड़कने बहुत तेज हो जाती है नाईशा दिल पर हाथ रखती है और कंट्रोल कर नाईशा तुशार तुझसे नहीं श्रिया से प्यार करता है फाल तु मत सोच वो मैं मैं वो नाईशा कुछ बोलती मगर उससे पहले ही तुशार उसके होटों पर अपनी उंगली रख देता है श्श्श कुछ मत कहो नाईशा ये सब देख कर हैरान थी अगर तुमने कुछ बोला तो ये दिवारे तुम्हारे मकसद के बारे में जान जाएंगी और फिर सबको मकसद पता लग जाएगा और तुशार जोर जोर से हसने लगता है नाईशा और नाईशा की टेड़ी मेड़ी बाते तुशार तुम रुको तुम्हें अभी मजा चाखाती हूँ मैं मेरा मजा कुडाते हो और तुशार भागने लगता है और नाईशा भी तुशार के पीछे पीछे कमरे में ही भागने लगती है भागते भागते तुशार का पाउं फिसल जाता है और वो नाईशा का हाथ पकड़ देता है और दोनों बिस्तर पर गिर जाते हैं नाईशा तुशार के उपर गिर जाती है और तुशार उसे कमर से पकड़े होता है नाईशा और तुशार की धड़कने बहुत तीस चलने लगती है और तुशार नाइशा के बाल उसके चहरे से हटा कर कानों के पीछे ले जाते हुए धीरे से कहता है नाइशा उठ जाओ नाइशा तुम्हें तुम्हारा मकसद भी पुरा करना है और दोनों जोर से हसने लगते हैं तो शार तुम भी ना, जाओ, मैं तुम्हें अब अंग्रेजी नहीं पढ़ाती अरे नहीं नहीं, ऐसा मत करो प्लीज, अच्छा बाबा सौरी और दोनों हसने लगते हैं, उधर श्रिया तरुन के पास चाती हैं और उसे सारी बात बताती है अच्छा तो ये बात है, तो तुम्हें पता ही है कि अब तुम्हें क्या करना है, तो देरी मत करो और काम शुरू करो येस तरुन डालिंग, I know it's time to activate प्लान बहू, बिंगो और मुझे भी जल्दी ही वाँ जाने की योजना बनानी होगी और दोनों हस्ते हैं, और श्रिया वहाँ से चली जाती है कागराज, तुम्हें मेरे काम करना होगा बोली मालिक कागराज मुझे इस लड़की पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, अपसे ये जो भी करती है, तुम मुझे हर बात की खबर देते रहना ये नागिने किसी की सगी नहीं होती, श्या मुझे धोका दे, उससे पहले मुझे अपना बदला पूरा करना होगा और हाँ, ध्यान रहे, इसे बिल्कुल भी पता ना चले, इसलिए तुम भेश बदल कर जाना जो आ गया मालिक और कागराज उड़ जाता है, और तरण किल्विक्ष की तस्वीर के सामने खड़ा होकर रोने लगता है आखिर एक सरल साधोंने किसी का क्या ही भी गाड़ा होगा, जो इस नाग नागिन ने मेरे बावा के इतनी बेरहमी से टुकड़े टुकड़े कर डाले थे नीलम क्रोध में आकर गुफा में बैठे किल्विक्ष पर बार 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 करती है, और किल्विक्ष के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, अंधेरी कुफा में दो लाल आखे चमकती है लगता है काल मेरे ही पक्ष में सभी चाले चल रहा है तभी पास पड़े चिराग में से आवाज आती है क्यों? अब क्या मिल गया तुम्हे? तेरी वज़ा से एक तो मैं इतने से चिराग में आकर फस गया हूं बूड़े और यहां तु अकिला-किला ही खुशो रहा है चुपका दुष्ट भोल गया तु किस से बाते कर रहा है? नहीं नहीं मैं तो नहीं भूला मुझे तो सब याद है उनसे पंगल ये तूने और सजा भोगू मैं? वाँ वाँ भई वाँ ये कौन से काल की चाल है रे बूड़े वो भी बता दे तब भी वो आदमी गुफा से बाहर आता है और उसके चहरे पर तेज रोशनी पड़ती है और वो जोर-जोर से हसता है और उसका चहरा सामने आ जाता है वो और कोई नहीं बलकि दुष्ट किल्विक्ष ही था तो किल्विक्ष उस दिन नीलम के वार से मरा नहीं था या बच गया था या उसने हमेशा की तरह तब भी कोई गहरी चाल चली थी बहुत जुबान तेज हो रही है तेरी रुख अभी बताता हूं तुझे और किल्विक्ष शिराग पर एक मंत्र फोगता है और शिराग का आकार छोटा हो जाता है अरे नहीं नहीं बाबा ऐसा मत करो मैं मैं तो मजा कर रहा था वो अंदर पड़ा पड़ा उप गया हूं ना इसलिए हाँ तो अंदर ही रहे अभी तुझे बाहर आने में समय लगेगा हाँ अभी तो बाहर और भी तमाशा होने वाला है रे हाँ हाँ पर आपने मुझे आज तक बताया नहीं कि आखिर उस दिन आप उस नागिन के वार से कैसे बचे उसने तो आपके टुकड़े टुकड़े कर पढ़ने लगती हैं और तभी नाईशा को याद आ जाता है कि वो किस लिए यहां आई थी आखिर क्या है उस लड़की का राज दूसरी और आपने देखा कि तरुन और श्रया अपनी चाल चलने की पूरी तयारी कर लेते हैं और नीलम और कनिश्क भी तरुशा को घर ले आते हैं अम्मा यह सब देख लेती है और वो भी एक खतरनाक योजना बनाती है कहानी में सबसे चौकाने वाला खुलासा तो तब होता है जब एक और तरुन अपने बाबा किलविक्ष की मौत का बदला लेने की तयारी में था वहीं कहानी में किलविक्ष जिंदा होता है मगर कै और आगे क्या होने वाला है यहे जानने के लिए देखिये हमारी आगे की कहानी श्रया तुशार के गाउं पहुचती है पहले जाकर देख लेती हूँ आखिर वहाँ चल क्या रहा है अरे नाइशा मुझे तो भूख लग रही है और मुझे कुछ भी बनाना नहीं आता तो म मेरा हुकम है कि तुम अपने दोस्त के लिए स्वादेश्ट खाना बनाओ जो हुक्म मेरी आका और नाइशा बाहर जा रही होती है तभी तुशार उसे रोखता है और उसके पास जाता है और फिर से उसके कान में कहता है अच्छा सुनो नाइशा एक चीज का द्यान रखना क्या बोलो तुशार वो खाने में जहर कम डालना पिछली बार जहर जादा था तो मैं खाने ही पाया था इस बार कम रखना ताकि मैं मरू नहीं नाईशा तभी तुशार के होटो पर अपना हाथ रग दीती है चुप रहो तुशार कैसी बाती कर रही हो तुमसे पहले तो मुझे ही मौत आजाए और तुशार और नाईशा की नजरे मिलती है तुशार नाईशा की और देख कर मुस्कुराता है और उसकी करीब जाकर उसका हाथ पकड़ लेता है तब ये तुशार दूर हट जाता है ये सब मुझे क्या हो रहा है? मुझे नाईशा से थोड़ी दूरी बना कर रखनी होगी और नाईशा और तुषार फिर से मुस्कुराते हैं तुम भी ना तुषार हर वक्त ही मजाग के मोड में रहते हो तुम रुको यहीं मैं अभी कुछ बना कर लाती हूँ और नाईशा रसोई घर में चाती है मैं इन सब चीजों के चकर में तो भूल ही गई कि उस दिन जब मैं तुशार के यहां आई थी तो मेरे खाने में जहर डाला किसने था जरूर यहां कुछ ना कुछ सुराग मिलेगा और नाईशा किचन में ढूनने लग जाती है तभी उसे वहां एक चमकता काला लंबा बाल मिलता है और नाईशा उसे उठाती है ये ये बाल तो इस लोग का नहीं लग रहा उस दिन जरूर कोई दूसरी दुनिया से यहां आया था और तभी तुशार भी किचन में आ जाता है मुझे कुछ भी चाल चलने से पहले एक बार उस नागिन के घर जाकर देखना चाहिए कि आखिर वहां चल क्या रहा है और नाग नागिन यहां किसे ढूंडने आये हैं और तरुन नीलम के घर जाता है तुशा भी नीलम के घर में कमरे में आराम कर रही थी कि तभी उसकी आँख खुलती है अरे मैं अभी भी यहीं हूँ और त्रिशा उठकर कमरे से बाहर आती है और देखती है कि नीलम अपनी मा से बात कर रही है नीलम बेटा इतने सालू बाद आई है कुछ दिन और रुख जाती तो मुझे अच्छा लगता नहीं मा वहाँ तुशार भी अकीला होगा और अभी मुझे बहुत कुछ पता लगाना है और वो जो लड़की कमरे में सो रही है उसका क्या उस पिचारी लड़की को तो मैं अपने साथ अपने घर ले जाऊंगी पता नहीं क्यों मा मुझे उसके साथ एक अजीब सा कनेक्शन महसूस होता है तृशा ये सब खड़ी-खड़ी सुन रही थी अच्छा बच्चो मुझे से पूछे बिना ही मुझे यहां से ले जाएगी तू अच्छा मा मैं बाजार जाकर उस लड़की के लिए कुछ कपड़े ले आती हूँ कब तक ऐसे डाखों वाले कपड़े में ही रहेगी तब तक आप उसका ध्यान रखना और नेलम वहां से चली जाती है जब तक ही ये पागल वापिस आए मुझे यहां से भागना होगा वरना त्रिशा बेटा तू तो गई अच्छी भले लुटेरी को ये गाओ की गोरी जरूर बना देगी और त्रिशा अपने कमरे में वापिस आ जाती है और कमरे की खिड़की से कूदने लगती है तब ही वहाँ तरून भी आ जाता है और त्रिशा तरून के ऊपर कूच जाती है त्रिशा तरून के बाहों में जाकर गिरती है और दोनों फिसलते हुए धलान वाली जमीन पर पहुच जाती है और पास की नदी में जाकर गिरती है तरशा और तरुन पानी में पूरे तरह भीग जाते हैं और तरशा के गीले बाल तरुन के चहरे पर बिखर जाते हैं तब ही तरुन को छीकाती है और तरिशा के बाल अपने चेहरे से हटाता है और तरिशा को देखता है तरिशा की आखों में तरुन को एक अचीब सी बेचैनी नजर आती है कौन हो तुम? तरिशा भी तरुन को देखती है और तुरंथ पहचान लेती है कि यह तो वही ट्रेन वाला लड़का है मगर तरुन ने तरिशा को उसका चेहरा ढखे होने की वज़े से ठीक से देखा नहीं था तो तुम हो बत्माश तुम मेरा पिछा करते होए यहां तक आ गए और तब से बस मुझे चूने का बहाना ही ढून रहे हो तरुन भी समझ जाता है कि तरिशा वही ट्रेन वाली लड़की है और फिर दोनों खड़े हो जाते हैं तुम यहां क्या कर रहे हो तुम्हें क्यों बताओं और वैसे भी मेरा गाओ है मैं कहीं भी आओ जाओं तरुन एक दूसरे को घूर कर देखते हैं तभी उस रास्ते से नीलम आती है और नीलम को तरिशा नजर आती है नीलम तरुन तरुन अपने नागिन रूप में आती है और एक विशाल नागिन बनकर तरिशा को पूत से उठा कर घर ले आती है और कमरे में सुला देती है और वापस मानव रूप में आकर तरिशा के चहरे को सहलाती है नाजानी क्यों मुझे ऐसा लगता है कि तुमसे मेरा बहुत कहरा रिष्टा है बेटा चिंता मत करो मैं तुम्हारा खयाल रखूंगी अम्मा भी छुप कर यह सब देख रही थी और नीलम तरिशा के चहरे को चुमती है तरुन पेड के पीछे से यह सब देख रहा था हाँ तो यही है वो हत्यारी नागिन जिसने मेरे बाबा के टुकडे टुकडे कर दिये थे किल्विक्ष अपने गुफा में कोई खास सामगरी की तयारी कर रहा था कि तभी वहां अम्मा आ जाती है और किल्विक्ष के सामने हाथ जोड़ कर कहती है बाबा अनर्थ हो गया बहुत बड़ा अनर्थ हो गया क्या हुआ इतनी बौखलाई हुई क्यों हो तुम बाबा जो राज मैं सालों से सीने में दफन किये हुए थी वो बाहर आ रहा है मुझे डर है कि कहीं वो बात बाहर आ गई तो इतने सालों की मेरी और आपकी तपस्य बरबाद हो जाएगी और अम्मा किल्विक्ष को सब कुछ बता देती है अच्छा तो ये बात है मेरे पास एक चाल है तुम तशा को नीलम के पास भेजो और मैं जैसा बताऊं ठीक वैसा ही करना और अम्मा ऐसा ही करती है श्रिया नाईशा और तुशार को दूर से देख रही थी नाईशा रोटियों के लिए आठा लगा रही थी तभी तुशार मस्ती करता हुआ नाईशा के आठे में धेर सारा पानी डाल देता है और नाईशा के चहरे पर गीला आठा लगा देता है तुशार तुम फिर से मस्ती के मूड में आ गए हो रुको तुम्हें अभी बताती हूँ और नाइशा भी तुशार के उपर गीला आटा फैक देती है दोनों गीले आटे से खूब खेलने लगते हैं कुछ तेर बाद ये क्या? हमने आटा तो सारा खराब कर दिया और मुझे तो बहुत तेज भूग भी लगी है अब मैं क्या खाऊ नाइशा? हाँ हाँ, तो किस ने कहा था तुम्हें ये बदमाशी करने के लिए? अभी तक तो रोटिया बन भी जाती और पेट पूजा भी हो जाती अच्छा नाटक बन करो, ये बताओ मैगी खाऊगे? मैगी? मैगी क्या होता है? तुम दो मिनिट रुको, मैं अभी तुमें टेस्टी सी मैगी बनाकर खिलाती हूँ और नाइशा अपने कमरे में जाकर बैक से दो पाकेट मैगी लेकर आती है और मैगी बनाकर प्याले में डालकर बहार लाती है ये लेला मजनु का रुमान्स अब और कितना लंबा चलेगा? मैं तो बोर हो गई हूँ और श्रेया वहाँ से चली जाती है तुशार मागी खाता है कैसी लगी? तुशार नाइशा के हाथों को चूम लेता है सच बताओं, अगर तुम इतना अच्छा खाना मुझे हमेशा खिलाओ तो मैं श्रेया को चोड़ कर तुम से ही शादी कर लो तुम फिर मजाग कर रही हो ना? और तुशार और नाइशा हसने लगती है अच्छा तुशार, मैं नहानी चाती हूँ फिर मैं कैम्प के दोस्तों से मिलने बहार जाऊंगी और नाइशा नहा कर आ जाती है और तयार होकर बहार चली जाती है तुशार भी नहनी चला जाता है और नहा कर बहार आता है तभी दर्वाजे की घंटी बजती है तुशार गेट खोलता है और चौक जाता है तुशार देखता है कि सामने नाईशा खड़ी थी अरे नाईशा तुम इतनी जल्दी आ गई? अभी तो दस मेंट पहले ही तुम गई थी? हाँ वो मैं मेरा कुछ समान फूल गई थी वही लेने आई हूँ हाँ भाईया मेरे ख्यालों में रहोगी तो ऐसा ही होगा अचा ठीक है तुम समान लो और मैं थोड़ी देर में बहार जाकर आता हूँ और नाईशा घर के अंदर आती है और तुशार पहार चला जाता है तुशार के जाते ही नाईशा घर में कुछ ढूनना शुरू कर देती है पहले वो अपने कमरे में देखती है पर उसे वहाँ पर कुछ नहीं मिलता फिर वो तुशार के कमरे में देखती है पर उसे वहाँ भी कुछ नहीं मिलता नाईशा को तेज गुसा आता है और वो समान उठा कर इधर उधर फैकना शुरू करती है आखिर कहां रखा होगा उसे? कोई आए उससे पहले मुझे उसे ढूनना ही होगा और नाईशा फिर नीलम और कनिश के कमरे में जाती है और नीलम का पूरा कमरा उथल पुथल करते हुए पागलो की तरहे कुछ ढूनने लगती है तब ही वह नीलम के अलमारी खोलती है और उसका लौकर खोलती है और देखती है कि उस लौकर में एक चाबी रखी थी जिस पर नागिन का चित्र बना हुआ था ये चाबी ज़रूर उसी चीज़ की होगी, मगर मैं ये चाबी लगाओं कहाँ? और नाइशा चाबी का बकसा ढोणने लग जाती है, कि तभी उसे घर के हॉल में लगी एक तस्वीर नजर आती है, जिसमें नीलम, कनिश्क और तुशार थे नाइशा तस्वीर के पास जाती है और उसकी फ्रेम में बने निशान पर चाबी लगा देती है, जैसे ही नाइशा चाबी लगाती है, वहां बहुत तेज रोशनी आती है नाईशा उस चाबी को सामने टंगी तस्वीर पर लगाती है और वो तस्वीर हट जाती है उसके पीछे से एक तेज रोशनी आती है और रोशनी से पूरा कमरा चौन जाता है तो आखिर वो मिल ही गया जिसकी मुझे तलाश थी और हॉल में अचानक से तेज रोशनी पढ़ती जाती है मा ये पिचारी तो पूरी थरे भीग गई है आप मेरे इसके कपड़े बदलने में मदद करिये और नीलम और उसकी मा त्रिशा के कपड़े बदल देते हैं अब त्रिशा एकदम साधारन कपड़ों में थी नीलम त्रिशा के पास बैठ कर उसका सर सहलाती है कितनी सुन्दर लग रही है इन कपड़ों में ये बच्ची न जाने पिचारी को ऐसी कौन सी मजबूरी रही होगी चो ये लुटेरी बनी तभी नीलम की नजर त्रिशा के हाथ पर बंधी पट्टी पर जाती है अरे इसके हाथ की पट्टी भी पूरी थरे भीग चुकी है मैं इसे भी बदल देती हूँ और नीलम त्रिशा के हाथ पर बंधी पट्टी खोल कर दूसरी पट्टी लेने नीचे जाती है नीलम नीचे पट्टी ढूंटे हुए गाना गुनगुना रही थी कि तभी नीलम चौक जाती है और उसे याद आता है कि पट्टी बदलते समय शायद उसने त्रिशा के हाथ पर एक निशान देखा था और नीलम के हाथ से सब नीचे गिर जाता है क्या जो मैं सोच रही हूँ वो सच है मैं अभी जाकर वापस देखती हूँ और नीलम भाग कर कमरे की और जाती है और सामने लेटी हुई त्रिशा की और बढ़ती है नीलम के कदम त्रिशा की और बढ़ ही रहे थे कि तभी नीलम को सोर से काज तूटने की आवाज आती है और जैसे ही नीलम मुड़ती है कमरे की लाइट चली जाती है त्रिशा बेहूश थी उसे इस बात की कोई जानकारी नहीं थी तभी खिड़की के रास्ते कोई शक्ती अंदर आती है और त्रिशा को हवा में उड़ा देती है और त्रिशा उड़ते हुए खिड़की से बहाँ चली जाती है नीलम अपनी नाकिन वाले आपों से कमरे में रोश्नी करती है और देखती है कि त्रिशा तो अपने बिस्तर पर है ही नहीं अरे वो लड़की अभी तु यहीं थी अब कहां चली गई है बेटा बेटा कहा हो तुम नीलम उसे हर जगह देखती है पर त्रिशा कहीं नजर नहीं आती तब ही कनिश्क भी घर आता है और नीलम कनिश्क को सारी बात बताती है चोड़ो नीलम अब ये सब शायद तुम अधिक सोच रही हो अब तुम समान बांधो आदे घंटे वाद हमारे ट्रेन है और नीलम ऐसा ही करती है त्रिशा उड़ते हुए नीलम के घर से दूर जंगल तक जाती है और सामने अम्मा खड़ी होती है अम्मा ने ही त्रिशा को वहां से निकाला था मुझे बहुत क्रोध आ रहा है इस पर कभी ट्रेन में बेहोश होती है कभी अस्पताल में तो कभी पानी में आगर दिक्कत क्या है इसकी अगर मैं जरा सा भी लेट हो जाती तो मेरा सारा बना-बनाया खेल इसकी वज़े से खराब हो सकता था और अम्मा गुसे में त्रिशा को उचाजे से जमीन पर किरा देती है जैसे ही त्रिशा जमीन पर गिरती है उसे होश आ जाता है और वो सामने खड़े अम्मा को देखती है अम्मा आँखों में आसु ले आती है मेरी बच्ची उठ गई तुम अम्मा तुम और मैं यहां कैसे वो जब मैं तुम्हें उन पागलों के घर से दूर ले आई अच्छा किया मा मैंने उस औरत को बुढ़िया से बोलते हुए सुना था कि वो मुझे अपने साथ घर ले जाना जाती है हाँ उसके साथ जाए मेरी बंदूग की गोली मैं क्यों जाओ पागल ही है वो मा हाँ उन पागलों के लिए मैंने कुछ अच्छा सोचा है अच्छा मतलब क्या अच्छा मा और इनसे हमें क्या मतलब आओ चलो वापिस अपने कबीले में चलते है चुप कर तू जादा दिमाग मत लगा बस इतना सुन मैंने सुना है कि इनके घर पे बहुत सारा खजाना है तो अगर वो हमें मिल जाए तो हम सबका इसमें फाइदा ही फाइदा है यह सुनकर त्रिशा और अम्मा दोनों बहुत खुश होते हैं और जोर से हसते हैं और अम्मा और त्रिशा वहां से चले गा validate है चलते चलते त्रिशा अपने कपड़ों को देखती है और उसे धुनला धुनला याद आता है कि जब वो बेहुश थी तो नीलं और उसकी मा ने त्रिशा के कपड़े बदले थे त्रिशा ने आज से पहले ऐसे कपड़े कभी नहीं पहने थे वे नदी में खुद की परचाई देखती है तो बस देखती ही रह जाती है क्या हुआ तुझे? कुछ नहीं अम्मा, मैं तो बस देख रही थी, इन कपड़ों में कितनी बुरी लग रही हूँ हाँ, सही कहा, भूलना मत हमारी पहचान लुटेरी की है और हमेशा वही रहेगी त्रिशा यह सुनकर जिंदगी में पहली बार उदास हुई थी लुटेरी, पर आखिर क्यों अम्मा? त्रिशा, क्या यही तेरी पहचान है? और क्या उम्मर भर में लुटेरी बन कर रहूंगी? और अम्मा और त्रिशा अपने कबीले पहुच चाते हैं, वहां किल्विक्ष गुफा के बाहर बैठा था त्रिशा ने किल्विक्ष को पहले कभी गुफा के बाहर नहीं देखा था उसने केवल अपने अम्मा को उससे बात करते हुए सुना था अम्मा ये पूढा कौन है? मुर्क ये महान बाबा है ऐसे नहीं बोलते इनके आगे हाँ जोड और अंदर जाकर कपड़े बदल ले और त्रिशा वहाँ से चली जाती है माफ करना बाबा इसने आपको पहचाना नहीं हाँ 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 कोई बात नहीं आजकल तो मैं भी खुद को नहीं पहचान पाता हूँ और पासपड़े पात्र में किलविक्ष अपनी शकल देखता है और देखकर दूर हट जाता है किलविक्ष के चहरे पर बालों का जंगल बना हुआ था और सिर के बाल पूरी तरहें उल्चे हुए थे आखों के नीचे काले गड़े उसे और अधिक दराबना बना रहे थे नागिन तूने मेरा ये क्या हाल कर दिया बाबा इतने सालों में आपने मुझे कभी नहीं बताया कि आखिर आपके साथ हुआ क्या था उसे तो मैं भी याद नहीं करना चाहता अम्मा उस रात ने पूरे काल चकर को उल्टा कर दिया था नीलम किल्विक्ष पर अत्यादी क्रोधित होती है और किल्विक्ष को शक्ती के गोले में कैद कर देती है अरे ये सब क्या हो रहा है अगर ऐसा ही रहा तो इपागल नागिन तो मुझे भी मार डालेगी किल्विक्ष दोनों हाथ जोड़कर अपने गुरू काल गुरू को याद करता है काल गुरू का अंत नर्किस नागिन की बेटी काव्या की हाथ हो गया था मगर किल्विक्ष अपने शक्तियों से उसे बात कर सकता था बाबा मेरी रक्षा करें, मुझे शक्ती दें, ताकि मैं इस नागिन का खेल खत्म कर, हम सब का बदला ले सकूँ तभी किल्विक्ष को अपने गुरू काल गुरू की बात याद आती है काल गुरू अपने गुफा में बैठा था, कि तभी उसका चेला किल्विक्ष वहाँ आ जाता है क्या हुआ बाबा, आप इतने परेशान क्यों है इस नागिन काव्या ने तो मेरी नीन उड़ा रखी है किल्विक्ष, मेरी सभी चाले एक एक करकर असफल होती जा रही है तो इस नागिन के सामने एक पल भी नहीं ठिक पाएगा सबसे पहले तो यहां से बाहर निकल मैंने काल चक्र में एक ऐसा महरा फसाया हुआ है तुझे यहां से दूर जाकर सही समय आने पर उस महरे पर ही अपनी चाल चलनी होगी और किलविक्ष अपनी सारी शक्तियों के साथ उस गोली से बाहर निकलता है और सब की नजर बचाकर वहां अपने जैसा एक मोब का पुतला रग देता है जिसमें प्राण भी डाल देता है नीलम की आखों के सामने कुसम पहाड़ी से गिर जाती है यह देख उसे किलविक्ष पर अत्यधिक क्रोध आता है और वो क्रोध में नागिन रूप में आकर किलविक्ष के पुतले के टुकड़े टुकड़े कर देती है किसी ने किलविक्ष को वहां से भागते हुए नहीं देखा था इसलिए सब को लगता है कि किल्विक्ष मारा जा चुका है और किल्विक्ष कुफा के पीछे छिप कर यह सब देखता रहता है तभी नीलम और उसका परिवार वहां से चले जाते हैं और किल्विक्ष भी जाने ही वाला था कि तभी किल्विक्ष के पीछे एक लड़की की परचाई आ जाती है जिसकी शक्ल नहीं दिखाई दे रही थी हिलना मत वरना जला कर राख कर दूँगी अब तू कौन है? ये जो नागिन का परिवार था ये सब कौन थे? किल्विक्ष उस लड़की को सब बता देता है मुझे समय रहते उन तक पहुँचना होगा वरना मैं काल चक्र में उलच कर रह जाओंगी किल्विक्ष कुछ बूलता उससे पहले ही वो लड़की किल्विक्ष की पीट छू देती है और चली जाती है मैं जानती हूँ दुष्ट तो उस काल गुरू का ही चेला है जैसे ही वो लड़की वहाँ से गायब होती है किल्विक्ष की पीट जलने लग जाती है किल्विक्ष अपना कुर्ता हटा कर अम्मा को पीट दिखाता है किल्विक्ष की पीट पूरी तरह जली हुई थी पर बाबा ये हुआ कैसे? ऐसा उस लड़की ने क्या किया था? मैं अधिक नहीं जान था पर वो इस दुनिया की नहीं थी उस लड़की ने समय में आत्रा की थी समय में पर मैं जल्दी ही सब का खेल खत्म कर दूंगा तुम त्रशा को हमारी चाल के लिए तैयार करो बस और अम्मा चली जाती है नाइशा तस्वीर के पीछे की चीज़ को देख न जाने किन ख्यालों में खोई हुई थी जो भी मेरी आगे बोलेगा मैं उसे कच्छा खाजाओंगी और मैं कभी शादी नहीं करूंगी जो गलती मेरी मा ने की थी वो मैं कभी नहीं करूंगी सिर्फ राज ही करूंगी नाइशा यह सब सोच रही थी कि तब ही घर की घंटी बचती है जरूर वो छिचुंदर ही होगा और आते ही श्रया श्रया के गुनगान गाने लग जाएगा हाँ भाई आ रही हों केट खोलने और नाइशा तस्वीर को वापिस उसी जंगे लगा कर चावी हाथ में लिए इतराते हुए दर्वाजे की और बढ़ती है नाइशा जैसे ही दर्वाजा खोलती है तो चौक जाती है सामने एक और नाइशा खड़ी थी हू बहू एक जैसी शकले दोनों नाइशा एक दूसरे को देखकर चौक कर बोलती है तुम? तुम कौन हो? मैं नाइशा तुम नाइशा हो तो फिर मैं कौन हू? नाइशा दर्वाजा खोलती है और देखती है कि सामने एक और नाइशा खड़ी है। दोनों नाइशा एक दूसरे से पूछती हैं कि तुम कौन हो। तब ही दूसरी नाइशा घर के अंदर आती है और घर की ऐसी हालत देखकर चौक जाती है। हे भगवान ये क्या हाल बना रखा है तुमने तुशार के घर का आखिर तुम हो कौन। नीलम ट्रिन का समय हो रहा है जल्दी तयार हो जाओ। कनिश्क नीलम की मा के पाउँ छूता है। अच्छा मा हम चलते हैं आप अपना ध्यान रखना। बेटा इतनी चल्दी क्या है अराम से चली जाती अभी विवेग भी घर पर नहीं है उससे मिलकर तो चले जाती। बेटा मुझे तुम सबकी पहुत चिंता सताती है यहां मैं अकेली बुढ़िया बस चिंता ही कर सकती हूँ। चिंता मत करो मा मैं जल्दी आपको और विवेग को वहीं बुला लूँगा अभी गाउं में लुटेरों का आतंक है एक बार वो गुत्ती सुलच जाए फिर मैं तुम्हें अपने पास ही बुला लूँगा। तभी नीलम समान लेकर सीडियां उतर ही रही थी कि अचानक उसके हाथ से समान छूट जाता है और नीचे गिर जाता है और नीलम भी लड़ खड़ा जाती है। पता नहीं कनिश्क मुझे बहुत तेज बेचैनी हो रही है तुम जल्दी मुझे घर ले चलो। लगती है कि तभी दूसरी नाइशा उसे पकड़ लेती है। रुको बताओ मुझे कौन हो तुम और यहां क्या करने आई हो। देखो तुम भी जानती हो कि असली नाइशा तुम मैं ही हूँ तो आखिर तुम हो कौन। दोनो नाइशा घर के अंदर लड़ रहे थी कि तभी घर के बाहर कनिश्क और नीलम आ जाती हैं और एक और से तुशार भी आ जाता है। तुशार नीलम और कनिश्क के पाउँ छुता है। अरे मा बाबा आप दोनो मुझे बता दिया होता तो मैं स्टेशन से आपको ले आ था। कोई नहीं बेटा हम खुद ही आ गए। तभी नीलम की नजर घर के दरवाजे पर पड़ती है। बेटा तु बाहर है तु घर में कौन है। अरे मा वो मेरी दोस्त नाइशा आई हुई है। अच्छा अच्छा नाइशा कनिश्क चलो तुम्हें नाइशा से मिलाती हूँ बहुत ही प्यारी बच्ची है। तभी तुशार नीलम को रोक लेता है। मा मा मेरी मा मैं तुम्हें अंदर ऐसे नहीं जाने दूँगा। हाँ भाई सम्हालो और अपने लाड लेको। अच्छा बता क्या बात है। मा इस जन्म दिन पर मैं तुमसे कुछ भी मांगो तो क्या तुम मुझे वो दोगी। हाँ मेरे लाल जो तु बोलेगा वो ही मिलेगा। और तुशार खुशी से नीलम को गोद में उठा कर नाशने लग जाता है। पहली वाली नाईशा दूसरी नाईशा को धंका मात कर कमरे में चली जाती है। और दूसरी नाईशा भी उसे पकड़ने के लिए पीछे-पीछे कमरे में जाती है। आखेरें दोनों ही नाईशा में से असली नाईशा कौन थी। नाईशा कमरे में जैसे ही उसे पकड़ने जाती है, वो दिवार में घुस जाती है और गायब हो जाती है। हाँ ये क्या अभी तो यही थी वो भेरूपी कहा चली गई और नाईशा के हाथ में उसका सिर्फ वो काला चमकीला बाल रहे गया था नाईशा कुछ करती उससे पहले ही तुशार नीलम और कनिश घर के अंदर आ जाती है और देखते हैं कि पूरा घर अस्त व्यस्त था चारों और सामान बिख्रा बड़ा था नाईशा ये सब तुमने क्या किया और तभी नीलम भाग कर अपने कमरे में जाती है और देखती है कि उसके कमरे में भी सामान फैला हुआ था वो घबराते हुए अलमारी खोलती है और जोर से चीकती है कनिश्क कनिश्क दौड़ता हुआ कमरे में जाता है क्या हुआ नीलम? तुम इतनी घबराई हुई क्यो हो? कनिश्क? वो वो चावी वो चावी यहां नहीं है क्या? पर आकिर वो जा कहां सकती है तुशार और नाईशा तुम दोनों कुछ तेर के लिए बाहर जाओ, मुझे कनिश्क से कोई ज़रूरी बात करनी है पर मा हुआ क्या है, आप ठीक तो हो न मैंने कहा ना बाहर जाओ, मतलब बाहर जाओ, जाओ यहां से नीलम बहुत गुस्से में थी, और तुशार और नाईशा दोनों घर के बाहर चले जाते है कनिश्क वो चाबी यहां से कायब है, अगर वो चीज किसी के हाथ लग गई तो सर्वनाश हो जाएगा, कनिश्क सर्वनाश पर आखे वो चाबी किस ने चुराए होगी? कनिश्क वो चीज एकदम सुरक्षित है, मैं उसे महसूस कर पा रही हूँ, जरूर उस चोड़ने चाबी तो चुराली, मगर वो चीज नहीं चुरा सका नीलम और कनिश्क खुश होते हैं, और एक दूसरे के गले लगते हैं नाईशा और तुशार बाहर खड़े थे माजी कितना गुसा हो गई थी ना तुशार, मैंने उन्हें इतने गुसे में कभी नहीं देखा बस करो ये नाटक नाईशा नाटक? कौन सा नाटक तुशार? मैं कुछ समझे नहीं यही नाठक, कि तुम्हें जैसे कुछ पता ही नहीं हो, यह सब तुमने ही किया था ना? नाइशा यह सुनकर चौक जाती है जब मैं बहार जा रहा था, ओस समय तुम घर जल्दी आई थी, और तुमने कहा था कि तुम बैग लेकर चली जाओगे, तो फिर तुम्हारे अलावा यह सब और कौन करेगा? नहीं, तुशार की सच नहीं है, मैं तु अभी आई हूँ अच्छा, तु अभी आई हो, रुको, अभी बताता हूँ तुम्हे तुशार नाईशा का हाथ पकड़कर खीचता हुआ, घर के अंदर ले जाता है तुशार छोड़ो, मुझे दर्थ हो रहा है तुशार ये क्या बत्तमीजी है, नाईशा का हाथ छोड़ो तुशार हाथ छोड़ देता है मा बाबा वो ये नाइशा ही है जिसने ये सब किया है मैं बहाद जाने से पहले इसे ही आँछोड़ कर गया था नाइशा बस तुशार की और एक टक देखी जा रही थी तो तुशार बस इतना ही विश्वास करते थे तुम अपनी दोस्त पर और मैं पागल तुमसे बेवजे प्यार कर बैठी थी तुम ये सब क्या कह रहे हो तुशार मा नाइशा ही है जिसने हमारे घर की हालत की है और आपका जो भी समान गायब हुआ है वो जरूर इसी न चुराया होगा आप इसकी तलाशी लो मा तुशार चुप हो जाओ बस अब कुछ नहीं बोलोगे तुम ठीकी तो बोला है तुशार अगर ये लड़की ही घर में थी तो इसके अलावा और कौन करेगा हा मा जी अंकल और तुशार दोनों ही ठीक है रही है आप मेरी तलाशी ले लीजिए मैं जानती हूँ सच क्या है तो डरना कैसा और नीलम नाईशा की तलाशी लेती है मगर उसके पास से कुछ नहीं निकलता तभी तुशार बोल पड़ता है मा एक मिनट इसके बैग की तो तलाशी लेजिए ज़रूर इसने उसी में छुपाई होगी वो चीज और तुशार नाईशा का बैग ले आता है और उसे खाली कर देता है तभी उसमें से कुछ गिरने की आवाज आती है और यहे दीक सब चौक जाते है नाईशा के बैग से नीलम की वही चावी निकलती है यहे दीक नाईशा भी चौक जाती है और तुशार उस चावी को नीलम को देता है कनिश के है दीक कुछ बोलता है कि उससे पहले ही नीलम कनिश का हाथ पकड़ लेती है और उसे चुप कर देती है मा ये चावी कुछ अलगसी नहीं है यही चुराई है ना इसने नहीं मा जी ऐसा नहीं है नहीं तुशार बेटा ये तो कोई पुरानी चावी है ये मेरी नहीं है इसे वापस नाईशा के बैग में रख दो और तुशार ऐसा ही करता है मगर उसे अभी भी नाईशा पर विश्वास नहीं था मैंने तुम्हें अपना इतना अच्छा दोस्त माना और तुमने मुझे धोका दिया है नाईशा मा चाहे माने या ना माने पर मुझे तुम पे बिल्कुल की रिशास नहीं है और मुझे अब तुमसे कभी बात भी नहीं करनी है और तुशार गुस्से में बाहर चला जाता है नाईशा बिटिया तुशार की ओर से मैं तुमसे माफी मांगती हूँ मैं जानती हूँ तुमने कुछ भी नहीं किया नहीं माजी ये हब क्या कह रही है कोई बात नहीं अब मेरा यहां से चले जाना ही भेतर है और नाईशा बैग उठा कर वहां से जाने लगी तभी नीलम उसे हाथ पकड़ कर रोकती है कहां जाओगी उस जंगल के कैम्प में अगर मेरी कोई बेटी होती तो मैं उसे कभी अकेला नहीं छोड़ती तुम यहीं रहो जब तक तुम्हारा मन करे और फिर तुम मेरी खाना बनाने में भी तो मदद करोगी नाईशा नीलम को रोते हुए गले लगा लेती है और नाईशा का आसो नीलम को सबर्ष करते हुए जमीन से होता हुआ उस कमरे की छट से टपकता है और कमरे में सो रही लड़की के मूँ से निकलता है मा नाईशा बेटा तुम्हें गले लगा कर एक अलग सा सुकून मिला है जैसे कोई बर्सू पुराना तार फिर से चुड़ गया हो और नाईशा और नीलम अपने अपने कमरे में चले जाती है ये तुमने क्या किया नीलम? चोर को इगह में रुखने को कह दिया? हम सबने देखा कि वो चाबिश लड़की के बैक से निकली है ओफो चिल कनिश टार्लिंग तुम भी अपने बेटी की तरहें गुसा करने लग गये हो अच्छा बताओ, लास्ट टाइम तुमने मुझे प्यार कप किया था? और नीलम कनिश के कंधे पर हाथ रखती है नीलम मजाग नहीं, आकर तुम्हारी दिमाग में चल क्या रहा है, बताओ तो कनिश्क तुम्हारी नजरी धोका खा सकती है, पर मेरी नहीं वो चाबि जो नाईश के बैक से गिरी थी, वो नकली चाबि थी मतलब जिसने भी चाबि चुराई थी, वो नाईशा को फसाना चा रहा है इसलिए नाईशा बेकसूर है मेरे स्मार्ठी और दोनों गले लगते हैं ये सब क्या चल रहा है मेरे परिवार के साथ, मुझे जल्दी ही पता लगाना होगा चाबि चुराकर दूसरी नाईशा दूर खड़ी होकर नीलम की घर में हुए सब तमाशे को देख रही थी तो आखिर इन दोनों लवबट्स, नाईशा और तुशार में जगरा हो ही गया और उस नागिन की भी नीन धराम हो ही गई और वो चाबि को हाथ में लेकर जोर से हसती है और पीछे पलटती है जैसे ही वो वाले नाईशा पीछे मुड़ती है वह अपने असली रूप में आ जाती है वह लड़की और कोई नहीं बलकि श्रया ही थी नाईशा रानी तू सोच भी नहीं पाईगी कि तेरे साथ आखिर ये हुआ क्या कागराज दूर पीर पर बैठा ये सब देख रहा था कागराज तरुन को संदेश भीजता है मालिक आपका अंदेशा सही था शिया कासल मकसद कोछ और ही है आज वो नागिन के घर में भेश बदल कर गई थी और अभी उसके हाथ में एक आजीव सी चावी है जिसने देख कर वो बहुत खोश हो रही है शाबाश तुम ऐसे ही उस पर नज़र रखते रहना और मुझे सब बताते रहना बिचारी नाइशा सोच रही होगी कि वो नकली नाइशा आकर थी कौन श्रेया नाइशा के घर से बाहर निकलने का इंतजार कर रही थी जैसी ही नाइशा आएगी मैं उसे बहाने से चुकर उसके जैसा रूप ले लोगी ताकि मैं जो भी करूँ उसका इलजाम नाईशा पर ही लगे नाईशा बाहर आकर जैसे ही मुड़ती है श्रेया उसे पीछे से धपा करती है श्रेया तू है क्या? तूने तो मेरी जान ही निकाल दी थी तू कहा जा रही है तयार होकर अरे मैं तो कैंप साइड जा रही थी तुझ से और दोस्तों से मिलने अच्छा तुछल मैं भी तेरे साथ चलती हूँ हाँ, दोनों साथ ही चलते हैं अरे एक काम कर तूचल मैं दो मिनिट में तुशार से मिलकर आती हूँ और नाईशा वहां से चली जाती है फिर श्रेया नाईशा का रूप लेकर दुशार के घर में खुश जाती है सब एक्तम प्लान के हिसाब से चल ही रहा था पर पता नहीं वो नाईशा की बच्ची कैम से इतनी जल्दी कैसे वापस आ गई और उसी समय वो नाक नागिन भी बहार आ गए थे इसलिए मुझे वहां से उस चीज को हासल किये बिना ही भागना पड़ा मगर भागने से पहले मैंने नाईशा के बैग में चादू से एक नकली चाबी डाल दी थी और देखो कितना तमाशा हो गया उसकी वज़े से आज तो बहुत मसे आए और श्रेया वहां से चली जाती है तरिशा कबीले में जाकर अपने तम्बू में चुप चाब बैठी थी ये कैसी अजीब सी बेचैनी है मुझे तो अम्मा के पास आकर और अपने घर वापस लोट कर खुश होना चाहिए था मगर ये मुझे ऐसा क्यों महसूस हो रहा है जैसे मैं पीछे को छोड़ाई हूँ और तभी तरिशा की सहीलिया उसके तम्बू में आ जाती है माफ करना हम तो तरिशा से मिलने आए हैं आपने उससे दीखा है क्या क्या बात है तुम सब अंधी हो गई हो या शराप पीकर आई हो मैं क्या तुम्हें नजर नहीं आ रही हो तरिशा ये तू है क्या और ये तुने कैसे कपड़े पहन रखे है कैसे पहन रखे है तरिशा तू तो किसी राजकुमारी से कम नहीं लग रही हम सब एक बार देखने पर तो तुझे पहचान ही नहीं पाई आज पहली बार एक सुन्दर से लड़की लग रही है बस करो तुम सब ये बख्वास तफे एक सहीली पास रखा आइना तुझे सामने कर देती है ले देख तुख़ी देख ले क्या आज से पहले तो इतनी सुन्दर लगी है अरे इन कपड़ों में तो तो इतनी प्यारी लग रही है कि कोई राजकुमार भी तुझे देख ले तो तेरा दीवाना हो जाए क्या हमेशा लुटेरों के कपड़े में ही घूमती है तुझे ऐसे कपड़े भी पहनने चाहिए कि तभी अम्मा टेंट में आती है और तुशा की सहेलियों को बाहर भेज देती है तुशा मुझे तुमसे कोई ज़रूरी बात करनी है अराम करनी के बाद मेरे पास आ जाना ठीक है अम्मा अम्मा बाहर जाने लगती है कि तभी रुक कर और तुमने अभी तक ये कपड़े नहीं बदले ये अजीब रंगों से भरे कपड़े तुम्हारी पहचान नहीं है काले कपड़े तुम्हारी पहचान है चलो जल्दी से कपड़े बदल लो और हाँ इन्हें जला देना और अम्मा बाहर चली जाती है त्रशा आइने के सामने खड़ी होकर खुद को निहारने लगती है मेरी दोस्त सही कह रही थी इन कपड़ों में तुम्हें बहुत ही खुबसुरत लग रही हो इतनी सुंदर कि मुझे कोई भी राजकुमार प्यार कर लेगा पर वो दिखता कैसा होगा और त्रशा खुद को देखती हुए सपनों में खो जाती है त्रशा एक फूलों के बगीचे में सुंदर कपड़ों में नृत्य कर रही थी कि तभी उसे एक लड़की की आवाज आती है आप, आप तो बहुत खुबसुरत हैं क्या आप मेरे साथ नर्टे करेंगी सुंदरी त्रशा की नजरी चुकी हुई थी क्यों नहीं? और त्रशा अपना हाथ दे देती है और लड़का उसे चूम लेता है फिर त्रशा अपनी नजर उपर उठाती है और लड़की को देखती है तो चौक कर उसे धक्का मारती है तुम? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सामने तरुन था तरुन त्रशा की दोनों हाथ पकड़ लेता है और दोनों एक दुसरे की आँखों में देखते हुए इन रित्य करते हैं कि तभी त्रशा के पाउ में एक काटा चुप जाता है और त्रशा अपने सपने से पहारा जाती है ये? ये सब क्या था? और वो चुचुंदर मेरे सपने में क्या कर रहा था? ये सब क्या हो रहा है मुझे मुझे इन सब फालतु बातों के बारे में सोचने की बजाए अम्मा और मेरे मकसद के बारे में सोचना होगा और त्रशा कपड़े बदल लेती है मगर उस ट्रेस को जलाती नहीं बल्कि पेटी में संभाल कर बंद कर देती है और अम्मा के पास जाती है उन रंगों से भरे कपड़ों को जला दिया न तुने त्रशा हाँ अम्मा जला दिया आज मैंने सिंद्गी में पहली बार अम्मा से छुट बोला है आखिर ये सब मुझे क्या हो रहा है नाईशा अपने कमरे में सो रही थी कि तभी उसे याद आता है अरे आज उस लड़की से लड़ते हुए उसके बाल मेरे हाथ में आ गए थे मैं पहले वाले बाल उससे मैच करके देखती हूँ और नाईशा देखती है कि वो दोनों बाल एक ही इनसान के थे इसका मतलब जो कोई भी है अपना मकसद मीरी आर में छिपकर पूरा कर रहा है मगर मैं इसका पता लगा कर रहूंगी और तभी तुशार घर में आ जाता है नाईशा तुशार के पास जाकर उससे बात करने की कोशिश करती है मगर तुशार उससे बात नहीं करता मा ये नाइशा अभी भी यहां क्या कर रही है मैंने इसे यहां रहने दिया है तुझे क्या दिक्कत है वैसे भी मुझे विश्वास है इस बच्ची ने कुछ गलत नहीं किया मा तुम और तुम्हारी यह मम था अच्चा छोड़ो मेरे पास तुम्हारी लेक सर्प्राइज है और वहाँ कनिश्क भी आ जाता है क्यों भई अकेले मा बेटे में खिचडी पक रही है कोई हमें भी दिखा दे सर्प्राइज ऐसे नहीं बाबा पहले मैं उसके लिए पूरी त्यारी करूंगा उसके बाद आप लोगों को सर्प्राइज दिखाऊंगा अच्छा बेटा मुझे और तेरे बाबा को भी तुझसे एक जरूरी बात करनी थी बाकी बाते मा आप कली करेंगे मुझे अभी सोना है एकदम अपनी मा पर ही गया है ये नखडे वाला और सब सोने चले जाते हैं नाईशा को उस रात नीन नहीं आ रही थी नाईशा बिस्तर पर करवटे लेते हुए एक संदीश भेजती है क्या तुम मुझे सुन पा रही हो मैं चानती हो तुम मुझे सुन सकती हो आज मुझे तुम्हारी बहुत जरूरत महसूस हो रही है मैं तो यहां तुम्हारे परिवार को ढूनने आई थी और कहां तुशार के प्यार के चक्कर में फज गई मुझे माफ करना दोस्ट, मुझे माफ करना उधर कमरे में पिस्तर पर लेटी उस लड़की के शरीर में हलचल होने लगती है और नाईशा अपने कमरे से निकल कर तुशार के कमरे में जाती है दरवाजे पर खटखट मा सोने दोना मुझे, अभी मुझे बात नहीं करनी है तुशार, ये मैं हूँ, नाईशा तुम? तुम यहां क्या करने आई हो? मुझे धोके बाजों से बात नहीं करनी और नाईशा तुशार के बगल में जाकर बैठ जाती है तुशार, मेरी आखों में दीखो क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो सब मैंनी किया है? यहां सिर्फ तुम ही थी और कौन करेगा फिर? उस दिन भी रसोई में सिर्फ तुम ही थी तो फिर खाने में जहर कहां से आया? जब से तुम यहां आई हो सब चीज गड़बड हो रही है मुझे खुद नहीं पता तुशार यह सब क्या हो रहा है पर मैं तुम्हें और तुम्हारे परिवार को कभी भी नुकसान पहुचाने के बारे में सोच भी नहीं सकती हूँ क्योंकि मैं तुमसे तुमसे क्या? क्योंकि मैं तुम्हें सचा दोस्त मानती हूँ और तुशार के हाथ पर नाईशा का आसू गिरता है और तुशार नाइशा को गले लगा लेता है मुझे माफ कर दो नाइशा, मैं तुम पर विश्वास करता हूँ पूरा विश्वास करता हूँ वो सब मैंने गुस्से में बोल दिया था तुशार के गले लगने से नाइशा को और रोना आ जाता है I love you, I love you so much नाइशा ये सुनते ही शक हो जाती है और बहुत खुश होती है और तुशार से अलग होकर उसका चहरा देखती है और उसे अपने हाथ से सहलाते हुए नाइशा इसके बदले में हाँ बोलने ही वाली थी कि तब ही I love you so much शिया क्यों ये लाइश सही बोली क्या मैंने नाइशा कोई गलती तो नहीं की न नाइशा का दिल फिर से तूट गया हाँ, एकदम पोफिक्ट दिल तक लगने वाली थी तुशार कल मैं शिया को जाकर प्रपोस करूँगा और मा बाबा से मिलवा भी धूँगा हाँ, और एक गुलाब का फोल भी ले जाना अच्छा लगेगा दिल पर पत्थर रखते हुए बोलती है नाइशा मुस्कुरा कर अपने कमरे में चली जाती है और खिड़की के पास खड़ी होकर आसमान में देखती है उसे वो सब पल याद आते हैं जो उसने तुशार के साथ बिताए थे बस मैं अब अपने मकसद में थोड़ी सी ही दूर हूँ फिर तू और मैं राज करेंगे मेरी मा और श्रिया के सामने उसकी मा की तस्वेर टंगी होती है जिसमें सर्पकन्या की फोटो थी श्रिया सर्पकन्या की ही बेटी थी जो सालों बाद यहां अपने मा का बदला लेने आई थी उस नाग नागिन ने तेरे साथ जो किया मैं उसका बदला लेकर रहूंगी और तुझे नरक से निकाल कर तेरे लिए जन्नत बनाऊंगी मा तेरा हर बदला पूरा करूंगी हाँ जब कनिश्का सर्पकन्या को हरा रही थी और नीलम और कनिश्क ने मिलकर सर्पकन्या को नरक में फैक दिया था तब श्रिया वहीं पेड़ की पीछे छिपकर सब देख रही थी नहीं मा सालों तक तुमने मुझे खुझ से दूर रखा और आज जब मैं तुमसे मिलने आई तो तुम मुझे चोड़ कर चली गई तब से मुझ में बदले की आख जल रही है मा श्रया दूर खड़ी होकर मुस्कुरा रही थी ये कहानी तब शुरू होई थी मा मैंने आज उन लोगों को देखा था बहुत खुश थे मा वो लोग मगर अब वो ज्यादा दिन तक खुश नहीं रह सकेंगे तब ही तरुन भी वहां आ जाता है कौन हो तुम और इतनी परेशान क्यों हो श्रया तरुन को सारी बात बता देती है मैं भी किसी अपने को खोने के गम में हूँ श्रया इसका मतलब है तुम्हारा और मेरा एक ही मकसद है इस नाग-नागिन की मौत अगर हमें इनको खत्म करना है तो पहले इनके करीब जाना होगा और श्रया सही समय का इंतिजार करती है और जंगल में लगे कैंप में जाकर नाइशा से दोस्ती कर लेती है सब मेरा ही प्लान था नाइशा तो ये भी नहीं जानती कि उस दिन जंगल में वो खायल गिलहरी भी मैंने ही जादू से वहां रखी थी ताकि वो तुशार से मिले और उसके बाद मैं मेरा इंतजार खत्म हुआ, अब मैं जल्दी ही नागिन के पूरे परिवार को निगल जाओंगी अगली दिन तुशार श्रिया के पास जाता है श्रिया, मुझे तुम्हें कुछ बताना है हाँ तुशार डालिंग, कहो न, तुम क्या कहना चाते हो और तुशार श्रिया को फूल देते हुए उसके गालों को चुम लेता है ओ माई पूर बेबी, लव यू टू श्रिया तुशार को गले लगाती है इतना क्यों डर रहे थे, अब मैं आ गई हुँ न, तुम्हारा सारा डर भगाने के लिए और श्रिया और तुशार नीलम की घर पहुचती है तुशार श्रिया को घर की बाहर ही खड़ा कर अकेला अंदर जाता है और देखता है, वहाँ नाईशा, नीलम और कनिश्क तीनों ही बैठे थे अरे तुशार बेटा, तु आ गया, आजा, बैठ जा, तुझसे एक बात कहनी थी मा मुझे भी आप दोनों को कुछ बताना है मैं जानती हो तुशार, तुम, तुम्हारी और श्रिया के बारे में ही बात करने आए हो और अपसे तुम हमेशा के लिए श्रिया के हो जाओगे मैं भी कितनी पागल थी, जो ना जाने मन में कैसे-कैसे ख्वाफ पाल बैठी थी रुको मा बाबा, मुझे आपको किसी से मिलवाना है श्रिया, अंदर आओ न और श्रिया इतराती हुई अंदर आ जाती है अरे श्रिया, तुम हो क्या? मुझे लगा पता नहीं किस हूर की परी को ले आया है मेरा बेटा जो इतना उचल रहा है श्रिया को नीलम पर बहुत गुसा आता है पर वो कुछ नहीं बोलती बस कुछ तीर और मैं अपनी आखों से मेरी तुशार को किसी और का होते देखने के बाद यहां से हमेशा हमेशा के लिए चली जाओंगी और फिर मेरी जिंदगी का एक ही मकसद होगा तुम्हारी जिंदगी लोटाना मेरी प्यारी दोस्त मा ऐसा मत बोलो प्लीज और मेरी बात तु सुनो हाँ हाँ सुनोंगी तेरी भी पहले मेरी बात सुन हमने तेरे अठारवे जनम दिन के लिए कुछ सोचा है यह सुन कर तुशार एक्साइटेड हो जाता है अरे वा मा मैंने भी तो को सोचा है तेरे बाबा और मैंने फैसला किया है कि हम अठारवे जनम दिन पर तेरी शादी करवा देंगे पर अभी तू छोटा है तो पूर्ण विदिवत विवा तेरे 21 जनम दिन पर करवा देंगे मा, I love you आपने तो मेरे दिल की बात कह दी और जिससे हम तेरी शादी करवाएंगे वो लड़की होगी नीलम रुख जाती है तुशार श्रेया की और देख कर खुश होता है नाईशा का चहरा दुख से उदास था वो लड़की और कोई नहीं बलकि नाईशा होगी क्या, मा नाईशा? हाँ बेटा, नाईशा से अच्छी लड़की इस घर के लिए और तेरे लिए कोई हो ही नहीं सकती ऐसा मुझे और नीलम दोनों को लगता है नाईशा ये सुनते ही चौक गई और श्रेया भी बहुत गुसा होती है मगर मा मैं तो श्रेया तुशार कुछ बोलता उससे पहले ही नीलम तुशार के मुव में लड़ू डाल देती है हाँ हाँ मुझे पता है कि श्रेया तेरी बहुत अच्छी दोस्त है और तू श्रेया को शादी तक हमारे साथ रखना चाता है तुम सब पागल हो चुके हो पागल श्रेया ये क्या तरीका है बड़ो से बात करने का इक्सक्यूज मी आप लोग लड़िये मत अब मुझे चलना चाहिए शायद मैं ही यहां गलत आ गई नाइशा बीटा रुक जाओ ये कंगन मुझे मेरी मा नहीं दिये थे आज से ये तुम्हारे हुए मैंने और कनिश्क ने तुम्हे हमारी बहु के रूप में स्वेकार लिया और अपने कंगन नाइशा को पहनाती है पर तुशार ने तो मुझे नहीं स्वेकारा मा जी श्रेया लो तुम भे मिठाई खाओ और सब को खिलाओ पर श्रेया लड़ो गिरा देती है और तुशार श्रेया का हाथ पकर कर साइड में ले जाता है श्रेया ये क्या बत्तमीजी है? अच्छा मैं कर रही हूँ बत्तमीजी तो फिर तुम्हारी ये पागल मा क्या कर रही है? श्रेया अपने हद में रहो मेरी मा के लिए कुछ मत कहो मैं जानता हूँ तुम परिशान हो अभी और तुमने कुछ भी नहीं बोला जब तुम्हारे मा ने तुम्हारे इस बहन जी से शादी करने की बात कही श्रिया अचानक से हुआ ये सब और मा बहुत खोश थी तुम मैं कुछ नहीं बोल पाया मगर तुम चिंता मत करो तुम अपसे यहीं रहोगी और मैं जल्द ही मा को सब बता दूँगा और श्रिया मान जाती है और वहीं रहने लगती है हे शिफशंभू ये कैसी लीला रची है आपने जहां तुशार के अपने पास होने की एक भी उमीद नहीं थी वहां आपने मुझे पूरा तुशार ही दे दिया आखेर आप क्या चाहते हैं शिपजी निल्म ये क्या क्या तुमने मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आया नाइशा की शादी तुशार से जबकि तुशार तो नाइशा को पसंद भी उसे यां रुखने के लिए क्यों काहा? दुश्मन जितना खुद के करीब रही वही अच्छा होता है कनिश्क. अगर जो मैं सोच रही हूँ वो सच है, तो श्रिया का यहां रहना बहुत जरूरी है. क्या सोच रही हो तुम? आखिर बात क्या है? पताओंगी पर अभी नहीं. पहले मुझे नाईशा से जाकर बात करनी होगी. वो बिचारी अचानक से हुए इस तमाशे की वजह से परिशान होगी. तभी कमरे में तुशार आता है. माँ आपने नाईशा से मेरी शादी तैकर दी और एक बार भी नहीं पूचा मुझसे. तो तु क्या इतना बड़ा हो गया है कि मुझे कुछ करने से पहले तुझसे पूचना होगा? माँ आपने अपना फैसर सुना दिया है. अब आप मेरा फैसर सुनिये. मुझे नाईशा से नहीं बल्कि किसी और से शादी करनी है. तभी नीलम चक्कर आने का नाटक करती है. गनेश्क, लगता है मेरी तबियत बिगड रही है. इस गर में किसी को मेरी नहीं पड़ी. सब अपनी मनमानी करते हैं. ऐसा मत बोलो मा. तुम अभी आराम करो. और तुशार वहाँ से चला जाता है. और कुछ देर बाद नीलम नाईशा की कमरे में जाती है. नाईशा खिड़की के पास खड़े होकर रो रही थी. नाईशा बीटी, मुझे तुम से बात करनी है. हाँ माजी, आईए, बैठी ना. मैं जानती हूँ, मैंने आज जो कुछ किया, उससे तुम काफी परिशान होंगी. नाईशा वो कंगन नीलम को लटाती है. माजी, आप मेरे बारे में कुछ भी नहीं जानती, आप यू मत कीजिए. नहीं बेटा, ये कंगन तुम ही रखो, अभी मैं बस इतना जानती हूँ, मेरे बेटे के ऊपर एक बहुत बड़ा खत्रा मंटरा रहा है, और उससे तुशार को बचाने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए. माजी, आप कुछ बोलें, उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ. माजी, तुशार मुझे से प्यार नहीं करता, बलकि श्रया से करता है, और पलट की देखती है, तो वहाँ नीलम नहीं तुशार खड़ा होता है. माजी, अभी तो यहाँ माजी खड़ी थी, वो कहां गई? माजी अभी बाहर चली गई, और तुम माँ से क्या क्या रही थी? तुशार, मैं माँ को सब सच बता रही थी, ताकि तुम और श्रया एक हो जाओ. भूल कर भी ऐसा ना करना, इसे माँ की तबियत बिगड़ सकती है, हमें इसके लिए ही कोई और रास्ता ढूणना होगा. और तुशार वहाँ से चला जाता है, नाईशा मन ही मन खुश तो बहुत थी, मगर वो जानती थी कि तुशार नाईशा से प्यार नहीं करता था. ये शेया तो अपने ही बिचाय जाल में उलज गई है. बहुत अच्छी बात है कागराज, इस जहरिल नागिन पर हमें विश्वास नहीं करना चाहिए, जब तक इसके असली मकसद का पता ना लग जाए, तब तक इसका उलज़ा रहना ही बहतर है हमारे लिए. बाबा, मुझे लगता है कि धीरे धीरे त्रशा को उसका सच पता चल रहा है, और अब तो उसकी शक्तियां भी आ जाएंगी, अगर ऐसा हुआ और उसने मुझसे पूछा तो मैं क्या जवाब दूँगी? तुम फिक्र मत करो, त्रशा को मेरे पास लियाओ, मैं उसे नकली पूजा के बहाने से कह दूँगा कि मैंने उसे को शक्तियां दी हैं, और इससे उसे खुद के सच के बारे में कभी पता नहीं लगेगा, हाँ. और अम्मा ऐसा ही करती है, और किल्विक्ष त्रशा में जूटे मंद्र फूखने का नाटक करता है. अम्मा, ये सब, ये सब क्या है? त्रशा बिटिया, हमारी लड़ाई कुछ बड़े मायावी लोगों से है, उसके लिए बाबा ने तुझ में कुछ खास शक्तियां डाली है. केसी शक्तियां, अम्मा? ये समय आने पर तुम्हें अपने आप पता लगता रहेगा, त्रशा. और त्रशा खुश होकर वहां से चली जाती है, अम्मा और किलविक्ष सोर से हसते हैं. वाह बाबा वाह, क्या चाल चली है, अब त्रशा को कभी नहीं पता चलेगा कि वह आखिर कौन है. श्रेया गुस्से से अपने कमरे के चकर लगा रही थी, तभी तुशार आकर श्रेया का हाथ पकड़ता है. माई डार्लिंग. तुशार यहां से चले जाओ. ओफो, अभी भी नाराज हो. चिंता मत करो श्रेया, मैं सिर्फ तुमसे ही शादी करूँगा. चिंता नहीं, मेरा तो खून खौल रहा है. इतने पापड बेलने के बाद भी, अगर मुझे वो चीज़ हाथ नहीं लगेगी, तो… यह तुम क्या बोल लही हो? कौन से चीज़? और कौन से पापड? इतना गुस्सा, तुम में श्रेया यह सब क्या है? श्रेया को तुरंट ध्यान आता है. अरे ऐसे तो खेल खराब हो जाएगा, मुझे खुद पर काबू रखना होगा. ओ माई बेबी, मेरा मतलब है मैंने तुम्हें इतना रिज़ाया, इतना तड़पी तुम्हारे लिए और देखो, अब ये सब हो गया. तुशार श्रेया को गले लगा लेता है और सोने चला जाता है. मुझे अब इंतजार नहीं करना चाहिए, मुझे जल्दी से उस चीज़ को हासल करना होगा. और श्रेया सबके सोने के बाद उस चावी को लेकर हॉल में लगी तस्वीर के पास जाती है और उसमें चावी लगाती है. तबी पीछे से आवाज आती है. श्रेया तुम यहां इतनी रात को क्या कर रही हो? श्रिया पीछे मुड़कर देखती है और उसके हाथ से चाबी किर जाती है श्रिया के पीछे से एक आवाज आती है जिसे सुनकर श्रिया घबरा कर चाबी किरा देती है श्रिया मुड़कर देखती है तो पीछे नाइशा खड़ी थी तुम हो क्या? क्यों मीरे होने से क्या हो गया और मुझे ये बताओ तुम इतनी रात को यहां क्या कर रही हो मैं यहां कुछ भी तो नहीं मैं तो बस पानी पीने आई थी अगर इसे मुझ पर शक हो गया तो ये उस नाकिन को सब बता देगी और फिर तो सब गरबर हो जाएगा वैसे तुम भी तो इतनी रात को यहां हो, क्यों? वो मुझे अजीब सी बेचैनी हो रही थी, इसलिए बेचैनी, किसी और के प्यार पर कबजा करके बैठ गई हो बेचैनी नहीं तो और क्या होगी तुम्हें नहीं श्रिया, ऐसी बात नहीं है तुम्हें पुरा लगा है, मैं जानती हूँ उसके लिए I'm sorry मेरी दोस्त पर श्रिया बिना कुछ बोले ही वहां से चली जाती है उन दोनों की आवास से तुशार की नींद खुल जाती है और वह ये सब देख लेता है नाईशा तुम सच में बहुत अच्छी हो श्रिया तुम्हें कुछ भी बोल देती है मगर तुम उसे हमेशा एक अच्छे दोस्त की तरह ही मानती हो और नाईशा बहर आस्मान के नीचे जाकर बैठ जाती है तब ये तुशार भी वहां आ जाता है अरे तुशार तुम सोई नहीं? तुम भी तो नहीं सोई हो नाईशा पता है तुशार वो आस्मान में सबसे चमकीला तारा है ना वो मेरी मा है जब मैं छोटी सी थी वो तब से वहां आस्मान में ही रह रही है ना ही मेरे पास आती है और ना ही मुझे वहां बुलाती है नाईशा रोना बंद करो, मेरी मा है ना, तुमने अपनी मा ही समझो और तुशार नाईशा को गले लगा लेता है, श्रेया अपने कमरे से ये सब देख रही थी हाँ, ये लवबर्द्स और इनकी बेव कोफिया, चिंता मत कर नाईशा, मुझे तेरे तुशार में कोई इंट्रेस्ट नहीं है, मैं तुशार के साथ तुझे भी मार दोंगी मगर वो चाबी, वो चाबी तो मुझसे गिर गई है, इससे पहले कि वो किसी और को मिले, मुझे फिर से उसे ढूनना होगा नीलम भी कमरे में बैठी हुई, तुशार और नाईशा को देख रही थी कनिश्क, कनिश्क उठो ना सोने दोना नीलम, तुम तो नीन में भी तंकरती हो ओखो कनिश्क, मस्ती नहीं, उठो ना, जल्दी ये देखो कनिश्क उठकर नाईशा और तुशार को देखता है इन्हें देखकर मुझे हम दोनों की याद आती है हाँ नीलम कनिश्क अब हमारा बच्चा बड़ा हो गया है और जल्दी ही उसे ये सच भी पता लग जाएगा कि वो भी एक नाग है चंता मत करो कनिश्क, सब ठीक होगा श्या ये सब छिपकर सुन लेती है तो मुझे इस नागिन के खिलाफ एक कमजोर कड़ी मिल गई वक्त आने पर मैं इसके बेटे को ही हत्यार बना लूँगी आगली सुभा घर की घंटी बचती है नीलम दर्वाजा खोलती है तो सामने एक व्रिद आत्मी खड़ा होता है जो और कोई नहीं बलकि तरुन ही बूड़े के भेश में आया था हाँ बाबा बिटा वो जरा श्या को बुला दोगी आप कौन? वो आप श्या से ही पूछ लेना और नीलम श्या को बुला देती है श्या तरुन को देख कर चौँक जाती है कौन है बिटा ये? आंटी ये मेरे काका हैं बाकी लोग भी वहाँ आ जाती है सबसे अच्छी बात तो ये है कि श्या का अपने एक बुड़े काका से रिष्टा तो है वरना बिटा मुझे तो लगा था कि तुम सिर्फ आड़े टेड़े कपड़ों और अंग्रीजी के अलावा किसी को नहीं मानती हो सब हस्ती है मा बस भी करो ठिती टांग खेचोगी बेचा रेगी और श्या तरुन को अपने कमरे में ले जाती है तुम यहां तुम यहां क्या करने आए हो तो और क्या करूँ लगता है तुम प्यार में पागल होकर ये भी भूल गई हो ये बदले का मकसद अकेला तुम्हारा नहीं मेरा भी है तुमने तो मुझे एक भी संदेश नहीं बेजा वो मैं यहां आकर ऐसी फसी थी कि क्या ही बताऊ और श्या तरुन को सारी बात बताती है जिसे सुनकर तरुन को बहुत तीज हसी आती है वाह तुमने तो अच्छी प्रोग्रेस करी है यहां बनने आई थी बहू और उसी बहू की सहीली बनकर रहे गई हसलो हसलो तुम भी जैसे ही वो चाबी मेरे हाथ लगेगी इन सब का खेल खत्म कर दूँगी तब हसूँगी केवल मैं चाबी कौन सी चाबी कोई चाबी नहीं मैं तो कह रही थी कि सारे खेल की एक ही चाबी है मेरे पास और वो है तुशार श्रया बात पलटकर बहार चली जाती है कागराज एकदम सही कह रहा था ये नागिन जरू कुछ बड़ा सोच रही है मुझे पता लगाना होगा अम्मा त्रशा के पास जाती है त्रशा मेरी बात ध्यान से सुन आगे तुझे बहुत से ऐसे मकसद है जो अकेली ही पूरे करने होगे तो क्या तू इसके लिए तयार है हाँ अम्मा मैं पूरी तरह तयार हूँ बस एक चीज पूशना चाहती हूँ हाँ पूछो अम्मा आपने बच्पन से ही मुझे लुटेरी बनने का प्रशिक्षन दिया मुझे हमेशा यही सिखाया कि काव लोटना है मंदिर लोटना है यही मेरा मकसद है तो अब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि वो सब एक चूट था बिटिया जो तुम सोच रही हो वो एक तम सही है पर मैंने तुम्हें बच्पन से लेकर आज तक जितना सिखाया है यह मकसद बस उसी की बड़ी परिक्षा है जिसमें तुम्हें पास होना ज़रूरी है चिंता मत करो मा जिस लोहे को आपने आज में तपाया था वो अब तेज हतियार बन चुका है और मैं आपका हर मकसद पूरा करूँगी और अम्मा तृशा को योचना बताती है ठीक है मा मैं अभी वहाँ जाती हूँ और जैसा जैसा आपने कहा है ठीक वैसा ही करूँगी घर में सफाई के दौरान किसी को वो चावी हाथ लग जाती है और वो उठा कर अपने पास रख लेता है और श्रेया सबकी नजरों से बच कर चावी ढूणने की कोशिश करती है कहाँ चली गई वो चावी मुझे नजर क्यों नहीं आ रही तभी पीछे से तुशार आ जाता है इसे ढूण रही हो ये तो मेरे पास है और श्रेया मुढ कर देखती है तुशार उसे गुलाब का फूल देते हुई मुझकुराता है इसे ही डूण रही हो ना एतनी देर से आ गया गधा अब इससे प्यार का नाटक शुरू करो ओ येस येस माई बेबी थांक ये सो मच ये क्या तरीका है घर में रहने का तुशार से थोड़ा धूर रहो अब इस पर नाईशा का हक है हाँ ओ प्लीज ओल लेडी एक्स्क्यूज मी मुझे बाहर जाना है और श्रिया नीलम से इस तरह बात करके बाहर चली जाती है माजी आप श्रिया की बातों का बुरा मत मानना वो साफ मन की है इसलिए ऐसे बोल देती है मन तो तुमारा सोने जैसा है नाईशा अपने बारे में न सोच कर अभी भी तुम बस मेरे और श्रिया के लिए सोच रही हो कहीं मैं श्रिया को लेका गलत तो नहीं मैसूस कर रहा तुशार बेटा चार दिन बाद तेरा जनम दिन है उसी दिन पूजा के दौरान मैं तेरी शादी नाईशा से करना चाहती हूँ जैसा आपको ठीक लगे मा तुशार इस बार मना नहीं करता ये सुन नाईशा भी खुश हो जाती है श्रिया ये सब बहार खड़ी सुन रही थी शादी शादी माई फुट मैं भी देखती हूँ ये शादी कैसे होगी अब देखना इस घर में मातम होगा सिर्फ मातम नीलम कमरे में कनिशक के साथ बैठी हुई थी कनिशक तुशार की शादी होने वाली है नाइशा हमारी बहु बनकर आ रही है सब कितना अच्छा हो रहा है सब इतना अच्छा है तो फिर तुम दुखी क्यों हो नीलम कनिश्क, हमारी बच्ची काव्या अभे तक काव्या के बारे में हमें कुछ पता नहीं चला मेरी आखे तरस गई है काव्या को देखने के लिए हमारी बच्ची कहा होगे कनेश्क चुपो जाओ नीलम भुलेनाद उसके लिए ज़रू कोई रास्ता निकालेंगे खोशियों का माहौल है तुम सिर्फ मुस्कुराओ नीलम और कनेश्को बाहर से कोई देख रही थी और वो भी रोने लगती है वो और कोई नहीं बलके तृशा ही थी तृशा बाहर खड़ी होकर सब सुन रही थी ये मुझे क्या हो रहा है मैं इस पागल औरत की बाती सुनकर क्यो रो रही हूँ आखिर इसके सामने आती ही मुझे हो क्या जाता है तृशा अपना पूरा ध्यान अपने मकसद पर लगा भटक मत तृशा भटक मत तभी तृशा के पीछे से तरुन आकर उसके कंधे पर हाथ रखता है भटक गई हो क्या बेटी तृशा घबराकर पीछे मुड़कर देखती है तो पीछे तरुन होता है तृशा को तरुन को देखकर वही सपना याद आता है और वो नजरे चुराने लगती है हाँ, वो मैं, मैं वो, हाँ, मैं यहां से रास्ता भटक गई हूँ पिर तुम यहां क्या कर रहे हो तुम कब मेरा पीछा छोड़ोगे ओ मैडम पीछा मैं नहीं तुम करती हो हर बार मेरा लगता है हमारा कोई जन्मो जन्मो का नाता है हाँ और वहां से जाने लगती है कि तभी तरण उसका हाथ पकड़ लेता है अरे नाम तो बताती जाओ अपना अब तो इतनी बाद मिल चुकी हो नाम क्या है आपका वही जो तेरी अम्मा का है और तरुन को त्रिशा की बात पर गुसा आता है और वो गुसे से त्रिशा को अपने और खीचता है दोनों एक दूसरे से लिपड़ जाती है मैडम मुझे छोड़ दो आप मुझे अकेला देखकर मेरा फायदा उठा रही है पागल हो तुम एक तम पागल और तरशा उठकर वहाँ से चली जाती है मालिक ये सब क्या है चुपकर मैं तो बस थोड़ी सी मस्ती कर रहा था ताकि हमारे जिन्दगी कहानी में थोड़ा रोमान चा जाए और तरुन भी वहाँ से चला जाता है रात में सब के सोने के बाद श्रेया वापस कमरे से बहर आती है और काही नागिन के रूप में आ जाती है फिर श्रेया नीलम के कमरे में जाती है और अपना फन फिला देती है अगर मैं मेरी कहानी के मीन विलन को ही मार दूँ तो फिर मेरा मकसद ही पूरा हो जाएगा आज तुझे मेरे जहर से कोई नहीं बचा पाएगा नागिन आज तेरा खेल खत्म और श्रेया नीलम पर आक्रमन करती है श्रेया नागिन रोप में आकर नीलम के उपर हमला करने ही वाली होती है कि तभी उसके सामने एक और पड़ी नागिन आ जाती है और अपनी पूछ से श्रेया को दूर फैक देती है ऐसा करने की सोचना भी मत तुम कौन हो तुम और मेरे काम में टांक योडा रही हो जानना तो मुझे है कि आखिर तुम कौन हो और यहां क्यों आई हो तुम ही हो न वो जिसने उस दिन खाने में जहर मिलाया था और यहां पर चोरी भी की थी तो तू इतना कुछ जानती है मेरे बारे में चल लगे हाताश तुझे भी खाही जाती हूँ खत्म तो मैं तुझे अब करूंगी पापिन इस हस्ते खेलते परिवार को नजर लगाना चाहती है तू उससे पहले तुम्हें मुझसे निपटना होगा और दोनो नागिनों में खमासान लडाई होती है और श्रिया उस नागिन को हरा नहीं पाती श्रिया डर कर वहां से भागने लगती है रुक नागिन रुक कहा जा रही है आज तुम्हें तेरा सच पता लगा कर ही रहूंगी और नागिन श्रिया के फन के उपर एक बार करती है जिससे श्रिया कसर चक्रा जाता है और वो खिड़की से नीचे गिर जाती है नागिन भी श्रिया के पीछे जाती है मगर श्रिया जल्दी से खड़ी होकर अपने कमरे में घुच जाती है और इंसान की रूप में आ जाती है नागिन श्रिया को हर जगह ढूंडती है मगर उसे श्रिया नहीं मिलती आखिर वो दुष्ट नागिन कई कहा मुझे अब सतर्क रहना होगा हो ना हो, इस घर में जो भी गलत हो रहा है उसकी वज़े यही नागिन है आखिर वो नागिन थी कौन? मेरी कहानी में ये बिन बुलाया महमान कौन आ गया है? कहीं वो नीलम तो नहीं थी मगर नीलम तो मेरे सामने ही सो रही थी या ऐसा तो नहीं कि वो नीलम की कोई चाल हो? अब मुझे अपनी हर चाल सोच समझ कर चलनी होगी नागिन चल कर एक कमरे में खुसती है और अपने असली रोप में आ जाती है वह नागिन और कोई नहीं बलकि नाइशा ही थी नाइशा ने ही श्रिया से नीलम को बचाया था मगर दोनों ही एक दुसरे की सच्चाई से अंजान थी अगले दिन सब एक साथ बैठे होते हैं और तब ही श्रिया भी अपने कमरे से बाहर आती है श्रिया के सिर पर चोट लगी थी अरे श्रिया ये तुम्हें क्या हो गया अरे ये तो कल नागिन ने मुझ पर हमला किया था अगर नीलम ही वो नागिन थी तो ये देखकर कहीं उसे मुझ पर शक न हो जाए ये ये तुम्हें सुभे बिस्तर से नीचे गिर गई थी शायद तभी लग गई होगी उखो, तुम अपना पिल्कुल भी ध्यान नहीं रखती हो इधर आओ मेरे पास, मैं दवा लगा देती हूँ तुशार ये सब देखकर नाईशा को प्यार से देखता है मैंने आज तक नाईशा जितनी अच्छी है और सरसुभाव की लड़की नहीं देखी मैं कितना खुश किसमत हूँ, चो नाईशा मेरी दोस्त है अच्छा, मुझे आप लोगों को एक बात बतानी है कल रात मैं जब पानी पीने उठी थी, तब मैंने आउंटी की कमरे में साप देखे थे ये तुम क्या कह रही हो? हाँ आउंटी, और एक नहीं दो नागिने थी वहाँ ये सुनते ही नाईशा डर जाती है कहीं श्रिया ने मुझे तो वहाँ नहीं देख लिया था आखिर ये सब हो क्या रहा है एक नागिन तो मैं समझ गई ये जरूर वही होगी जो उस दिन रसोई घर में भी थी मगर ये दूसरी नागिन कौन है और नीलम, श्रिया और नाईशा तीनों ही परिशान हो जाती है तरून भी श्रिया का नकली काका बनकर वही बैठा था अब आएगा मज़ा इन तीनों बिल्लियों की लड़ाई को देखने का मुझे कब से इंतजार था अरे काका आप क्यों हस रहे है वो, वो मैं, मैं तो ये सोच रहा था कि मेरी बिटिया रानी तो जंगली बिल्ली है तो वो आखिर नागिन कौन आ गई काका की बात सुनकर सब हसती है और श्रिया काका को घूरती है तरून आज भी बाहर खड़ी होकर सब देख रही थी ये सब क्या पकवास चल रही है मुझे चल्दी ही उसके बारे में सब चानना होगा तभी तरून आ जाता है और काका काका काट कर वहां से भगा दीता है तरून देखता है कि काका की चूँच से तरून के सर पर घाव हो गया है अरे तुम्हें तो चोट लगी है इधर दिखाओ मुझे तू रहो मुझसे चूओ मत कितनी जिद्धी हो तुम मगर मैं भी कम जिद्धी नहीं हूँ आज तो मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूँगा लड़की मैं यही पास में रहता हूँ चलो तुम मेरे घर चलो मैं तुम्हारी चोट पर मलहम लगा दूँगा और तरुन तृशा का हाथ पकड़कर अपने करीब ले आता है और तरुन तृशा के साथ उसके कमरे पर चली जाती है नाशा, नाशा कहा हो तुम? हाँ बाबा, क्या हुआ? इतना शोर क्यों मचा रखा है? नाशा देखो, मैं तुम्हारे कपड़े लेकर आया हूँ नाशा ये देखकर हैरान हो जाती है क्या? मेरे लिए? हाँ, तुम्हारे लिए और शिया कहा है? मैं उसके लिए भी एकदम मस्त सी ड्रेस लेकर आया हूँ ओ, मुझे लगा था कि तुम खास मेरे लिए ही लाए हो श्रिया अपने कमरे में ही है तुशार और नाशा वहाँ से चली जाती है मैंने जानबुच का श्रिया का नाम लिया था ताकि मैं देख सको कि तुम कब तक अपने मन की बाद मन में ही दवाय रखोगी नाशा और तुशार श्रिया के कमरे में जाकर उसे ड्रेस देता है और श्रिया गुसे से एक वो ड्रेस फैंक देती है नहीं चाहिए मुझे कुछ भी क्या हुआ नाशा नाशा नहीं मेरा नाम श्रिया है आजकल तुम्हें सिर्फ नाशा ही याद रहती है तीन दिन बाद तुम्हारी शादी है और तुमने अभी तक हमारे बारे में अपने माबाप से बात नहीं करी है चिंता मत करो, शिया मैं जल्दी बात करूँगा और श्रेया तुशार के गले लग जाती है आखिरी व अचानक से ये सब क्या हो रहा है मेरे हाथ से सब कुछ फिसल रहा है पहले उस नीलम ने उस बहनजी नाइशा को तुशार से शादी के लिए कहा और फिर मुझसे उस चाबी का गिर जाना और अब अचानक से वो दूसरी नागिन ना जाने कहां से आ गई है अब मुझे हर हाल में इस घर में बहु बन कर आना ही होगा शियाखा बरताव दिन बदिन बिगड़ता ही जा रहा है मुझे कुछ करना ही होगा तरुन तरिशा को बिठाता है और दवा लेकर आता है ये सब आखिर हो क्या रहा है अच्छी लोग अच्छी लोग मुझे बस अच्छी लोग ही क्यों मिल रही है मैं एक लुटीरी हूँ, दुष्ट, पापिन इन लोगों को तंग करना ही मेरा काम है मुझे अच्छी लोगों से तूर रहना चाहिए और तरिशा अच्छानक से खड़ी होकर महां से जाने लगती है कि तभी तरुन उसका हाथ थाम लेता है कहां जा रही हो, दवा तो लगवालो पागल नहीं, मैं ठीक हूँ एकदम तरुन उसको खीच कर अपने पास लाता है और तरिशा इतने जोर से तरुन पर गिरती है कि पलंग तूट जाता है और दोनों नीचे गिरती है यह दीख तरुन और तरिशा खूब हसते हैं देखो, नुकसान करा दिया न तुमने मेरा कोई बात नहीं, मैं जाने से पहले इसे ठीक कर दूँगी अच्छा, तो तुम्हें ये भी आता है? हाँ, कबीले में मुझसे अच्छी कुलहाडी किसी को भी नहीं चलानी आती है अच्छा, और क्या-क्या आता है तुम्हें? मुझे तीर चलाना, तल्वार चलाना, भाले, चाकू और… और जुबान चलाना, तुम वो भी तो बहुत अच्छा करती हो लड़की अ, तृशा, तृशा नाम है मेरा हाँ, अहाँ, चलो इसी वहाने आखिर मुझे तुम्हारा नाम तो पता चला बलाओ, स्कोएका तरुन, तुम भी न, अच्छा तुम यहाँ क्या करती हो तरुन? तुम्हें बताऊंगा तो तुम मानोगी नहीं क्यों नहीं मानोगी, बताओ मुझे बस ये मान लो, कि मैं मरे हुए बाबा के आखरी मकसद को पूरा करने के तराश में इधर-उधर बटक रहा हूँ क्या? मैं भी यहाँ मेरी अम्मा का मकसद पूरा करने आई हूँ मगर वो जिन्दा है हम दोनों तो इसमें भी समान है तरुशा शर्माती है मगर तरुन, अगर मकसद ही पूरा करना है तो भटको मत पहले अपनी मंजिल के करीब चाओ उसे जानो और फिर उसे हासल कर लो हाँ तरुशा, ऐसा ही होगा अरे, देखो कितनी देर हो गई है मुझे जाना होगा तरुशा, तुम जानती हो तुम मेरी पहली दोस्ट बनी हो मैं जादा किसी से बात नहीं करता हूं और ना ही मेरी कभी कोई लड़की दोस्ट रही है ओ, वैसे ये मीरा भी कोई लड़का दोस्ट नहीं बना बस एक लंगडा चाजू है जिससे मेरी शादी होने वाली है क्या? हाँ और तुम्हें शादी में ज़रूर आना है बदमाश कहीं कि ऐसा भी कोई मजा करता है क्या? तरशा हसते हुए वहां से भागने लगती है कि तब ही उसकी नजर कमरे की दिवार पर टंगी एक तस्वीर पर पढ़ती है तरशा वो तस्वीर देख कर चौक जाती है तरउन, यह तस्वीर यहाँ पर कैसे? क्यों? क्या हो गया तरशा? तरउन, यह तस्वीर किसकी है? यही है मेरे पिता जिनकी मोत का बदला लेना ही मेरा इकलोटा मकसद है तरशा और तरउन रोनी लग जाता है मेरे पिताजी को जानती हो पर कैसे ये बाबा तो वहां गुफा में और तरशा आख बंद करके किल्विक्ष का चहरा याद करती है हाँ मैं जानती हू तरुन तुम्हारे बाबा मरे नहीं है ये तो जिन्दा है ये सुनकर तरुन के होश उड़ जाते हैं ये तुम क्या कह रह चाहती हूँ मैं कैसे बताओ माजी को कि मैं एक नागिन हूँ क्या मीरा सच जानने की बाद भी ये मुझे तुशार से शाधी करने देंगी मगर इंसान तो अक्सर नागिन का नाम सुनकर टर जाते हैं दोनों कुछ बोलते कि उससे पहले ही वहां कनेश का जाता है तो सास ब महारा मुझे तुमसे को जरूरी बात करनी है और कनिश्क नीलम को कमरे में से ले जाता है और उसे कुछ देता है ये ये चीज तुम्हारे पास कैसे आई और कनिश्क नीलम को सारी बात बताता है अब मैं समझी कनिश्क हमें अब थोड़ा संभल कर रहना होगा अम्मा किलव आज मैं तुझे मार कर रहूँगा वैसे भी बाबा आज है नहीं तो तुझे मुझसे कौन बचाएगा मा अच्छा आज बाबा नहीं तो मैं तुझे से ही बात करती हूँ और अमा अंधेरे में ही एक और लात मारती है उई उई अम्मा सुधर्जा तू सुधर्जा अब बता तू कौन है तू मुझे नहीं पैचानी मैं हूँ शक्तिशाली विक्राल महागाल भूरा बाबा क्या भूरा बाबा हाँ दर गई ना मेरा नाम सुनकर ही मुझसे तो अच्छ अच्छे लोग काम जाते हैं ये सुनते ही अम्मा जोर से हस्ती है भूरा ये तू है क्या चल हट बड़ा आया विक्राल महाकाल बाबा मूर्ख मैं तुझे भस्म कर दूँगा पहले इस चिराग से तो बाहर निकल वैसे तू भी तो मर गया था तो इस चिराग में कैसे उस दिन जब कनिशको निलम की शादी हो रही थी तब मंडप में बैठा नकली पंडित मैं ही था मैं तो शादी को रुकने के लिए हर चाल चली मगवस नागिन ने मेरी एक चाल भी काम्याब नहीं होने दी पर मैं जान गया था कि वो नागिन मुझे पर कभी विवार कर सकती है इसलिए उस दिन मैं ये चिराग अपने साथ ले कर गया था और जब नागिन ने मुझे जखमी कर दिया था तो मरने से पहले मैंने अपनी आत्मा उस चिराग में फूंग डाली थी वाह भूरा मान गए तिरे दिमाग को अमा तुम भी कमचलाग नहीं हो और दोनों हसते हैं त्रिशा तरुन को अपने साथ कभीले की और लेकर आती है त्रिशा पहले मैं बाबा से मिलना चाहता हूँ और मैं नहीं चाहता मुझसे पहले उन्हें कोई भी बताए कि मैं उनका बेटा हूँ हा तिरुन ऐसा ही होगा मैं तुम्हारे लिए कोई पहाना बना दूँगी और तिरुन गुफा के पास पहुचती है तरिशा वो घड़ी आ गई है जब मैं सालों बाद अपने बाबा को देखूंगा ये सब तुम्हारी वज़ह से हुआ है तरिशा और तरुन और तरिशा गुफा की अंदर जाती है वहां भूरा और हम्मा हस रहे थे तरिशा और तरुन दोनों चिराग को लात मारती है अरे माह डाला रे ये क्या तुम सब आते जाते मुझे मंदिर की घंटी की तरह बजा देते हो ये सुनकर तरशा और तरुन को हसी आ जाती है अमा आप यहां और आप इतना हस क्यों रही थी हमारी होने वाली जीत की खोशी का जश्न मना रही थी मैं बिटिया मगर तू यह किस अजनबी को अपने साथ ले आई है मैंने मना किया था ना कि किसी से भी बात मत करना मा वो ही ये बाबा से मिलने आया है इसके पास कोई ऐसी खबर है जो हमारे काम आएगी अच्छा ये तो तूने अच्छा किया मगर लड़के बाबा तो अभी या नहीं है अच्छा तो वो कब तक आएंगे? कल सुबह आएंगे हमा ये कौन बोला? कोई भी नहीं तो तु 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 इस लड़के को रुखने की जगा दिखा दे कल जब बाबा आएंगे तो ये उनसे मिल लेगा तु अच्छा जानी लगती है कि तभी अम्मा उसे रोकती है एक मिनट ये तुने गले में क्या पहन रखा है? वो, मा, ये वो ये वो, ये वो क्या कर रही है? मैंने तुझे समझाया था ना तु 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 अच्छा ये सब चीजे हमें कमजोर करती है ये श्रिंगार हम लूटेरों के लिए नहीं बना उन कमजोर इंसानों के लिए बना है इसे अभी निकाल कर फैक दे ठीक है अम्मा, मैं निकाल दूँँगी और तु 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 तरुन को लेकर बाहर आ जाती है तुम चिंता मत करो, कल की कल देख लेंगे। के जन दन पर, वो मेरे शादी तुशार से करवा देंगे, और फिर मैं इस घर पर राज। और श्रेया अपना फन फिलाकर नाइशा के ऊपर जाकर बैठ जाती है, और जोर से उस पर अटाक करने वाली ही होती है, कि तभी खिड़की के अंदर से एक मोरनी उरती हुई कमरे के अंदर आती है। इतने भी जल्दी क्या है नागिन तुझे? पहले मेरे साथ तो खेल ले। अब तुम कौन हो? मैं कौन हूँ, ये भी तुझे जल्दी ही पता लग जाएगा। पहले मेरे नाइशा पर से तो हट। और मोरनी श्रेया को चौन से पकट कर खिड़की से बहार ले जाती है और दोनों में बहुत तेज लड़ाई होती है। श्रेया मोर्नी के सामने टिक नहीं पाती और वहां से गायब हो जाती है। शोर से नाइशा की आग खुल जाती है और वो खिड़की से मोर्नी को देखती है। मोर्नी उड़कर नाइशा की कमरे में जाती है और एक लड़की का रूप ले लेती है। नैना, तुम यहां क्या कर रही हो? तुम्हें तो वहां उसके पास होना चाहिए था. दीदी, मैं अगर ठीक समय पर नहीं आती, तो वो नागे नाज आपको मार डालती. कौन सी नागेन? और नैना नाईशा को सारी बात बताती है. थांक यू नैना, मगर आखिर तुम यहां क्यों आई? दीदी अब उनके पास ज्यादा समय नहीं बजा है, उनकी रेत वाली घड़ी में बस थोड़ी सी ही रेत बजी है. अगर उसके खत्म होने से पहले हमने उसे वापस नहीं भीजा, तो वो समय के बीच में ही फस जाएगी. नहीं, ऐसा नहीं हो सकता. नैना, तुम्हें काम करो. और नाईशा नैना को कुछ समझाती है, और नैना उड़कर चली जाती है. दो दिन बाद मेरी तुशार से शादी है, मुझे उससे पहले सब ठीक करना होगा. श्रिया जखमी हालत में तरुन को संदेश भेजती है. मेरी मदद करो तरुन. अरे, तुम्हारी ये हालत किसने की? और श्रिया तरुन को सारी बात बताती है. चिंता मत करो, वो मोर्नी कौन है, ये कागराज पता कर लेगा. अगली सुभव तृशा तरुन के पास आती है. तरुन, तुम्हारी बाबा गुफा में आ चुके हैं. क्या? मैं अभी उन से मिलकर आता हूँ. और दोड़कर किलविश के पास जाता है. किलविश का ऐसा रूप देखकर तरुन चौक जाता है. बाबा, ये आपने क्या हाल बना रखा है? कौन हो तुम्हारी गुफा में सीधे घुसने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? बाबा, मैं आपका बेटा तरुन. और किलविश तरुन को अपनानी से मना कर दीता है. बाबा, सालों पहले आपने मुझे खुद से दूर कर दिया था. आज मैं आपका बेटा, आपकी मौत का बदला लेने आया हूँ. मैं उस नागिन को खत्म कर दूँगा, बाबा. और तरुन किलविश को पूरी बात बताता है. ओ, तो ये बात है, ये लड़का मेरे काम आ सकता है, मुझे होश्यारी से काम लेना होगा. और किलविश रोने का नाटक करता है. हाँ बेटा, तुम मेरे बेटे हो, इधर मेरे पास आओ, आँखे तरस गई तुम्हे देखने को. और किलविश तरुन को गली लगाता है. मैंने तुम्हें लोगों की शर्म की वज़े से खुज से दूर कर दिया था, और तुम यहां मेरे लिए बदला लेने आए हो. बाबा कड़ी तपस्या करने के बाद आपने मुझे जर्म दिया था, मैं आपके लिए कुछ भी करूंगा. बाबा नागिन के घर में कोई ऐसी चीज है जो दुनिया बदल सकती है, अगर वो हमारे हाथ लग जाए, तो हम उन्हें खत्म कर सकते हैं. शाबाश बेटा, तुम अपनी चाल चलो, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है. और तरुन गुफा से बाहर आ जाता है. आखिर इस बूढ़े के मन में चल क्या रहा है? बाबा मैंने जो अभी देखा, वो आखिर क्या था? आपका बेटा? बेटा नहीं, एक मूर्ख लड़का है जो अपनी जान गवाना चाहता है. मर्जी इसकी, ये नाग नागिन से जुड़ी बातें मुझे बताता रहेगा, और वक्त आने पर मैं इसकी फेड़ से वली दूँगा. फेड़ से मतलब? तरुन ये तो जानता है, कि बड़सों पहले खड़ी तपस्या करने से मुझे एक वर्दान मिला था, मगर वो ये बात नहीं जानता कि तरुन वर्दान से पैदा नहीं हुआ. किल्वेक्ष गुफा में नाग दीव की तपस्या कर रहा था, और वहाँ नाग दीव सकट हो जाती हैं. कहो किल्वेक्ष, तुम्हें क्या चाहिए? हे देव, मुझे दुनिया का सबसे महान तांतरिक बनना है मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन हुआ किन्तु तुम जानते हो कि महान बनने के लिए तुम्हे कुई बड़ा त्या करना होगा पर मेरे पास त्या करने के लिए कुछ भी नहीं है तभी किल्विक्ष की नजर पास में पड़े मिट्टी पर पड़ती है और किल्विक्ष जादू से मिट्टी सोच तच्चा बना देता है और अपनी खून की बूंद उस पर डाल कर उसे जंदा कर दीता है ये दी नाग देव चौक उठे लीजिए देव संतान से बड़ा कोई त्याग नहीं है मैं अपने बनाय हुए इस पुत्र की बली देता हूँ मगर इस मासुम के साथ ऐसा अनर्थ किरपा करके देव अब मुझे वर्दान दीजिए और नाग देव किल्विक्ष को सबसे महान तांत्रिक होने का बर्दान देती है तुम्हें कोई बाहरी दुश्मन कभी नहीं मार सकेगा हाहाहाहा और ऐसे मुझे सबसे महान तांत्रिक होने का बर्दान मिला अच्छा इसलिए ये नागिन के सभी वार से बच गया और आज तक मुझे से ये बात छिपाई पर बाबा फिर से लड़का कैसे बज़ गया वही चीज मुझे समझ नहीं आ रही पर शायद यही नियती का खेल है हाँ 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 तरुन तरिशा के पास जाता है और पीछे से उसकी आँखे बंद कर लीता है ओहो तुम सब फिर से मुझे तंग करने आ गई हो अब आई हो तो मेरे पाल भी बना देना और तरुन लड़की की आवाज निकाल कर बोलता है हाँ तरिशा अभी करते है तरिशा पलट कर नहीं देखती है वैसे तरिशा वो लड़का जो तेरे साथ आया था वो कितना अच्छा है नहीं तो वो तो नक्चिड़ा है एकदम गुंडों जैसा अच्छा ये तो और भी अच्छा है फिर तो मैं मा को कहकर उससे मेरी शादी की बात करती हूँ चुपकर तू रुक तुझे अभी बताती हूँ और तृशा पलट कर देखती है तू वहाँ तरुन था तरुन तुम तु ये सब तुम कर रही थे हाँ बाबा मैं ही था तो मैं कर लू तुमारे किसी सहीली से विवा तुम भी ना तरुन अच्छा अब बहार जाओ चलो तरुन तृशा को फूल देकर गले लगा लेता है आज तुम्हारी वजह से मैं अपने बाबा से मिला हूँ आज तक मैंने तुम से प्यारी लड़की नहीं देकी तृशा तुम मेरे लिए बहुत खास हो और तरुन चला जाता है ये क्या आज तक मुझे चाकू चुरी दलवार के अलावा किसी ने कुछ नहीं दिया था और तरुन ने मुझे फूल दिये अगले दिन नाईशा बाहर आती है तो देखती है कि पूरा घर सजा हुआ है यह देख उसे बहुत खुशी होती है माजी ये सब अरे मेरे बेटे की शादी है भूल गई तू पागल तुझ से ही तो है माजी मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है आज कुछ भी हो मैं माजी को सब सच बता कर रहूँगी और नाईशा नीलम को कमरे में ले जाती है माजी मैं आपको बताना चाहती थी की तब ही वहाँ श्रेया आ जाती है उसके चहरे पर चोट देख नाईशा और नीलम को अजीब लगता है श्रेया ये तुम्हें क्या हुआ वो आंटी जी कल रात एक जंगली बिल्ली मेरे कमरे में घुज गई थी और जब मैं सो रही थी तब उसने मुझ पर हमला कर दिया श्रेया नाईशा को घूर कर देखती है अब वो मैं कुछ समान लेने जा रही हूँ तो आपको कुछ जाये तो पता देना और हाँ मैं तुशार को भी साथ ले जा रही हूँ क्यूँ तुशार के साथ क्यूँ तुमें काम करो बेटा कनिश को साथ ले जाओ मा जी कोई बात नहीं तुशार को जाने दीजिए वैसे भी तुशार को श्रेया के साथ रहना अच्छा लगता है और श्रेया चली जाती है हाँ नाईशा तुम क्या कह रही थी? नाईशा कुछ बोलती कि उससे पहले ही नीलम रोते हुए नाईशा को कहती है नाईशा मेरी परिवार ने जिंदगी में बहुत उतार चड़ाव देखे हैं और ये सब भी इतना अच्छानक हो गया कि तुमें भी कुछ सोचने का समय नहीं मिल पाया मगर मेरा बेटा बहुत अच्छा है अगर उसमें कोई बुराई हो तब भी तुम उसका साथ कभी मत छोड़ना नहीं माजी मैं बस इतना पूछना चाह रही थी कि मेरी एक बहुत खास सहीली है क्या मैं उसे भी अपनी शादी में बुला सकती हो हाँ नाईशा बेटा ये भी कोई पूछने की बात है अब ये तुम्हारा ही घर है तुम जिसे चाहे बुला सकती हो और शादी तक वो यहां रुख भी सकती है और नेलम वहां से चली जाती है अब हर तम वो मेरी आँखों के सामने ही रहेगी और चलदे मैं उसके परिवार को ठुण लूँगी और नाईशा नैना को संदेशा भेज देती है इस घर में न जाने कितनी नागिने हैं उपर से अब ये मोर्नी भी आ गई पूरा चड़िया घर बना डाला इस घर को बस एक मुझ बेचारे कोई पर ही कोई दया नहीं करता और तभी कागराज देखता है कि आसमान में एक बड़ी विशाल मोर्नी उड़ती हुई आ रही है और उसकी पीट पर फील्चेर पर बैठी एक लड़की है जिसका चहरा कपड़े से ढखा है मोर्नी नीलम के घर के बाहर उतरती है और नैना के रोप में आ जाती है मालिक मालिक कहा है आप क्या हुआ कागराज मालिक वो मोडनी नीलम के घर के बाहर है और वो इनसान के भेश में आई है क्या एक इच्छाधारी मोडनी हाँ मालिक और उसके साथ एक अजीब सी लड़की है जो बस कुर्सी पर लाश जैसी पड़ी है ठीक है तु ध्यान दख मैं जल्दी ही वहाँ आता हूँ अमा त्रशा के पास जाती है और कमरे में फूल देखती है त्रशा ये सब क्या है फूल और तेरे पास तुझे तो कभी भी फूल नहीं पसंद थे ना वो अमा वो मेरी सहेलियों ने रगतिये होंगी मैंने समझाया था ना इन चीजों से दूर रहना अमा फूलों को बाहर फैक देती है जिसे दीख त्रशा को बहुत ठीस पहुचती है त्रशा बेटा बस अब इंतिजार खत्म हुआ मैंने तुझे जिस काम के लिए भेजा था अब उसे करने का समय आ गया है तु कल ही वहाँ जाना और हमारी सबसे बड़ी चाल चलना ठीक है अमा और तभी अमा की नजर त्रशा के गले में पहने उस मोतियों के हार पर पढ़ती है जो दरुन ने उसे दिया था ये क्या तुने अभी भी इस घटिया चीज को गले में पहन रखा है निकाल इसे अभी और अमा त्रशा के गले का हार खीच कर तोड़ देती है और कमरे में चारों और मोति बिखर जाते है ये देख त्रशा बहुत रोती है मुझे आज अमा की बातों का इतना बुरा क्यों लग रहा है अमा तो हमेशा से ही ऐसे थी तो आखिर बदला क्या है नैना नाईशा की दोस्त को लेकर नीलम के घर में खुशती है अरे आ गई तुम दोनों मा जी ये नैना है ये भी यहीं रहेगी और ये मेरी दोस्त यहाँ चारों और हमारे दुश्मन छिपे हैं इसलिए मुझे तुम्हारा सच छिपा कर रखना होगा ऐसे इसे कोई पहचान नहीं सकीगा अरे पर इसने चहरा क्यों ढख रखा है मा जी ये अक्सर बिमार ही रहती है इसलिए और नीलम जाकर उस लड़की के सिर पर हाथ फेरती है कि तभी उस लड़की के शरीर में हलचल होती है और वो नीलम का हाथ पकड़ लेती है क्या नाम है इसका? काया तभी लड़की की मुझे निकलता है मा और ये सुन नीलम बेचैन होकर लड़की के चहरे से कपड़ा हटाने के लिए हाथ बढ़ाती है नीलम काया के चहरे से कपड़े हटाने के लिए अपना हाथ आगे करती है तभी दर्वाजे पर खटखट होती है और नीलम वहीं रुख जाती है नीलम दर्वाजा खोलने के लिए जाती है और नाईशा नैना और काया को उनके कमरे में ले जाती है बाल बाल बच गए अगर गलती से भी वक्त आने से पहले किसी को काया का सच पता चल गया तो ये बिचारी मुश्किल में बढ़ सकती है दीदी तो क्या आप तुशार से शादी करके यही रहने लग जाओगे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा नेना एक इनसान से रिष्था बनाना मुझे ठीक नहीं लग रहा जबकि मैं तुविल्स दुनिया की भी नहीं हूँ तो दीदी अब आप क्या करोगी मुझे तुशार से बात करनी होगी नीलम दर्वाजा खोलती है और देखती है कि सामने त्रिशा खड़ी है नीलम दर्शा को देखती ही खुशी से जूम उठती है और दर्वाजे पर ही उसे गले लगा लेती है अरे बीटा तुम यहाँ आओ आओ अंदर आओ और दर्शा घर के अंदर आ जाती है उस दिन तुम अचानक कहां गायब हो गई थी मैं और कनेश्क तुम्हें लेकर कितने वरिशान हुए थे अच्छा बताओ तुम क्या खाओगी अरे आप मुझे बोलने का तुम मौका दीजिए मैं कुछ जादा ही खुश हो गई थी तुम्हें देखकर बताओ कहां थी तुम इतने दिनों से वो मैं मैं यहां आपसे ही मिलने आई हूँ हाँ बताओ बेटा सबसे पहले तुम मुझे अपना नाम बताओ तुम मीरा नाम काव्या है मा काव्या ये सुनते ही नीलम चौक जाती है क्या कहा तुमने आपनी ठीक सुना मा मैं ही हूँ आपकी काव्या आखिर मैं आपसे मिल ही गई नीलम तुरशा को गले लगा कर रोने लगती है मेरी बच्ची काव्या आज इतने सालों के बाद मिली हो तुम मुझे तब ही मुझे ऐसा लगता था कि मेरा तुमसे कोई पुराना नाता है हा मा मैं ही हूँ आपकी बीटी अब से तुम यही रहोगी मेरे पास कल तुम्हारे भाई तुशार की भी शादी है इसलिए अभी हम इस बारे में किसी और को नहीं बता सकते मगर कल मैं तुमसे सब को मिलाऊंगी क्या मेरे भाई की शादी ये बहुत लंबी कहानी है बेटा मैं तुम्हें अराम से सुनाऊंगी तभी तृशा की हॉल में टंगी तस्वीर पर नजर पढ़ती है सरूर यहे वही तस्वीर है जिसके पीछे रखी चीजों की वजह से सभी उसे हासल करना चाहते है और नीलम कनिश्क से भी काव्या को मिलाती है मेरी बच्ची कहां थी तुम इतने सालों से देखो कितनी अलग और सुन्दा लग रही हमारे काव्या तभी वहाँ नाईश्य भी आ जाती है माजी ये कौन है नाईश्य बेटा ये मेरी सहेली की लड़की और ये तुशार की दुलहन हलो मैं हू नाईश्य और मैं तुशा हो काव्या ने नकली नाम भी सोच लिया सब लोग काव्या को वापस पाकर खुश हो जाती है श्रिया और तुशार बाहर गए हुए थे वहाँ श्रिया तुशार से बात करती है तो तुशार तुमने मन बना ही लिया किस चीज़ का? मुझसे शादी ना करने का तुशार, तुम उस बहन्ची नाईशा के साथ ही शादी करने का सोच रहे हो ना? नहीं श्रिया, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तुम ही से बयार करता हूँ और शादी से पहले मां को सब बता दूँगा, वो इतनी खोश है कि मेरी हिमत ही नहीं हो रही उन से बात करने की तुम जिस मा के बारे में इतना सोच रहे हो, तुम्हें पता है उन्होंने तुमसे कितनी बड़ी बात छिपाई है? कैसी बाशिया? ये तुम क्या कह रही हो? और श्रिया तुशार से कोई बात कहती है, जिसे सुनकर तुशार को बहुत तीज गुसा आता है. क्या? ये तुम क्या गह रही हो? और वो गुसे में वहाँ से निकल जाता है. अब आएगा कहानी में मज़ा. तुरिशा अम्मा के पास जाती है. मैंने जेसा कहा था, क्या तुने वैसा ही किया है? हाँ, अम्मा. मैं काव्या बनकर उनके घर में खुस गई हूँ. और उन्हें मुझ पर शक भी नहीं हुआ. शाबाश, बेटी. पर अम्मा, आखिर वो लोग है कौन? मैंने आज तक आपसे कभी कुछ नहीं पूछा. पर मेरा ऐसे वहाँ पर नकली काव्या बनकर जाना और आपका ये बदला? आखिर ये सब है क्या? और आपको काव्या की बारे में कैसे पता? और वो लोग, वो लोग मुझे तो भले लोग लगी. तो फिर उन्होंने आपका क्या बिगाड़ा है? हाँ द्रिशा, मैं सब बताती हूँ आज तुम्हें. और अम्मा अपने चहरे से वो काला कपड़ा हटा देती है और द्रिशा, अम्मा का चहरा दीख कर डर जाती है. अम्मा का आधा चहरा जला हुआ था और अम्मा ही नीलम की दोस्त को सुम थी. अम्मा, ये, ये सब कैसे? देख ले बेटा, यही है मेरा सच, जो मैंने सालों से तुझ से चुपा रखा था, और जो लोग तुझे भले लगते हैं, ये उन्ही की वज़े से हुआ है. क्या? उन्ही की वज़े से? ये बात तेरे जन्म से पहली की है. मैं और नीलम बहुत अच्छे दोस्त थे, और ये तो उस पागल औरत का पती है? हाँ, वही कनिश्क. कनिश्क और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, और एक दिन हमने शादी करने का फैसला लिया, मगर नीलम को मेरी ये खुशी बरदाश नहीं हुई, और उसने धोके से मुझे मारना चाहा. ये उस काली रात की बात है, जब मैं और कनिश्क एक होने वाले थे, मगर उस धोके बाद नागिन ने ऐसी चाल चली कि मैं तेरे पिता से दूर हो गई. क्या? वो मेरे पिता है? कितना आसान है तुझे मूर्ख बनाना बेवकूफ लड़की? हाँ, रशा बेटा, कनिश्क ही तेरे पिता है. उस मैं मरी नहीं और देख तेरी अम्मा की क्या हालत हुई. फिर किलविक्ष बाबा ने मेरी मदद की. अम्मा और मैं कब आई? कुछ दिनों बाद तेरा जन्म हुआ और मैं तुझे अकेले बड़े करने का फैसला किया और फिर मैंने लूट पाट करनी शुरू करी. तो अम्मा उस की का मतलब कनिश्क था? हा त्रिशा, अब आगे तुझे ही तेरी मा का हक वापस दिलाना है. अगर नीलम ने धोके से मेरे साथ वो सब ना किया होता, तो मैं आज कनिश्क के साथ होती. पर मैंने अकेले ही तुझे बहुत कष्टों से पाला है बेटी. अम्मा, मैं तुम मैं जो मेरे साथ किया था, उसका हिसाब अब तुझे चुकाना होगा. कनिश्को तो मेरा होना ही होगा. नीलम और कुसुम के बीच लड़ाई होती है, और कुसुम खाई में गिर जाती है. मगर किलविक्ष ने जो शक्तिया कुसुम को दी थी, उससे वो वहां से बच जाती मुझसे मेरी यहार बरदाश्ट नहीं हुई थी उस दिन मैं नीलम का पीछा करते हुए हॉस्पिटल पहुच गई कुसम काले कपड़े पहने हुए हॉस्पिटल पहुचती है और देखती है कि कनिश्का के दो जुड़वा बच्चे होते है मेरी जिन्दगी उजाड कर तुम लोग खुश्या मना रहे हो मैं ये नहीं होने दूँगी आगर मैं कनिश्का का बच्चा चुरा लूँ तो इन लोगों को कितनी तकलीफ होगी हाहाहाहा और कुसम कनिश्के कमरे में उठती है और जल्दी में उसके बच्चे उठा लेती है जैसे ही कुसम बाहर जाने लगती है कनिश्का को होश आ जाता है कुसम बाहर की ओर भागती है तभी कनिश्का भी उसके पीछे भागती है रुको कौन हो तुम और मेरे बच्चे को कहा लेकर जा रही हो कनिश्का की आवाज सुनकर करन भी कमरे में आता है और देखता है कनिश्का बाहर थी और कुसुम के हाथ में एक बच्चा है कनिश्का कुसुम से अपना बच्चा छीन रही थी तभी करन भी बाहर जाता है चोड़ हमारे बच्चे को चोड़ दे दुष्ट रड़की मुझे इस बच्चे को लेकर जाने दो वरना मैं तुम दोनों को मार दूँगी और कुसुम लड़ते हुए एक बच्चा छीन कर वहां से जाने लगती है कि तब ही नीलम और कनिश्क भी वहां आ गए थे सब ठीक चल रहा था पर पता नहीं लड़ाई में कैसे उन पागल कनिश्का और करन की जान चली गई और मैं चुराने तो लड़का गई थी और मेरे हाथ में ये बेफकूफ सी लड़की लगी पर कनिश्का की बेटी ही नीलम के लिए मौत लेकर आएगी तुष्ट नागिन तुने मेरी अमा के साथ इतना पुरा किया ना अब मैं बदले में तुझे मौत ही दूँगी सिर्फ मौत और तुष्ट अपने कमरे में चली जाती है कि तभी उसे निशान में जलन होती है और वो अपने निशान की और देखती है वहीं दूसरी तरफ तुष्ट के निशान में भी जलन होती है और वहां पने पीली रोशनी प्रकट हो जाती है वक्त आ गया है अब कि तुम्हें तुम्हारे सच का पता चले अब देखें अगले एपिसोड में तुरिशा और तुष्ट के कमरे में एक पीली रोशनी प्रकट हो जाती है अरे ये क्या हो रहा है अरे मेरे इस निशान में इतना दर्द क्यों हो रहा है तभी रोशनी में से आवाज आती है अब समय आ गया है जब तुम्हें तुम्हारे सच का पता चलेगा बरसो पहले जो कहानी शुरू हुई थी अब तुम्ही को उसका इंतिकाम लिखना है और अचानक से वो रोशनी गायब हो जाती है ये सब क्या हुआ था अभी अब सब नॉमल हो जाता है तृशा शीशे के सामने खड़ी होती है क्या सच में मैं सुन्दर हूँ क्या मेरा भी जीवन लुटेरों की दुनिया से अलग और समान्य हो सकता है कि तभी तृशा की परचाई शीशे में नागिन बन जाती है यहे दीख तृशा बहुत तेज डर जाती है और पीछे मुड कर देखती है पर वहाँ कोई नागिन नहीं थी और त्रिशा वापस शीशे में खुद को देखती है और फिर से वहां त्रिशा की बजाए एक नागिन खड़ी थी यहे देख त्रिशा घबरा जाती है और चीखती है आँ! मुझी पंचाओ! मुझी पंचाओ! त्रिशा की चीक सुनकर नाइशा उसके कमरे में आ जाती है क्या हुआ त्रिशा, सब ठीक तो है न वो मेरे कमरे में कोई है कौन है यहाँ, मुझे तो कोई नजर नहीं आ रहा यहाँ एक नागिन है, वो वहाँ उस शीशे की पीछे तो यह नागिन अब तुम्हे भी परिशान करने लगी है कौन नागिन? कहीं वो पागल नीलम तो नहीं और उसे मेरे छूट का पता चल गया हो और शायद वो मुझे मारने आई हो घबराओ मत्रिशा, मैं हूना, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूँगी इस नागिन का खेल अब खत्म करना ही होगा और नाइशा अपने कमरे में चली जाती है और दूसरी और तुशार बहुत परिशान हो गया था एक तो इस निशान में मेरी जान ले ली है उपर से अभी जो यह सब हुआ, वो क्या था? आगर मुझसे क्या चुपाया जा रहा है? और शिया जो कह रही थी, क्या मतलब है उन सब का? और दूसरी की आँख लग जाती है सबने में दूसरी देखता है कि वो नाइशा के साथ जंगल में जा रहा है नाइशा उसके आगे आगे भाग रही है और वो नाइशा को पकड़ने के लिए उसके पीछे तौड रहा था तभी वो नाइशा का हाथ पकड़ लेता है और नाइशा भी मुस्कुरा देती है तभी तुशार नाइशा को कस कर गले लगा लेता है मगर देखते ही देखते तुशार नाइशा की बाहों में ही एक नाख की रूप में बदल जाता है और नाइशा तुशार को देखकर जोर से चिलाती है तुम मैं नाख हो जहरेले नाख जो सब को डसकर मार डालते हो तुम तुम मुझे भी खा जाओगे नहीं नाइशा, ऐसा नहीं है दूर रहो मुझसे, मैं किसी नाग से कैसे प्रेम कर सकती हूँ तुम साफ हो और मैं इंसान, चले जाओ यहां से नहीं नाइशा, रुको, मत जाओ, नहीं और तुशार की नीन से आख खुल जाती है वो घबरा कर बिस्तर से उठता है तो देखता है उसके बिस्तर पर नाग की कैचुली पड़ी हुई है यह, यह सब आकिर है क्या, आज मेरे साथ यह सब क्या हो रहा है मुझे मां से सब पूछना ही होगा नाइशा हाथ में चाकू लिए नीलम के कमरे की ओर बढ़ती है उस नाकिन ने मेरी जिंदगी इतनी उलचा दी है कि मैं अपनी एहम बात कैसे भूल गई अब वक्त आ गया है जश्ट मनाने का और नाइशा उस तीखे बड़े चाकू की ओर देखते हुए शेतानी हसी हस्ती है नाइशा नीलम का दर्वाजा खटखटाती है वक्त हो गया है बाहर आने का चल्दी आजाओ चल्दी नाइशा की अवाज सुनकर तुशार दवे पाउ बाहर आता है और नाइशा के हाथ में चाकू देखता है और उसे नीलम का दर्वाजा इस तरहे खटखटाता देख वह डर जाता है अरे ये नाईशा इतनी रात को मा के कमरे के बाहर क्या कर रही है कई नाईशा भी तो मेरे परवार को नुकसान नहीं पहुंचा रही तुशार चिलाता हुआ नाईशा की और कूथता है नाईशा नहीं मा को कुछ मत करना और तुशार नाईशा की ऊपर जा गिरता है तब ही नीलम और कनिश्क भी कमरे से बाहर आ जाते हैं सर्प्राइज! हापी बर्दे तुशार! तुशार चौक कर उठता है पर नाईशा जमीन पर ही गिरी रहती है ये सब क्या है मा? अरे बुद्धु नाईशा ने तो तेरे बर्दे के लिए सर्प्राइज प्लान किया था आज पूरा दिन उसको ये कमरा सजाने में लगा था क्या? फर मुझे तो लगा कि नाईशा चाकू लेकर आपको मारने आ रही है पागल है तू तो नाईशा चाकू मेरे लिए तेरे केक के लिए लाई थी आज मेरा बेटा अठारा साल का हो गया है तुशार और बाकी सब हस देते हैं और श्रया भी वहाँ आ जाती है और तुशार नाईशा का हाथ पकड़ कर उठाता है और कमरे को दीखता है तो वो बहुत ही सुन्दर सजाया हुआ था तभी नीलम तुशा के कमरे में जाती है आज तुशार का जनम दिन है और देखा जाए तो आज तुम्हारा भी जनम दिन है क्योंकि आज तुम मुझे वापस मिली हो तो आओ तुम दोनों भाई बहन मिलकर केक काटो क्या मैं आपके परिवार के साथ आपका नहीं हमारा परिवार कहो बिटिया ये सुनकर त्रशा को बहुत खुशी होती है और उसकी आँखों से आसो निकल जाती है और नेलम एक और केक लेकर आजाती है आज हमारी त्रशा का भी दुबधी है तो आज एक नहीं दो केक कटेंगे और तुशार और त्रशा केक काटती है उसी वक्त त्रशा की नजर तुशार के हाथ पर बंदी हुई उस पट्टी पर पट्टी है ये क्या इसकी भी ठीक उसी जगे पर पट्टी है जहां मेरा निशान था और तुशार केक का पीस कट करता है श्रिया खुश होकर केक खाने के लिए मूँ खोलती है मगर तभी तुशार श्रिया से पहले नाईशा को केक खिलाता है हाँ बेटा आज तो ये दोस्त है मगर कल शादी होने के बाद तीवी बीवी बन जाएगी फिर देखना रोज चाकू दिखा कर ये कैसे डराएगी तुझे सब हस्ते हैं फिर जैसे ही तुशार श्रिया को केक खिलाने जाता है तुश्रिया उसके हाथ को धका मार कर अपने कमरे में चली जाती है तुशार को इस बात का बुरा लगता है मगर नाईशा तभी तुशार को एक तौफा देती है हरे वा तौफा मेरे लिए इसे अभी खोलता हूँ और तुशार तौफा खोलता है तो उसके अंदर एक पुरानी नोटबुक और पैन मिलता है ये सब क्या है नाईशा? मेरे लिए हमारी दोस्ती से कीमती कुछ भी नहीं है ये वही नोटबुक और पैन है जिससे मैं तुम्हें अंग्रेजी सिखाती थी और यहीं से शिरुवात हुई थी हमारी दोस्ती की तुशार ये सुनकर इमोशनल हो जाता है और रोते हुए नाईशा को गले लगा लेता है तभी नीलम बोलती है ओ अब बस भी करो सारा प्यार अभी कर लोगे क्या? चलो अब जाकर सो जाओ, कल सुभर शादी की धेर सारी तयारी भी करनी है और सब सोने चले जाती है और श्रिया से मिलने तरुन उसके कमरे में जाता है बाबा ने कहा कि हमारे पास समय बहुत कम है श्रिया जो भी करना है जल्दी करना होगा जानती हूँ, मैं भी मेरी मां से मिलने को बहुत बिताब हूँ और तरुन वहां से बाहर आता है, तभी तरिशा उसे देख लेती है तरुन, तुम यहां? और यह क्या भेश बना रखा है? और तरुन तरिशा को सारे बात बताता है इसका मतलब है तुम्हारे और मेरे तुश्मन एक ही है तरुन हमें अब मिलकर काम करना होगा और तरुन तुरिशा का हाथ थामकर हा कर देता है श्रया सबके सोने के बाद हॉल में चकर लगा रही थी कि तभी कोई आकर हॉल में वहां वही चावी जान बूझ कर गिरा देता है फिर श्रया की नजर टेबल के पीछे पड़ी उस रहसे मई चावी पर पड़ती है श्रया इधर उधर देखती है और चावी उठा लेती है और उस तस्वीर के पांस जाकर उसमें चावी लगाने की कोशिश करती है मगर हर बड़ी में उससे फिर से चावी गिर जाती है और श्रया जैसे ही चावी उठाने लगती है उसके सामने तुशार खड़ा होता है यह देख श्रिया खबरा जाती है और चावी तुरंट छुपा लेती है श्रिया तुम यह क्या कर रही हो? तुम सोई नहीं अभी तक? तुशार मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और तुम्हें किसी और का होते हुए नहीं देख सकती हूँ प्लीज आज तुम कुछ भी करके मुझसे शादी कर लो मुझे भी तुम बहुत पसंदर श्रिया नाइशा दूर खड़ी होकर यह सब देख रही थी और उसे श्रिया के लिए बहुत पश्तावा होता है मुझे ही अब कुछ सोचना होगा अब ये चाबी मेरे हाथ में आ गई है और ये तुशार भी आगले दिन घर में शादी की तयारिया शुरू हो गई और नीलम नाइशा के लिए शादी का जोड़ा लेकर आती है बेटा ये वही जोड़ा है जो मैंने अपनी शादी में पहना था मैं चाहती हूँ तुम आज इसे पहनो और नाइशा ये देखकर रो देती है माजी आप बहुत अच्छी है तुम भी तुँ अच्छी हो बेटा और फिर नीलम तृशा के पास जाती है नीलम तृशा को एक बहुत सुन्दर से गाउन ड्रेस देती है काव्या बरसो बात तुम मुझे मिली हो मैं चाहती हूँ आज शादी में तुम सबसे सुन्दर लगो बिल्कुल मेरी परी जैसी और तृशा ड्रेस देखकर बहुत खुश हो जाती है नाइशा श्रिया के कमरे में जाती है क्यों आई हो तुम यहाँ पर? हाँ, मिल गया चैन मेरे प्यार को जीन कर ऐसी बात नहीं है श्रिया, मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी और तुशार की ही शादी हो क्योंकि तुशार तुम से प्यार करता है, मुझ से नहीं मगर कैसे तुशार तो कुछ बोल ही नहीं रहा मैंने सब सोच लिया है ये शादी का जोड़ा मुझे माजी ने दिया है आज मंडब में तुम इसे पहन कर आना और खुंगट कर लीना ताकि किसी को पता ना चले तुशार अपनी माँ से बहुत प्यार करता है तो मैं भी उसे इस पारे में कुछ नहीं बताऊंगी अरे वाह ये तो अपने आप ही मुझे शादी का लड़ू मिल रहा है कितनी बेवकूफ है तु नाईशा बेबी और श्रेया ऐसा ही करती है और नाईशा खुद श्रेया के कपड़े पहन कर घूंगट कर लेती है वहां मंडप में तुशार दुला बनकर बैठा था और नाईशा और तुशार श्रेया को दुलन बनाकर मंडप में ले आती है तुशार श्रेया को नाईशा समझता है मूर्ख नाइशा ये तुने क्या किया तुने तेरे ही प्यार को मेरे हाथों मरने के लिए छोड़ दिया फागल श्रेया नाइशा की जगह तुशार के बगल में आकर बैठ जाती है तुशार श्रेया का हाथ पकड़ लेता है बहुत सुन्दर लग रही हो तुम श्रेया कुछ नहीं बोलती ओ ओ तुम शर्मा रही हो तभी पंडित के हाथ से श्रेया के ऊपर कुछ गरम घी के छीटे गिर जाती है और श्रेया पंडित पर बहुत तेज चिलाती है क्या रे पंडित पागल हो गया है क्या ये क्या है, मुझे जला कर मार डालना चाहता है रुख जा, तुझे अभी बताती हूँ माफ करना बेटा, पर मैंने जान बूच कर कुछ भी नहीं किया था नाइशा शान्त हो जाओ, तुम ऐसे गुस्ता क्यों कर रही हो पंडिजी से बस गलती से घी दूंबा गिर गया था अरे, ये मैं क्या कर रही हूँ, मुझे शान्त रहने का नाटक करना होगा सबको यही लगता है कि गुंगट के नीचे वो नाइशा है, तो मुझे उसकी तरह बिहेव करना होगा माफ करना पंडिजी, वो में थोड़ा डर गई थी इसलिए और शादी शुरू होती है, तब ही नैना सबको जूस दे रही थी और उसके हाथ से नाइशा के कपड़ों पर जूस गिर जाता है सौरी श्रियादीदी, पर मैंने चान बूच कर आप पर जूस नहीं किराया था अरे पागल कोई बात नहीं, ये तो हलका सदाग है, तो डर मत तो शाहर ये सब दीख रहा था अरे वा, आज सूरज के दिशा से निकल लहा है नदी जैसी शांत नाईशा में आज गुस्टे का तूफान आ रहा है और तूफान जैसी शेया आज इतनी शांत और समझदा लग रही है उस तो गरवड है अब आप अगली रस्म के लिए अपने स्थान पर खड़े हो जाएए और जैसे ही श्रेया खड़ी होती है उसका घूंगट जरा सा हर जाता है और तुशार यह देख लेता है कि दुल्हन के जोडे में नाईशा नहीं बलकि उसकी जंगर श्रेया है अच्छा तो ये बात है वा नाईशा वा आस तुमने मेरे खुशी के लिए इतना बड़ा त्याग कर दिया वरवदो वरमाला पहनाएए बस थोड़ी देर में मैं इस परिवार की बहु बन जाऊंगी और तब मुझे उन शक्तियों को प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा और तुशार वरमाला हाथ में लेकर श्रया की और हाथ बढ़ाता हुआ मंडप से बाहर निकल जाता है और सामने खड़ी नाईशा की गले में वरमाला डाल देता है यह दीख कर सभी चौक चाते हैं ये क्या कर रही हो तुम तुशार? ये श्रया है. नाईशा तो वो रही मंडप में. और तभी नाईशा अपना घूंगट उठा कर तुशार को कहती है, तुशार ये तुम मैं हो, तुम्हारी श्रया तो वो रही. बस करो तुम दोनों. और तुशार नाईशा के सामने घुट अपनों के बल बैट कर अपनी जीप से अंगूठी निकाल कर नाइशा को देता है। नाइशा से प्यार करने लगा हूँ। तस्वीर के पीछे रखा एक चमकीला पत्थर नजर आता है। श्रया उसे बाहर निकाल लेती है। तो यहां है तु मेरी जन्नत की चाबी। अब देख कैसे मैं नागिन और इसके परिवार को मज़ा चकाती हूँ। नाइशा और तुशार की शादी हो जाती है और वो नीलम और कनिश्क से आशिरवाद लेने जाती है। तभी तुशार रुख जाता है। मा पहले मुझे एक बात जाननी है जो श्रया ने मुझे बताई थी। नीलम कुछ बोलती उससे पहले ही श्रया बाहर जोर से हसते हुए आती है। और श्रया अपने अस्वी रूप में आ जाती है। यह दीख सब हैरान हो जाती है। यह सब क्या है श्रया तुम्हें एक नागिन हो। चुपकर बोल बोल कर तुने मेरा दिमाग खा लिया है अब मैं तुम सब को नरग में भेज दूँगी और मेरी मा को वहां से आज़ाद कर दूँगी। और श्रया शक्तिशाली मनी को हाथ पर रखती है और वो सब पर वार करती है मगर मनी का जादू चलता नहीं है पर श्रया बार बार कोशिश करती है। यह क्या हो रहा है यह मनी काम क्यों नहीं कर रही। तभी नीलम और कनिश्क हसने लग जाते हैं। तो नीलम आखिर वो चोर सामने आही गया सही कहा कनिश्क, मुझे तो श्रिया पर शुरू से ही शक था तुम दोनों क्या फुस्फसा रहे हो और यह मनी काम क्यों नहीं कर रही कनिश्क फ्लाश पैग याद करता है उस दिन कनिश्क को ही उस हौल में श्रिया की गिरी हुई वो चाबी मिली थी जिसे उठा कर उसने नीलम को दिया था ये तुम्हें कहा मिली असली चोर यहीं हमारे घर में है और वो तस्वीर के पीछे रखी मनी का सत जानता है अब हमें जाल बिछाना होगा और कनिश्क ने ही कल रात को वहां ये चाबी किरा दी थी ताकि उसे पता लगे कि ये सब कौन कर रहा है और फिर वहां तुम्हें आता देख मैं और कनिश्क समझ गए थे बस तुम्हारे सामने आने का इंतजार कर रहे थे इतना बड़ा धोका मेरे साथ इसी धोके से तुमने मेरी मा को भी नरक में कैद किया था पर मेरा तुम दोनों कुछ नहीं बिगार पाओगे और श्रेया विशाल रूप धारण कर नीलम पर वार करने लगती है श्रेया नीलम को जकर लेती है अगर तुम तुम्हारी नीलम की जान पजाना चाते हो तो वो जादूई मणी मेरे हवाले कर दो पर श्रेया नीलम पर अपनी जहर से लगातार बार बार वार करती है और नीलम जमीन पर मूर्शित होकर गिर जाती है गनिश्क अब वो मणी मेरे हवाले कर दे वरना मैं तेरे पूरे परिवार को निगल जाऊंगी श्रेया हूं मैं श्रेया सदी की सबसे जहरी ली नागिन सर्पकन्या की बेटी मेरे जहर से आज तक कोई नहीं बच पाया है तब ही नीलम खड़ी होकर जोर-जोर से हसने लगती है कौन सा जहर श्रेया? ये क्या? तुम मेरे इतने खतरनाग वार से कैसे बच गई हो? श्रेया, जिस सर्पकन्या की तुम बात कर रही हो उसे तो हमने कप का हरा दिया था? और तुम ही शायद पता नहीं है तु मेरा कुछ नहीं बिगार सकती और नीलम अपने नागिन रूप में आ जाती है और नीलम और श्रेया में लडाई हो जाती है कहीं इन नागिनों के लडाई में मैं कुछ ली गई तो? नहीं, मुझे समझदारी से काम लेना होगा और त्रिशा मौका देखकर वहां से गायब हो जाती है तब ही काग राज ये सब देख रहा था अरे, ये क्या? ये लोग तो श्या को मार डालेंगे मुझे इनका ध्यान भटका ना होगा और काग राज सब के उपर उड़ता हुआ चोच मारने लगता है नाइशा ये सब देख रही होती है मगर तब ही नैना नाइशा के सामने आ जाती है दीदी, मैं हो ना? इसे मैं देखती हूँ और नैना नजर बचा कर मोरनी के रूप में आ जाती है और काग राज पर वार करने लगती है और कागराज को वहां से भगा देती है और नीलम लड़ते हुए अपने सिर पर हाथ लगाती है और उसके हाथ में एक चमकीली मनी आ जाती है और जैसे ही श्रिया वो मनी देखती है वो नीलम पर हमला कर देती है पर तभी नीलम मनी का वार श्रिया पर करती है और श्रिया चलने लग जाती है आह आह नहीं ये मुझे क्या हो रहा है नहीं मैं हार नहीं सकती हूँ श्रिया तुम भी अपनी मा की तरह ही इस पवित्र शक्ती का गलत फाइदा उठाना चाहती थी अब तुम्हारी जगह भी सिर्फ नर्क में ही है और देखते ही देखते श्रिया नर्क की आग में जल जाती है और नीलम और करनश की ये सब देख कर बहुत खुश होते है क्या नर्किस नागिन का जहर तो माची ही नर्किस है ये सब मैंने अभी क्या देखा था मा क्या आप एक नागिन है हाँ बेटा मैं एक नागिन हूँ और तुम नागिन की ही बेटे हो आज तुम्हारे अठारवे जनन दिन पर तुम्हें तुम्हारी सभी नाक शक्तियां मिल गई है नाइशा चौक कर ये सब सुनती है नाईशा बेटा, मैं जानती हूँ, तुम्हारे लिए ये सब बहुत अजीब बात है मगर यही सच है कि हमारा परिवार एक नाग परिवार है तुम मुझे बिलकुल मेरी बेटी जैसी लगी, इसलिए मैंने तुम्हें कुछ नहीं बताया मुझे माफ कर दो नाईशा माजी, मुझे भी आपको एक बात बतानी थी हाँ, मगर उससे पहले मैं तुम सबको एक और सच बताना चाहती हूँ नीलम खुश होकर तृशा को आवाज लगाती है तृशा बेटा, तृशा, कहा हो तुम? अरे, कहा चली गई? अभी तो यही थी, तृशा और तभी तृशा वहाँ आ जाती है ची मा, मैं वहाँ चली गई थी नाईशा, तुशार, इससे मिलो यह तृशा नहीं, मेरी और कनिश की बेटी काव्या है यानि नर्गिस नागिन और नागेश नाग की बेटी काव्या मैंने अभी तक यह बात छुपा के रखी थी ताकि सबें आने पर बताऊंगी तृशार, यह तुमारी ही वहन है क्या मेरी वहन? नाईशा यह सुन्ते ही चौक जाती है और घबरा कर नीचे गिर जाती है तृशार, नाईशा को पकड़ते हुए नाईशा, नाईशा, क्या हो तुम्हें? और तृशा, नाईशा को पानी देती है नाईशा तृशा की और देखती है अगर यह काव्या है तो मेरी साथ मेरी वो दोस्त कौन है? कौन है यह बहरूपी लड़की जो खुद को काव्या बता रही है क्योंकि असली कावया तो अंदर कमरे में सो रही है मुझे सब को सच पताने से पहले इस त्रिशा और नकली कावया का सच पता लगाना होगा नाईशा कमरे की खिड़की के पास खड़ी होती है आखिर ये त्रिशा इतना बड़ा जूट क्यों बोल रही है खुद को कावया बताने से उसे क्या मिलेगा नाईशा और कावया बहुत अच्छी सहेलिया थी दोनों बाग में बैठी हुई थी नाईशा अगर मैं कभी मुसिबत में पड़ी तो क्या तुम मुझे बचाने आओगी हाँ कावया हाँ तुम जहां कही भी होंगी मैं तुम्हें जुरूर बचाने आओंगी वैसे भी ये जिंदिगी तुम ही ने मुझे दी थी और नाईशा फ्लैश बाक में जाती है एक बार कावया को किसी के रोने की आवाज आती है और कावया देखती है तो एक गुफा के पास एक नागिन खायल पड़ी थी जो नाईशा थी और काव्या उसकी जान बचाती है तब से काव्या और नाईशा में गहरी दोस्ती हो गई थी नाईशा रोती है और उसका आसू फिर से काव्या के ऊपर गिरता है और काव्या को होशा जाता है मा और वहाँ उस और नीलम को बिचैनी होने लगती है नाईशा तुरशा के पास जाती है कौन हो तुम? अरे ये तुम कैसे बाते कर रही हो भाबी? मैं हूँ काव्या, तुरशार की बेहन जूट मत बोलो, मैं अच्छे से जानती हो कि तुम काव्या नहीं हो अब सच-सच बताओ तुम कौन हो और यहाँ क्या करने आई हो वरना मैं मा जी को सब सच पता दूँगी और तुरशा घबराकर नाईशा के उपर हमना करके उसे बेहोश कर देती है तरुन, तुम कहा हो? और तरुन भी वहाँ आ जाता है बहुत बड़ी करबर हो गई है तरुन इस नाईशा को पता नहीं कैसे पता चल गया है कि मैं काव्या नहीं हूँ इस मकसद के इतने करीब आकर हम हार नहीं सकते तरुशा हमें उस मड़ी तक पहुँचना होगा उसके बाद मैं वो मणी बाबा को दे दूँगा और तुम भी अपनी अम्मा का बदला पूरा कर लेना पर मैं अकीले ये सब कैसे करूंगी चिंटा मत करो मैं भी यहीं आ जाओंगा तुम मुझे अपना दोस्त बता देना और अगले दिन नाईशा को कमरे में होश आता है और नाईशा को याद आता है कि उसने बेहोशी की हालत में तरुन और तुम और तुम बाते सुन ली थी मुझे पहले पूरे सच का पता लगाना होगा तुम नीलम को तरुन से मिलाती है मा जब मैं आपसे नहीं मिली थी तब इसी ने मेरा ध्यान रखा था थांक यू बेटा और तुम नीलम के पास बैठ जाती है मा मैं आपका सिर सहला दू हाँ बेटा क्यो नहीं और तुम नीलम का सिर सहलाने लगती है तो यहीं छिपा रखी है ना तुने वो चमतकारी मणी दिल तु करता है तेरा सिर फाड़ कर इसमें से मणी निकाल लो तभी तुरिशा के हाथ को जोरदार छटका लगता है आह यह क्या है क्या हुआ काव्या कुछ नहीं मा मैं अभी आती हूँ और तुरिशा बाहर चली जाती है मैं इस मनी कुछो नहीं पा रही हूँ ऐसे मैं इसे हासिल कैसे करूंगी और तुरिशा अपनी अम्मा को याद करती है और अम्मा भी वहीं आ जाती है अम्मा आज वो मनी मेरे इतने करीब थी मगर मैं उसे छू भी नहीं पाई अच्छा तो ये बात है मेरे पास एक योजना है अम्मा कुछ बोलती है उससे पहले तुरिशा नाखिन रूप में बतल जाती है ये देख अम्मा खबरा जाती है मेरे पास अब थोड़ा ही समय बचा है मुझे जल्दी ही नीलम से वो मनी हासल करनी होगी और तुरिशा सामाने रूप में आ जाती है ये सब क्या है अम्मा मैं नाखिन रूप में कैसे आ गए मैं तो आपकी तरहें एक इंसान हूँ नहीं तुरिशा ये तो केबल छलावा है किलविक्ष बाबा ने तुझे कुछ ऐसी शक्तियां दी है जिससे तु नागिन होने का चल कर सके क्योंकि काव्या भी एक नागिन ही थी अत्रशा घर लोट जाती है फिर अम्मा भी फेश बदल कर नेलम के घर जाती है नेलम दर्वाजा खोलती है जैसे ही नेलम दर्वाजा खोलती है अम्मा की नजर नेलम पर पढ़ती है और उसे कुछ पुरानी बाते याद आती है नीलम कुसुम के घर जाकर मस्ती करती थी और कुसुम नीलम के घर जाकर दोनों स्कूटी पर बहुत मज़े करते थे और अम्मा की आँखों से आसु जलग जाता है अरी आप रो क्यों रही है? तभी कनिश्क भी बाहर आता है कनिश्क को देखते ही अम्मा की आँखों में बदले की आँख फिर से जल उटती है ये घड़ी कमजोर पढ़ने की नहीं है कुसुम तुझे अपने साथ हुए धोके का बदला तो लेना ही होगा प्यार तु तु भी करती थी कनिश्क से मगर तुझे क्या मिला? मौत और लुटेरो जैसी जिन्दगी? कौन है आप? मा ये अम्मा है इन्होंने ही मुझे इतने सालों तक पाला था आए अंदर आए बहुत बहुत शुक्रिया आपका अम्मा अपसे आप भी यही रहे और इस तरहें देखते ही देखते तरुन और अम्मा भी एक ही गर में आ गए कहानी अब अपने अंजाम की और बढ़ रही है आखरी चैप्टर देखने के लिए आप सभी युही जुड़े रहें अब देखिए आगे इस नकली काव्या के चकर में मेरी काव्या को तु भूल ही गई अगर माजी और काव्या को मैं मिला दूँ तो इस त्रिशा का जुड़ तो अपने आप सामने आ जाएगा और नाईशा रसोई में नीलम के पास जाती है और उदास चहरा बनाती है क्या हुआ नाईशा बीटा माजी देखे न वो मेरी दोस्त कल से कुछ भी नहीं खा रही है अच्छा ऐसे केसे नहीं खाएगी मैं उसे अभी खाना खिलाती हूँ और नीलम खाना लेकर काव्या के कमरी की ओर बढ़ती है त्रिशा ये सब दूर खड़ी होकर दीख रही थी जिरूर ये नाईशा की चाल है मुझे नीलम को वहाँ जाने से रोकना होगा और नीलम जैसे ही दर्वाजा खोलने लगती है तभी अम्मा अपने हाथ पर गरम चाय किरा लेती है जिसकी वजह से वो जोर से चीखती है आँ, मर गई रहे त्रिशा को वहाँ से गुजरता दीख नीलम खाना त्रिशा को पकड़ाओकर काव्या के पास भेजती है और खुद अम्मा के पास जाती है त्रिशा काव्या के पास जाती है कौन हो तुम? मैं तुम्हें नहीं चानती और ना ही मेरी तुमसे कोई दुश्मनी है लेकिन अगर तुम्हारी वजह से कोई गरबर हुई तो मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगी अरे, ये क्या कर लिया आपने? इधर हात लाइए, मैं बरफ लगाती हूँ और नीलम अम्मा के हाथ पर बरफ लगाते हुए कुछ ऐसा देखती है जिसे देखकर चौक कर खड़ी हो जाती है नीलम देखती है कि अम्मा के हाथ का एक नाखोन गायब था कौन हो तुम? तुम वही हो ना? और मेरे बच्ची कहा है? बेहन जी यह आप कैसी बाते कर रही है और नीलम चीक चीक कर रोनी लगती है मुझे मेरी बच्ची लोटा दू मुझे मेरी बच्ची लोटा दू प्लीज नीलम की आवाज सुनकर सब बाहर आ जाती है मा? मा क्या हुआ तुम्हें? अमा त्रशा को पूरे बात बताती है अरे मा, ये नाखून तो इनका कमरे की खिड़की में आ गया था मैं उस वक्त वही थी और नीलम अपने आप को संभालती है सब वहाँ से चले जाती है अमा, मैंने शूट तो बोल दिया मगर ये नाखून की कहानी क्या है? कुछ नहीं त्रशा अब ध्यान से मेरी बात सुनो मुझे लगता है कि हमें नीलम पर अंदर से वार करना होगा अंदर से मतलब? नीलम की ताकत उसका परिवार है जब तक नाईशा, तुशार, कनिश्क उसके आसपास है हमचाल नहीं चल पाएंगे तुम सबसे पहले तुशार को रास्ते से हटाओ जिससे नाईशा भी खुद बखुद कमजोर पर जाएगी और त्रशा ऐसे ही करती है रात मी नाईशा और तुशार कमरे में बैठे थे आज नाईशा को मूनलाइट दिनर करवाता हूँ वैसे भी इन दिनों बिचारी ने बहुत को सहा है और तुशार कोई बहाना लेकर घर से बाहर जाता है तुशा भी तुशार के बाहर जाने का इंतजार ही कर रही थी और जैसे ही तुशार बाहर निकलता है त्रिषा नायशा के कमरे को बाहर से बंद कर देती है और बाहर जाकर तुषार का पीछा करती है तुषार जैसे जैसे आगे चल रहा था तुषा भी ठीक उसके पीछे थी जो कभी नागिन रूप में आ रही थी और कभी इंसानी रूप में तभी तुशार को शक हो गया और वो बेड के पीछे छिप गया कहा गया वो अभी तो यहीं था और तभी तुशार बाहर निकल कर देखता है अरे काव्या तुम मुझे लगा कोई चोड मेरा पीछा कर रहा है मैं वो मैं भाई मैं ही थी बताओ क्या हुआ इतनी रात को तुम यहाँ मैं यहाँ आपको मारने आई हूँ यह क्या बोल ला यो काव्या तुम और अचानक से तुरका पाव फिसल जाता है पर तुशार तुरंट तुर्ण तुर्ण तुरका हाथ पकड़ लेता है दोनों ने एक दूसरे के निशान वाले हाथ को पकड़े हुआ था जैसे ही दोनों की निशान एक दूसरे के पास आते हैं आसमान में एक जोर से बिचली कड़कती है और उनके हाथ के दोनों निशान एक होकर एक चक्र बना लेते हैं और वो बड़ा चक्र आकार एक भविश्यवानी करता है। तो आखिर आ गई वो घड़ी, जब तुम दोनों को एक होना था। तुरिशा, तुशार, अब तुम तुम्हारा सज जानोगे, कि आखिर तुम कौन हो, और तुम्हारे इस निशान का मतलब क्या है। तुरिशा और तुशार एक दूसरे की और देखते हैं। और देखते ही देखते उस जगह पहुच जाते हैं, जहां कनिश्का और करण का खून हुआ था। अब देखिए हमारे आने वाले महा एपिसोड की कहानी में। पिछले एपिसोड में आपने देखा कि तुरिशा घर में नकली काव्या बनकर आराम से घूम रही है। और नाईशा को ये बात सताने लगती है। नाईशा काव्या का सर्च नीलम को बताना चाहती है, मगर तुरिशा शालाकी से उसे रोक देती है। और फिर वो तरुन और अम्मा को भी अपने ही घर में ले आती है। रात में तुरिशा तुशार पर हमला करने जाती है और वहीं दोनों की हाथ पर बने निशान मिलते हैं। अब देखिए आगे की कहानी। तुरिशा और तुशार के निशान से वहाँ एक तेज रोश्नी चपट हो जाती है, जिसके अंदर तुरिशा और तुशार चले जाती हैं। और दोनों उस जगह पहुशती हैं, जहां कनशका और करन पर अम्मा ने हमला किया था। तुरिशा और तुशार ये सब अपनी आँखों से देखती हैं। ये सब क्या हो रहा है? और मैंने शायद ये पहले भी देखा है, मगर कहाँ? तभी तुरिशा को ध्यान आता है कि जब काव में नीलम उसे अस्पताल ले गई थी, तब उसने भी वहाँ ये सब देखा था, और बेहोश होने की वज़े से वह सब भूल गई थी। और तभी कनशका तुशार की और देखकर चलाती है। आ गया बेटा तु, अपनी माँ को बचा ले, तीख पुतीरी बेहन को ले जा रही है। तुशार ये देखकर डर जाता है, और तभी उसे वहाँ कनशक और नीलम भी नजर आती है। माँ बाबा यहाँ? तुशार को कुछ भी नहीं समझ आ रहा था कि वहाँ क्या चल रहा है। उसके होश उड़ जाते हैं, और दोनों चक्र से वापस समय में लौट आते हैं, और दोनों एक दूसरे के बारे में कुछ बाते भूल जाते हैं, फिर ट्रिशा बेहोश हो जाती है तुशार ट्रिशा को उठा कर घर ले आता है क्या हुआ काव्या को? पता नहीं मा, हम दोनों घुमने गए थे और ये चाना की बेहोश हो गई और तुशार वहाँ से चला जाता है कनिश्क अम्मा के कमरे के पास से गुजर रहा था कि तभी उसे अम्मा के कमरे में रखी वो के अक्षर के निशानी नजर आती है और उसे देख कर कनिश्क चौंक जाता है नीलम तुमने काव्या के अम्मा को भी या घर में रुकने के लिए क्या दिया और उस लड़के को भी हाँ तो क्या हुआ कावया ने बताया ना कि वो उसका ध्यान रखती थी तो ऐसे तो अम्मा के बहुत ऐसान हुए ना हम पर नीलम कावया का सच पता लगने से पहले हमने देखा था कि वो एक लोटेरी थी और उसका ध्यान अतने वाली अम्मा भी एक लोटेरी ही होगी कनिश्क के के निशानी नीलम के हाथ में देखता है मैंने तो यह सोचा ही नहीं कनिश्क हमें अब सतर्क रहना होगा और सब के सोने के बाद अम्मा त्रशा के कमरे में जाती है और तुरिशा के बगल में बैठ जाती है अमा, मैंने आज कुछ अजीब सा देखा था क्या देखा था तुने मेरी बच्ची? पता नहीं, एक लड़का लड़की के पास दो बच्चे थे और काले कपड़े वाले औरत उनसे वो बच्चे छीन रही थी और हाँ, उनके हाथ पर भी ठीक वैसा ही निशान था जैसे मेरे हाथ पर है उनस सबका क्या मतलब था, अमा? नहीं, ये लड़की सचाई तक नहीं पहुचनी चाहिए मुझे फिर से कोई कहानी बनानी होगी तृशा, तुम इस नागिन को नहीं जानती हो ये तुम्हारे दिमाग के साथ खेलने की कोशिश करेगी ताकि तुम्हारी जान के बदले ये मणी की शक्तियां बढ़ा सके चान? पर मेरे चान क्यों? क्योंकि तुम एक पवित्र आत्मा हो और तुम्हारी बली से ही मणी की शक्तियां बढ़ेंगी तो अब हमें क्या करना होगा? अब जो करना है बाबा किलविक्षी करेंगे तुम बस जैसा जैसा मैं कहूं ठीक वैसा ही करती रहो और अम्मा वहाँ से चली जाती है अगली सुभ़ नीलम त्रशा के कमरे में जाती है और उसका सर सहलाती है तब ही नीलम की नजर त्रिशा के हाथ पर बने निशान पर पड़ती है काव्या की हाथ पर ही निशान? ये निशान तो जाना पहचाना सा है नीलम कुछ सोचती मगर उससे पहले त्रिशा को होश आ जाता है मा, मुझे आपसे कुछ कहना है और तृशा नीलम को तरुण से मिलाती है मा, मैं और तरुण एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और मैं तरुण से शादी करके हमेशे आपके पास ही रहना चाहती हूँ नीलम ये बात सुनकर बहुत खुश होती है और सब को बुलाती है कनिश्क हमारी काव्या तरुन से शादी करना चाहती है तो आज ही मंदिर में इनकी भी शादी करवा देते है सब खुश होकर शादी की तैयारिया करने लगते हैं कि तभी कनिश्क और नीलम के पास तुशार और नाइशा आती है मा मुझे आपसे कुछ पूछना था हाँ तुशार पूछो ना ऐसे घबरा क्यों रहा है आज तो तेरी बहन की शादी है तुझे तो खुश होना चाहिए मा करिश्का कौन है और करन कौन था नीलम ये सुनकर घबरा जाती है तुझे किसने बताया ये सब मा मुझे अजीब अजीब चीज़े नजर आती है आपने आखे मुझे क्या क्या चिपाया है मैं एक नाग हूँ आप दोनों नाग नागिन है आपने मुझे चिपाया मैंने कुछ नहीं का मगर मैं कौन हूँ मेरे साथ ये सब क्या हो रहा है आज मुझे ये जानना ही होगा बस करो नीलम आज वक्त आ गया है कि तुशार पूरा सच जाने हाँ बताइए मुझे मुझे कुछ अजीर सी चीज़े नजर आती है और मैंने आप दोनों को भी वहाँ हॉस्पिटल में देखा था और तुशार उन्हें पूरी बात बताता है तुशार बेटा तुम मेरी बेहन कनिश्का के बेटे हो ये सुनकर तुशार चौक जाता है बरसों पहले किसी ने तुम्हारे माबाब को मार डाला था और वही तुम्हारी सगी बेहन को अपने साथ उठा ले गई थी उस दिन से ही हमने तुम्हें अपने बच्चे की तरह पाला और फिर इंसाने जन्दिगी जीना शुरू किया क्या मेरे माबाबा मर चुके है तुशार बेटा कनिश्का और करणका उसी ने खोन किया है जिसने तुम्हारी बेहन को चुराया था हम भी सालों से उसे तलाशने की कोशिश कर रहे है नियती भी क्या खुब खेल खेल लही है बेटा तुम्हारे एक बेहन काव्या तो हमें मिल गई मगर ना जाने तुम्हारी दूसरी बेहन कहा है आपने तो बिल्कुल मुझे अपने बच्चे की तरफ आला मा बाबा मुझे माफ करना मैं आप पर गुसा कर रहा था और कनिश्क तुशार को गले लगा लीता है और निलम भी तुशार से गले लगती है यही सही वक्त है मुझे भी काव्या का सच माची को बता देना चाहिए कब तक वो लड़की इन्हें मुर्क बनाती रहेगी नाईशा कुछ बोलती की तभी तुशा वहाँ आ जाती है मा मैं शादी में क्या बेनो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है और निलम तुशा के साथ बाहर चली जाती है अमा किलविक्ष के पास जाती है और उसे सारी बात बताती है शाबाश कुसुम तुने क्या सही चाल चली अब तो शाव थरुण की शादी कराने के लिए वहाँ पंडित बन कर मैं जाओंगा और फिर वो दाग मड़ी मेरी होगी चिंता मत कर बुढ़े सब शादी की तयारियों में लग जाते है कि तभी तरुन तरुण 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 के कमरे में आता है किस नी कहा तरुण मैं तुम से प्यार नहीं करती मैं तुम से बहुत प्यार करने लगी हूँ चाहिए अम्मा और तुम्हारे बाबा का मकसद हो मगर नियती इसी बहाने हम दोनों को मिला रही है मैं भी तुम से प्यार करता हूँ तरुण और दोनों गले लगती है तभी वहाँ नीलम आ जाती है अरे रुख जाओ, सबर करो दोनो थोड़ी देर में शादे होने वाली है है ना? और नीलम तृशा को दुलन की तरह सजाती है और आइने के सामने खड़ा कर देखती है कि तभी उसे पीछे काली कपडों में अम्मा की परचाई नजर आती है मगर वहाँ कोई नहीं होता अम्मा दूर खड़ी यह सब देख कर हस रही थी अब आएगा असली मजा मैं भी इसी तरह तड़वी थी अपने प्यार के लिए नीलम नीलम तृशा को लेकर मंडप में जाती है जहां तरुन दूला बना बैठा था और केलविक्ष भी वहाँ नकली पंड़ित बना हुआ बैठा था और अम्मा भी वही खड़ी थी तृशा मंडप में बैठ जाती है इससे पहले कि यह नकली काव्या काव्या बनकर इस घर को निगल जाए मुझे इसका सच सब के सामने लाना ही होगा और नाइशा एक चाल चलती है नैना तुम ये वर्माला काव्या की कमरे में चिपा दो और नैना ऐसा ही करती है वर्माला लाईए पर किसी को भी वर्माला नहीं मिलती तभी नाइशा बोलती है अरे ध्यान आया वो तो शायत काया दीदी के कमरे में ही रह गई है अच्छा अच्छा कोई नहीं मैं जाकर ले आती हूँ और नीलम काव्या की कमरे में वर्माला लेने जाती है त्रिशा ये सब देख रही थी और वो घबरा कर तरुन को इशारा करती है और तरुन कागराज को संदेश भेजता है कागराज नीलम पर नज़र रख अगर लगे की खेल खड़ाब हो रहा है तो अपनी चाल चल देना नीलम काव्या के कमरे में जाकर वर्माला उठा लेती है और उसी वक्त काव्या को भी होश आ जाता है नीलम वर्माला लेकर जाने ही वाली थी कि तब ये काव्या बोल पड़ती है मा, मा, कहा हो तुम, मेरी मदद करो मा नीलम ये सुनकर पेचैन हो जाती है और काव्या की और बढ़ती है और सामने लेटी हुई काव्या के चेहरे पर धके हुए उस कपड़े को हटा देती है और नीलम देखती है कि कपड़े के पीछे काया नहीं बलकि असली काव्या का चेहरा होता है नीलम के हाथ से वर्माला नीचे गिर जाती है काव्या, अगर ये काव्या है तो बाहर मंडब में बैठी वो लड़की कौन है और नीलम काव्या के सिर पर हाथ फेरती है काव्या, नीलम के हाथ लगाती ही उठ खड़ी होती है मा, कहां थी तुम? मैं सालों से तुम्हारी तलाश में भटक रही थी नीलम काव्या का चहरा देखकर काव्या को याद करती है काव्या, मेरी बच्चे और नीलम काव्या को गले लगा लेती है और तभी वहाँ नाईशा भी आ जाती है नाइशा अगर ये काव्या है तो वो बाहर बैठी वो लड़की कौन है और आखिर तुम कौन हो और काव्या की ऐसी हालत किस ने की हाँ मा मैं तुम्हें ढूंटी हुई उस कुफा तक भी आई थी जहां मुझे काल गुरू का चेला किल्विक्ष मिला था और मैंने उसकी पीट चला दी थी मेरी बच्ची कितना कुछ सहा तुमने नाईशा और नीलम काव्या को अपने साथ मंदिर में ले आती है यहीं रुख जाओ क्या हुआ नीलम तुमने शादी क्यों रोक दी है कनश्क ये लड़की काव्या नहीं है हमारी काव्या तो ये रही क्या काविया यहीं हमारे घर में थी? काविया मेरी बच्ची, पर तुम यहां आई कैसे? बाबा, मैं बताती हूँ, और नाइशा अपने नागिन रूप में आ जाती है क्या तुम भी एक नागिन हो? हाँ दुशार, मैं एक नागिन हूँ, मैं काविया की दोस्त नाइशा हूँ, जो काविया की आत्मा को वापिस लेने आई हूँ मैं कुछ समझी नहीं मैं पिताती हूँ, मा, जब आप और बाबा नाग लोप में वापिस लोट गए थे और नाग देव ने उद से मेरी नागिन की शक्तियां ले रही थी तब मैं राज और उसके परिवार के साथ खुशी-खुशी रह रही थी और एक दिन उस काल गुरू का कोई चीला किलविक्ष मेरे पास भीश बदल कर आता है बेटी, तू यहाँ पर मजे कर रही है और वहाँ काल गुरू ने तेरे बाबाबा को मा डाला पर काल गुरू का वत्तु मैंने अपने हाथ से किया था पर उस किलविक्ष ने मुझे मा बाबा की मौत के छूटे चित्र दिखाए और मैं उसका विश्वास करते हुए उन्हें ढूनने निकल गई तभी मुझे रास्ते में नाईशा मिली थी और एक दिन मैं और काव्या जा रहे थे तभी वहां काल चक्र प्रकट हुआ और काव्या को अपने साथ ले गया और फिर मैं उसकी जान बचाने इस दुनिया में आ गई और मां मैं समय के दो हिस्सों की बीच में खैध हो गई मेरी आत्मा वही रह गई और शरीर यहां आ गया अब मेरी पास समय बहुत कम है मेरी बच्ची उस किल्विक्ष की वज़े से तुझी इतना कुछ सहना पड़ा मगर तु चिंता मत कर सालों पहले मैंने उस पापी को मार डाला था किल्विक्ष उनकी बाते सुनकर जोर-जोर से हसता है मूर्ख नागिन तुझे क्या लगा कि तुने मुझे मार डाला नहीं अभी तो तेरी बौत आई है और तुरिशा तरुण और अम्मा भी हसने लगते है अम्मा अपने चेहरे से कपड़ा हटाती है नीलम देखती है कि सामने कुसम खड़ी है जिसका आधा चेहरा जला हुआ है कुसम तुम जिन्दा हो? हाँ नीलम मैं जिन्दा हो और अब तेरे पूरे परिवार को खत्म कर डालूँगी कुसम मेरी पच्ची कहा है? तुम्हें मेरी साथ चुक करना है कर लो मगर मुझे मेरी पच्ची लोटा दो चुपकर पागल औरत कितना बोलती है तू मैं तुझे इस हवन की आज में जलाऊंगा और तरुन गुसे में हवन में आग जलाता है जैसे ही तरुन आग लगाता है तुरिशा की नजरों के सामने कुछ धुंदलाई चेत्र साफ नजर आने लगते हैं और तुरिशा को याद आता है कि काल चक्र में जाकर उसने देखा था कि हॉस्पिटल में जो बच्चे उठाने वाली रहसे में आउरत थी वो और कोई नहीं अम्मा ही थी क्योंकि तुरिशा ने अम्मा का जला हुआ चेहरा देख लिया था कौन हो तुम? ये कैसी बात कर रही है पागल लड़की? मैंने पुछा कौन हो तुम? मैंने तुम्हे वहाँ देखा था उसी जगह तुम्ही थी ना? जिसने उस निशान वाली लड़की को उठाया था और वो लड़की और कोई नहीं बलकि मैं ही थी तुम्हारे मा बाबा का खोन कर दिया था ये सुनकर तुम्हा अम्मा की और बढ़ती है कि तभी केलविक्ष तुम्हा को अपने शक्तियों से कैद कर देता है तो तुझे सच पता चल ही गया अच्छा है सबकी कहानी के साथ आज तेरी भी कहानी खत्म हो जाएगी पर मैंने हमेशा तुम्हे ही अपनी मा माना था अम्मा अपना पदला लेने के लिए तुमने अपनी ही बेटी के साथ ऐसा किया बेटी? कैसी बेटी? तू सिर्फ मेरे लिए चाबी थी निलम के घर में घुसने की चाबी अब तू भी मरेगी लड़की ये सुनकर ट्रिशा रोने लगती है कनिश्क ट्रिशा हमारी बच्ची है देखो किस्मत ने आखिर हमें मिला ही दिया हा निलम मरने से पहले तुम सब को मिला ही दिया और किलविक्ष तुशार और नाइशा को भी कैद कर देता है तभी नाइशा नैना को मदद करने के लिए इशारा करती है और नैना मोर्नी रूप में आकर नाइशा को खोलने की कोशिश करती है मगर तभी कागराज वहां आकर मोर्नी को रोग देता है मोर्नी और कागराज में लड़ाई होती है और दोनों उलते उलते दूर जाकर गिरते है मोर्नी कागराज के उपर गिरती है और नैना के रूप में आ जाती है और तभी कागराज भी इंसान के रूप में आ जाता है क्या तुम इच्छाधारी कोई हो? हाँ मेरा नाम कक्षक है मुझे शाप मिला था कि जब तक मैं किसी लड़की के संपर्ग में ना जाऊं कोई के रूप में ही रहूंगा और नेना और कक्षक एक दूसरे को देखकर मुश्कुराते हैं वहीं कुस्अवग नीलम में भयंकर नड़ाई होती है और किलविक्ष और कर्ले लड़ने लगते हैं और अमा तरशा को मारने आगे जाती है तभी तरुन बीच में आ जाता है नहीं बाबा, ऐसा मत करो, मैं तरशा से बहुत प्यार करता हूँ बूर्ख, तेरे प्रेम की वज़े से मेरा सारा खेल खराब हो जाएगा, हट जा सामने से नहीं बाबा, मैं नहीं हटूंगा अम्मा, तो तुम इस लड़के को भी रास्ते से हटा दो ये सुनकर तरण चौक जाता है बाबा, मैं आपका बेटा हूँ, और आप मुझे ही मार डाला चाहते हैं देखा तरण और तरशा, जिन पापियों को तुम अपना मान रहे थे, वो बस तुम्हारा इस्तिमाल कर रहे थे और नीलम क्रोध में आपके के शाल रूप ले लेती है, और किल्विक्ष पर बात करने लगती है तभी किल्विक्ष अपने जोले से जादुई चिराग निकाल कर सामने कर लेता है और नीलम के सारे वार उसमें कैद भूरा पर लगते हैं, और भूरा मर जाता है अरे नीलम तुम मेरा कुछ नहीं बिगार पाओगी तभी किल्विक्ष नीलम और कनिश्पर खाला करने लगता है और नीलम खायल होकर नीचे गिर जाती है कुसुम चाकू लेकर नीलम को मारने आती है और तृशा खुद को छुडा कर बीच में आ जाती है और कुसुम तृशा को चाकू मार डालती है लड़की ये तुने क्या किया अमा मैंने तुमें हमेशा अपनी मा ही माना था ये लोग बुरे नहीं है अभी भी वक्त है अपनी नफरत भुला दो और तृशा बेहोश हो जाती है नीलम ये सब तीरी वज़े से हुआ है और कुसुम नीलम को मारने आती है नीलम ये सब देख कर तृशा को आवाज लगाती है तृशा उठ तुझे उठना ही होगा मेरी मनी को छोने से तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी और त्रिशा नीलम की आवाज सुनकर खड़ी होती है और कुसुम को धका मार कर नीलम की सिर पर हाथ लगा कर मणी मुठी में ले लेती है जैसे ही त्रिशा मणी को हाथ में लेती है कुसुम त्रिशा से मणी छीनने आती है और त्रिशा मनी से कुसुम पर वार कर देती है अम्मा मैंने कहा था ना अब ही भी वक्त है तेरी लालच की वजह से आज एक बेटी को अपनी माह को खत्म करना पड़ रहा है और देखते देखते कुसुम का शरीर जलने लग जाता है नहीं मुझे माफ कर दो त्रिशा बेटा मैं बदले की आग में अंधी हो गई थी कुसुम नीलम के सामने हाथ चोड़ती है नीलम मुझे माफ कर दो इस किल्विक्ष के भुरे इरादों ने मुझे भैका दिया था जिसकी वज़े से मैंने इतनी अच्छी दोस्त को खो दिया अम्मा अब तुम आराम से रहो और कुसुम भी नरग की आग में जल जाती है तुशार और नाईशा भी किल्विक्ष की कैद से आजाद हो जाते हैं तुशार नाईशा तरुन त्रिशा और कनिश्क और नीलम सभी नाग नागिन के रूप में आकर किल्विक्ष को चारों ओर से घेड लेते हैं और सभी एक साथ किल्विक्ष पर अम्मा करते हैं मगर किल्विक्ष जितनी बार मरता उतनी बार वापस जिन्दा हो जाता है। नीलम ने गुस्से में आकर किल्विक्ष के फिर से टुकडे टुकडे कर दिये। मगर किल्विक्ष का शरीर वापस जुड़ जाता है। ये क्या हो रहा है? मगर तु इस मनी के वार से नहीं बच पाएगा ढोंगी बाबा और तृशा किलविक्ष कर मनी का वार करती है और किलविक्ष का शरीर जलने लगता है मगर अचानक से किलविक्ष हसने लगता है और तृशा देखती है कि मनी की चमक खत्म हो गई है मा, ये क्या हुआ? ये तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये दुष्ट इस पवित्र मनी के वार से कैसे बच गया किल्विक्ष का निश्क पर वार करता है और फिर एक एक कर सब पर वार करना चुड़ी करता है और तृष्ट के हाथ से मनी चीन कर तृष्ट को मारने ही वाला होता है कि तभी तरुण उसका हाथ पकड़ लीता है तभी तरुण उसका हाथ पकड़ लीता है और जब इसने तुम्हें बनाया था तो तुम्हें प्राण फोकने के लिए अपने खोन की बोंदे डाली थी इससे केवल तुम ही मार सकते हो तरंड किलविक्ष तृशा को चुप कराने के लिए उसके पास जाता है कि तब ही तरंड मंदिर में से तृशूल उठा कर किलविक्ष के सुने में खुसा देता है मगर इस बार किलविक्ष नहीं बचता और तरंड बार-बार तृशूल से उसे मारता है किलविक्ष सब के सामने हाथ चोड़ता है और देखते ही देखते किलविक्ष का शरीर टुकडों में बिखर जाता है और फिर राख में बदल जाता है नीलम और कनिश्क ये देखकर बहुत खुश होते हैं सब एक दूसरे को गले लगाते है माँ मुझे माफ करना मैं उस अम्मा की बातों में आ गई थी पर माँ इस बार मैंने मणी को छुआ तो मुझे छटका क्यों नहीं लगा क्योंकि मिरी बच्ची इस बार तुम्हारा मन साफ था तभी नाईशा बोल पड़ती है माजी काव्या और सब देखते हैं काव्या का शरीर धीमे धीमे गायभ हो रहा है माजी हमें समय गुझरने से पहले काव्या को काल चक्र में भीचना होगा और नीलम नाग देव को बुलाती है चिंता मत करो बेटी तुमने काल चक्र के भेद को जाना है इसलिए मैं तुम्हें तुम्हारे समय में ही वापस भेजता हूँ और द्रिशा और तुशार दोनों अपने निशान को पास लाकर काल चक्र को बुलाती है और काव्या नीलम और कनिश्क से विदा लेकर काल चक्र में वापस चली जाती है और राज की परिवार के पास लोट जाती है जैसा की नाक देव ने कहा था ठीक वैसे ही काव्या उसी व नहीं कुछ नहीं और राज और काव्या एक दुसरे के गले लगती हैं अच्छा मा जी मुझे आ गया दी मुझे भी अब वापस जाना होगा तुशार ये देख कर रोने लग जाता है और नैना भी वहाँ आ जाती है कक्षक अम मुझे भी जाना होगा नहीं नैना मत जाओ यहीं मेरे साथ रहो रुख जाओ बच्चों तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है काल चक्र में जिसे वापर जाना था वो जा चुकी है नाइशा और नैना अब यहीं रह सकती है नीलम के परिवार के साथ यह सुनकर सब बहुत खुश होते हैं तो शार नाइशा को गले लगा लेता है और नैना कक्षक भी गले लगती है और तभी काल चक्र में के तीज रौशनी बहार आती है और उसका आकार बढ़ने लग जाता है हे देव यह क्या हो रहा है काल चक्र गायब क्यों नहीं हो रहा और तभी उस रौशनी में से दो लोग बहार आते हैं और काल चक्र गायब हो जाता है वे दो लोग और कोई नहीं बलकि कनिशका और करण थे चोटी करण तुम दोनों तुम दोनों जिन्दा हो मगर कुसुम ने तो तुम्हें मार दिया था ना भाया आप सही कह रहे थे कुसुम ने हमें मारा जरूर था मगर कुसुम ये नहीं जानती थी कि मुझे मारना आसान नहीं है मतलब भाईया, हमारी मा कनिका और बाबा तक्षक ने आपके जन्ग के बाद एक कठिन तपस्या की थी जिसके बदले में मा ने अपनी शक्तियों से मुझे बना कर आपके पास पृत्वी लोग पर भेजा था ताकि मैं आपकी रक्षा कर सकूँ और मुझे मिले शक्तियों से मैं समय में यात्रा कर सकती थी इसलिए जब कुसम ने हमें मारना चाहा तो मैंने अपनी और करण की आत्मा को काल चक्र में भेज दिया था और तब से हम वापस आने के इंतिजार में थे ये सुनकर कनिश्क कनिश्का को गले लगा लेता है मेरे बच्चों मा बाबा से नहीं मिलोगे तभी नैना खासती है हाँ हाँ मैं समझ गई मा इस नैना और कक्षक का भी इसी मंडब में भ्या करा दीजिए और सब मिलकर त्रिशा, तरुन और नैना और कक्षक की शादी करवा देती है और सभी खुशी-खुशी रहने लगते है नीलम आखिरकार बड़सों बाद हमारे जिंदगी आज जाकर पूरी हुई है अब तुम और मैं आराम कर सकते हैं हाँ कनिश्क, इसे कहते हैं हैपी एंडिंग और आज हमारा परिवार पूरा हो गया और नीलम और कनिश्क हाथ पकड़ कर घर के अंदर चले जाते हैं उमीद है आपको हमारी कहानी पसंदाई होगी ऐसी और भी दिलचस्प कहानिया देखने के लिए ऐसे ही लगातार जुड़ी रही है एनाईम स्टोरीज पर और अगर आप भी अपना कोई विचार बताना चाहती हैं तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट्स करें थांक्स को स्पोर्टिंग चोर चोर पकड़ो इसने मेरा पर्च चुराया है नजाने कौन थी वो बहादू लड़की क्योंगी सुन्दर है ये लड़की इसके गुलाब के पंखुडी जैसे होट को ऐसा लग रहा है अभी चुमलू अंत्रा नाम है मेरा हाई, I am Anand आप बहुत सुन्दर हैं मासा, मैंने शादी कर ली है सत्या नाश आखिर इसने कर ही ली शादी मासा, कैसी लगी मेरा अंत्रा है ना विलकुल चांद जैसी चुप कर तू तू ये किसे उठा लाया है ये चांद नहीं है ग्रहन है, आम वस्या का ग्रहन बरसो बाद भी उस नागिन का प्रकोप हमारे परिवार से हटा नहीं, गुरुदेव अगर उस नागिन से जीतना है तो उसे उसके ही जाल में फसाना होगा, कात्याईनी फसाना होगा आखिर हम मिल ही गए, कात्याईनी तू अभी भी इस खेल में कच्ची है, नागिन भूल मत, इस नागमणी की कहानी मैंने ही शुरू की थी और अब खत्म भी मैं ही करूंगी अब खत्म भी मैं ही